क्या neet 2025 के एग्जाम पैटर्न में कोई चेंज देखने को मिलेगा? क्या पेपर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट आ जाएगा हाई कट ऑफ को देखते हुए, या syllabus में कोई चेंज देखने को मिलेगा? तो बेटा मैं बहुत क्लियर कर देना चाहता हूं, neet 2025 exam में आपको ऐसा कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। जैसे क्वेश्चंस आपने 2024 में देखे, जो syllabus आपने 2024 में फॉलो किया वही syllabus आपको 2025 में भी फॉलो करना है। कुछ चीजों का बस आपको ध्यान रखना है। पहला कि पेपर एनसीईआरटी से ही आएगा, आपको बस एफिशिएंट प्रैक्टिस करके अपना रिवीजन इस तरीके से करना है कि एग्जाम में आपको सारे देखे हुए क्वेश्चन मिले। मैं हर साल अपनी क्लास में टॉप 1000 क्वेश्चन कराता हूं और आप देखोगे 90% एक्यूरेसी के साथ मैं NEET exam का पेपर प्रेडिक्ट करता हूं और यही प्रेडिक्शन अब आप भी कर पाएंगे मेरे नीट क्वेश्चन बैंक की मदद से। हमने लगभग 10,000 सवाल आपके लिए बनाए हैं बायोलॉजी के, लगभग 5,000 सवाल केमिस्ट्री के और लगभग 5,000 सवाल Physics के आपके लिए बनाए गए हैं। ये सभी सवाल एक एक एनसीईआरटी लाइन से निचोड़ के बनाया गया है और इसमें हर तरह के क्वेश्चन का ध्यान रखा गया है, चाहे वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो, चाहे वो असर्शन रीजन क्वेश्चन हो, चाहे वो मैच द फॉलोइंग हो, चाहे वो डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन हो, हर तरह के क्वेश्चन का एक प्रॉपर ब्लेंड आपको मिलता है। इन किताबों का फॉर्मेट हमने कुछ इस तरीके से रखा है कि सबसे पहले आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चन सॉल्व करने को मिलते हैं और जब आप पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लेते हो तो हम एक चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट भी कराते हैं आपका। इन सभी क्वेश्चन के डिटेल्ड आंसर की और सॉल्यूशन आपको हमारी किताब में मिल जाती है और साथ ही साथ आप हमारे फंडा बॉक्स ऐप पे इनका वीडियो सॉल्यूशन और इन ऐप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं और अपनी किताब भूल जाते हैं तो। इन किताबों के साथ आप अगर हमारा पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर का कॉम्बो भी परचेज कर लेते हैं तो आपकी पूरी प्रैक्टिस की जिम्मेदारी हमारी हो जाती है। मतलब आपने चैप्टर वाइज टेस्ट दिया, आपने टॉपिक वाइज क्वेश्चन किए, आपने पीवाईक्यू किया, आपने एग्जाम्पलर किया और इसके बाद आप NEET exam देने जाएंगे तो सारे क्वेश्चन आपको देखे हुए मिलेंगे। ये एफिशिएंट क्वेश्चन सीरीज हमने आपके लिए बनाई है ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो इररेलेवेंट सवाल करने में और एग्जैक्टली जहां से पेपर बन सकता है उन सभी टॉपिक को कवर करके एक कैप्सूल के फॉर्म में एक प्रैक्टिस क्वेश्चन सेट आपके लिए बनाया गया है। तो फटाफट नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और आज ही इस बुक की मदद से अपनी neet 2025 की जर्नी में चार चांद लगा लीजिए। All the best.
Hello my dear students, चलिए हम स्टार्ट करते हैं system of particle and rotational motion से। पहला है introduction, topic wise multiple choice question, centre of mass के क्वेश्चंस, और सबसे पहला ही हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है Center of Mass से रिलेटेड कि Center of Mass कौन सा पॉइंट होता है। चेक कर लेते हैं यहाँ पर from which Is geometric centre of the body. क्या center of mass geometric centre of the body होता है? नहीं सर, ये एक गलत अवधारणा है कि ज्योमेट्रिक सेंटर होता है। Center of Mass एक ऐसा पर्टिकुलर पॉइंट होता है जहां पर हम ये मानकर चलते हैं कि टोटल बॉडी का मास वहां पर या तो कंसंट्रेटेड है या उसके अबाउट जो मास डिस्ट्रीब्यूशन है हर जगह का वो सेम है। From which the distance of the particle are same, गलत जवाब। Where the whole mass of the body is suppose to be concentrated, yes ये सही हो जाएगा। Which is the origin of the reference frame, गलत जवाब सर, वो कोई रेफरेंस फ्रेम का ओरिजिन नहीं होता, वो हमारे ऊपर डिपेंड कर जाता है। Center of mass of three particles one K G, two K G, three K G are two two two, the position of the fourth mass four K G to be placed in the system as that the new center of mass is positioned at zero comma zero comma zero. अच्छा, तो हमसे ये बोला गया कि कोई तीन पार्टिकल्स है हमारे पास, एक है एक किलो का, एक है दो किलो का और एक है तीन किलो का। तो द Center of Mass इन तीनों का टू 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 पर है, हमें नहीं पता ये कहाँ कहाँ पर है, एक दो तीन, और इनका Center of Mass लाई कर रहा है टू कॉमा टू कॉमा टू पर। हमसे बोला गया एक हमने चार किलो का मास और लगा दिया सच दैट कि अब जो नया Center of Mass लाई करेगा वो जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर लाई करेगा। तो हमें ये बताना है कि भाई ये जो चार किलो का मास है इसकी खुद की क्या पोजीशन है। देखो अगर हम ओल्ड वाले की बात करते हैं तो X center of mass of the old one कैसे लिखूंगा, M one X one, M two X two, M three X three upon में M one plus M two plus M three. तो ये कितना आ रहा है टू। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, M one X one plus M two X two plus M three X three. मैं यहाँ नाम लिख देता हूँ, ये एम वन, इसे मैं नाम दे देता हूँ एम टू और इसे मैं नाम दे देता हूँ एम थ्री। मतलब तीन किलो का मास एम थ्री हो गया, ये दो किलो का मास एम टू हो गया और एक किलो का मास एम वन हो गया। अपॉन में one plus two plus three कितना हो जाएगा, तीन और दो पाँच और एक छः। तो यहाँ पर जब मुझे पता चल रहा है M I X I I one two N equal to three, ये मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, लेकिन फिर वही बात है तुम लोग रो जाओगे, ऐसे ही लिख देता हूँ, तुम कहोगे ये क्या ही लिख दिया सर आपने, ऐसे ही लिख देता हूँ। देखो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, बारह आ रही है, क्लियर। ऐसी तुम x की जगह y लगाओगे तो वो भी सेम रिजल्ट देगा। मान लो तुमने x की जगह y लगाया तो क्या आ जाएगा, M one Y one plus M two Y two plus M three Y three will be equal to the old reading of y center of mass multiplied by the net mass of the system, जो कि कितना है सिक्स, तो ये भी बारह आ गया। ऐसे ही तुम M one Z one, M two Z two, M three Z three करोगे तो वो भी यही आ जाएगा, old Z which is two and net mass कितना है सिक्स।
कितना आ गया, बारह आ गया ना, बारह बारह बारह, खत्म। अब इसने कहा कि नया सिस्टम का Center of Mass जो लाई कर रहा है वो जीरो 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 पर लाई कर रहा है, तो हमने लिखा zero is equal to M one X one plus M two X two plus M three X three plus M four X four upon में total mass of the system M one plus M two plus M three plus M four. तो कितना हो गया, one plus two plus three plus four, तीन और तो पाँच और एक छः और चार दस। अब ये दस यहाँ पर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो कितना आ रहा है, M four X four will be equal to minus of M one X one plus M two X two plus M three X three. तो एम फोर की वैल्यू कितनी है, चार किलो, उसके ही पोजीशन की वैल्यू हमें निकालनी है एक्स फोर की, और ये वैल्यू हमारे पास कितनी निकल कर आ रही है, बारह, देख लो पीछे। तो हमने यहाँ पर एक्स फोर की वैल्यू लिखी कितनी आई, माइनस थ्री। ऐसी तुम वाई की भी निकाल सकते हो, वाई फोर वो कितनी हो जाएगी, M one Y one plus M two Y two plus M three Y three upon में एम फोर, वो भी यही आएगी माइनस थ्री, और जेड भी। तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, option number A will be the correct solution for the following problem, that is minus three comma minus three, and Z के लिए भी कितना ही निकल कर आएगा हमारे लिए, minus three. Clear. Three brick each of length L and mass M are arranged as shown in the wall. The distance of the center of mass of the system from the wall will be equal to, तो अगर ये वॉल है जीरो जीरो तो Center of Mass पूछा गया, जैसे अब इस वाले का पूछो ये वाली ब्रिक का, तो कितना हो जाएगा L by two comma zero. अब थिकनेस हम कुछ लेकर नहीं चल रहे, इसका कितना हो जाएगा एल कॉमा ज़ीरो, और ये जो एल बाई फोर है, अगर ये टोटल लेंथ हमारे पास एल है, है ना, तो यार इसका थोड़ा सा चेक करना पड़ जाएगा हमारे को, इसका Center of Mass कहीं यहाँ लाई करेगा, ठीक है। तो अब बस हमें इसका Center of Mass निकालना पड़ेगा कि ये कितना दूर पड़ रहा है हमारे को, जो कि एक ज्योमेट्रिकल एक्सपेक्ट है। खैर तुम ये चीज़ तो समझ गए ना कि मैंने यहाँ पर इसका L by two comma zero क्या लिखा और इसका एल कॉमा ज़ीरो क्यों लिखा, क्योंकि ये आधी लेंथ यहाँ पर है तो ये एल कॉमा ज़ीरो, इसका सेंटर यहाँ पड़ेगा। तो from the zero zero itself as you can see, इसकी जो दूरी है एक्स डायरेक्शन में वो कितनी है, एल कॉमा ज़ीरो। ओके चलो थोड़ा सा ये चीज़ें एक्स्ट्रा चीज़ें हम मिटा देते हैं। ये लेंथ कितनी है, एल, ये लेंथ कितनी है हमारे पास, थ्री एल बाई फोर, ठीक है, और L by four, L by four, यहाँ से एल बाई फोर मतलब यहाँ पर, यहाँ पर तुम्हारे पास जो होगा Center of Mass होगा, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हो गया एल बाई टू। अब तुम्हें सिर्फ ये देखना है कि भाई यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना हुआ, तो ये डिस्टेंस मुझे देखते ही पता चल रहा है, अगर ये एल है, ये एल बाय टू है, तो ये थ्री एल बाय टू का डिस्टेंस है, थ्री एल बाय टू। तो थ्री एल बाय टू में तुम ये वाला डिस्टेंस देख रहे हो जो मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ, ये वाला डिस्टेंस, ये एल बाय फोर का डिस्टेंस है, मुझे ये माइनस करना पड़ेगा, तो इसे मैं लिख देता हूँ एल बाय फोर। तो थ्री एल बाय टू में से मैंने एल बाय फोर माइनस कर दिया, तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर दिया, तो ये six L by four minus L by four that is five L by four, है कि नहीं। तो मैं फिर से एक और बात यहाँ पर बता देता हूँ ये मैंने कैसे करा है, देख लो। ये एल बाई फोर था, सेंटर कहीं यहाँ पर होगा, तो ये एल बाई फोर का डिस्टेंस है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस एल बाई टू हुआ, तो ये एल बाई फोर है। अब मैंने यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी निकाल ली, मतलब ये देख रहे हो, यहाँ से लेकर के जहाँ पर ये एंड बिल्कुल चिपका हुआ है, यहाँ तक की दूरी निकाल ली। कितनी दूरी आ रही है, three L by two. Three L by two में से मैंने एल बाई फोर माइनस कर दिया, फाइव एल बाई फोर का आंसर आ जाएगा। अब Center of Mass लिखना हमारे लिए आसान है। पहली बॉडी उसका Center of Mass, दूसरी बॉडी उसका Center of Mass कितना है एल, और तीसरी बॉडी और उसका Center of Mass कितना है फाइव एल बाई फोर, अपॉन में total mass of the system which is nothing but three M. M M M और एम काट दो, L by two, L and five L by four, इन सबको ऐड करना पड़ेगा हमारे को। तो ये टोटल मैं लिखूँगा फोर और ऊपर आ जाएगा टू एल यहाँ पर, फोर एल यहाँ पर, फाइव एल यहाँ पर, और ये आ जाएगा नीचे थ्री, दिख रहा है ना, हाँ, ग्यारह एल, चार और दो छः पाँच ग्यारह अपॉन में चार दिया बारह। तो ये हो गया हमारे पास option number D, that will be the correct solution. चलिए एक और क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा है चार हमारे पास यहाँ पर पार्टिकल्स हैं, पहले हम यहाँ पर ये पार्टिकल्स बना लेते हैं। तो चार पार्टिकल्स हैं हमारे पास ए बी सी डी, और ये गिवन है हमारे को कि ए डी जो है वो वाई एक्सिस में हम ले रहे हैं, तो ये ए हो गया, ये डी हो गया, ये वाई एक्सिस में, ये बी हो गया, ये सी हो गया। तो इसे स्क्वायर है, ये जोड़ देते हैं हम। ये लो सर, ए वन किलो है, two kilo, three kilo, four kilo respectively. Coordinate बताने Center of Mass के। पहले तो मैं लिखूंगा x centre of mass, M one X one plus इसके कोऑर्डिनेट क्या है x comma zero y comma zero. B के कोऑर्डिनेट क्या है एक्स को एस इक्वल टू, अब ये हमें देखना पड़ेगा ये कितनी लेंथ का है खुद, Of a square of edge x axis and A D. अब यहाँ पर हमारे पास कोई एज लेंथ नहीं दे रखी है, स्क्वायर दे रखा है, हम एक यूनिट मानकर चल लेते हैं, ठीक है। तो इसके जो कोऑर्डिनेट, इसका जो ये हो गया, ये भी एक मीटर का हो गया, ये भी एक मीटर का हो गया, तो इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे वन कॉमा वन, इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे वन कॉमा ज़ीरो, है ना, और इसके कोऑर्डिनेट हो जाएंगे हमारे पास क्या, ज़ीरो कॉमा वन, ठीक। तो हमारे पास एक स्क्वायर दे रखा है। मेन बात यह है कि ये जो पर्टिकुलर स्क्वायर है ये एक बटे एक का है, तो अगर मान लो मुझे इसके कोऑर्डिनेट लेने हैं जो कि ओरिजिन पर है, तो ये तो ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। ये वाला पॉइंट एक मीटर दूर है तो इसके कोऑर्डिनेट कितने हो जाएंगे, वन कॉमा ज़ीरो हो जाएगा। और ये वाला जो पॉइंट है हमारे पास ये ऊपर है, बिल्कुल सी पॉइंट है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारे पास वन कॉमा वन, ठीक है, मतलब ये एक मीटर आगे और ये एक मीटर ऊपर है। अब यहाँ पर हमारे पास ये चौथा पॉइंट है, ये एक मीटर ऊपर की तरफ है लेकिन ये वाई एक्सिस पर है, तो इसका एक्स कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। क्लियर। तो हम अगर यहाँ पर लिखते हैं एक्स Center of Mass, तो हमने क्या लिखा, इसका मास इसका कोऑर्डिनेट, इसका मास इसका कोऑर्डिनेट, इसका मास इसका कोऑर्डिनेट, इसका मास इसका कोऑर्डिनेट। तो two into one plus three into one plus four into zero upon में net mass of the system one plus two plus three, तो ये कितना हो जाएगा तीन, ये कितना हो गया तीन, और ये कितना हो गया चार, दस, ठीक है। तो हमारे पास आंसर कितना निकल कर आ रहा है यहाँ पर, दो एकम दो, तीन एकम तीन, सात बटे दस, that is zero point seven. तो x का कोऑर्डिनेट हमारे पास जो निकल कर आ रहा है वो कितना निकल कर आ रहा है, जीरो पॉइंट सेवन। अब हमें क्या निकालना है, y कोऑर्डिनेट निकालना है, और तो कुछ बचा नहीं। Y कोऑर्डिनेट क्या निकल कर आएगा, M one X one plus M two X two, मतलब two into zero plus M three X three, three into one plus M four X four. एक मिनट रुकना, मैंने शायद ऐड गलत कर दिया, ये दो और तीन पाँच हो जाएगा ना, गलती से मैंने पॉइंट सात लिख दिया, हाँ अब ठीक है। और एम वन वो M four X four, four into one upon में टोटल, तो ये कितना आ जाएगा चार और तीन सात, तो सेवन अपॉन में ten which is zero point seven. तो हमारे पास जो कोऑर्डिनेट निकल कर आ रहे हैं वो आ रहे हैं एक्स डायरेक्शन में पॉइंट फाइव, वाई डायरेक्शन में पॉइंट सेवन, है कि नहीं। बहुत आसान है, बस M one X one, M two X two, M three X three ये सब निकालते रहो, अपॉन में total mass of the system, formula लगाते रहो, आंसर आता रहेगा। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, option number C will be the correct solution for the following problem. Clear. Two homogeneous sphere A and B of mass m uh, and 2m having a radii 2a and a respectively are placed and touch on each other. तो दो स्पेयर्स हमारे को दे रखे हैं, ठीक है, एक का मास हमारे पास m है और रेडियस हमारे पास उसकी टू ए दे रखी है, एक का मास हमारे पास टू एम है और रेडियस हमारे पास ए दे रखी है, दोनों एक दूसरे को बिल्कुल टच कर रहे हैं ऐसे।
हमसे क्या बोला गया, distance of centre of mass from the first sphere, पहले स्फीयर से Center of Mass की दूरी क्या होगी। देखो दिखने में ये बिल्कुल सिस्टम हमारे को ऐसे ही दिखेगा, ये एम वन है, ये एम टू है, यहाँ Center of Mass किसी एक पर्टिकुलर डिस्टेंस आर वन पर है। तो आर वन का जो फॉर्मूला होता है, अगर मान लो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस डी है तो हम लिखेंगे M two into D upon में M one plus M two. ये क्विक फार्मूला है जो आप याद रख सकते हो। तो वन के लिए हमेशा ध्यान रखना सेकंड मास आपको लेना है। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, two times of mass M multiply by the distance in between them which is three A upon में total mass of the system which is three M. ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो हमारे पास एम से एम भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, एम गया थ्री गया, टू ए, टू ए। तो ओवरऑल आंसर हमारे पास कितना आ जाएगा, two A, that is option number B will be the correct solution for the following problem which is two A. अब हम आगे बढ़ते हैं। Distance between the centre of carbon and oxygen atom in a carbon monoxide is 1.130 angstrom. तो ये कार्बन हो गया हमारे पास, ये ऑक्सीजन हो गया। We have to locate the centre of mass of the molecule relative to the carbon atom. तो अगेन अगर मान लो ये Center of Mass है हमारे पास, कार्बन से दूरी आर वन है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा R one will be equal to D multiply mass of oxygen atom upon में mass of oxygen atom plus mass of carbon atom. अब भाई मैं इतना बड़ा केमिस्ट तो हूँ नहीं कि भाई मैं आप लोगों के जितना पढ़ सक, मतलब आप लोगों के जितना जानता हूँ केमिस्ट्री को, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ। इसे मैं लिखूंगा वन पॉइंट वन थ्री ज़ीरो क्योंकि इन दोनों के बीच का डिफरेंस है। अब मुझे ये पता होना चाहिए कि भाई मेरे पास जो ऑक्सीजन का मास है वो कितना है। तो मास ऑफ ऑक्सीजन एटम मैं यहाँ पर डायरेक्टली लिख देता हूँ, क्योंकि एक कार्बन है और एक हमारे पास कितना हो गया ऑक्सीजन है। तो कार्बन का कितना हो जाता है बारह और ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा हमारे पास सोलह। तो सोलह लिख दिया अपॉन में बारह प्लस सोलह। अब one point one three zero सोलह और ये कितना हो जाएगा अट्ठाईस। ओके, अब तो ये और गंदा आंसर हमारे को दिखाई दे रहा है। तो चार चौक सोलह, चार सत्ते अट्ठाईस, इसे कैंसिल करते हैं, चार तिया बारह, ठीक है, और चार एकम चार और एक पाँच, सात छिंग बयालीस, पॉइंट सिक्स के आसपास कुछ आंसर आएगा, पॉइंट सिक्स लाइक समथिंग। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। अगेन अप्रॉक्सीमेटेड आंसर, बाकी आप लोग मेरे से अच्छी केमिस्ट्री जानते हैं, वो आप लोग देख लीजिएगा। System consists of three particles, uh, each of mass m and located at one comma one, two comma two, three comma three. The coordinate of the center of mass are. तो ठीक है, तीन पार्टिकल है हमारे पास, पहले का वन कॉमा वन हो गया, दूसरे का टू कॉमा टू हो गया, तीसरे का थ्री कॉमा थ्री हो गया। तीनों का मास हमारे लिए कितना है, एम, एम और एम है। हमसे Center of Mass पूछा गया, तो एक्स Center of Mass क्या हो जाएगा, इसका मास मल्टीप्लाई इसका एक्स कोऑर्डिनेट, इसका मास मल्टीप्लाई इसका एक्स कोऑर्डिनेट, इसका मास मल्टीप्लाई इसका एक्स कोऑर्डिनेट अपॉन में कितना हो जाएगा total mass which is three M. Cancel कर दो एम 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 से, तो कितना हो जाएगा one plus two plus three upon में थ्री, कितना हो गया तीन और दो पाँच और एक छः बटे तीन, तो एक्स कोऑर्डिनेट आ गया टू। वैसे तो यहाँ पर डायरेक्टली एक ही सोल्यूशन है, हम चाहे तो ये लगा सकते हैं, लेकिन ठीक है। वाई कोऑर्डिनेट निकालने के लिए आप क्या करोगे, इसका मास और इसका वाई कोऑर्डिनेट, इसका मास और इसका वाई कोऑर्डिनेट, इसका मास और इसका वाई कोऑर्डिनेट अपॉन में total mass of the system, तीन और दो पाँच और एक छः, अगेन आपके पास यही आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। So the question says center of mass of the body always lie within the body, without the body, outside the body, may lie inside the body, may lie outside the body, ये सारी चीज़ें दे रखी है। यार तुम एक बात देखो, मैंने क्या बताया था लेक्चर में, एक दो एग्जाम्पल ले लो, एक रिंग ले लो, एक डिस्क ले लो। अब अपने पास रिंग के अंदर यहाँ पर रहता है और डिस्क के अंदर भी यहाँ पर हमारा Center of Mass रहता है। डिस्क एक सॉलिड बॉडी हो जाती है तो centre of mass within the body रहता है, और रिंग एक कैसी बॉडी हो जाती है, फॉर ऑब्वियस रीजन रिंग के अंदर जो है हमारा मास वो कुछ ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, है ना, रिंग मतलब अंगूठी, तो इसका Center of Mass बीच में है, that is outside the body है। तो ये बात तो पक्की हो गई, शायद किसी के लिए इनसाइड रह सकता है, किसी के लिए आउटसाइड रह सकता है, है ना, और किसी के लिए सरफेस पर भी रह सकता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि यही तो Center of Mass की डेफिनेशन हो जाती है, एक ऐसा हाइपोथेटिकल पॉइंट जहां पर नेट मास हमारा कंसंट्रेटेड रहता है या जिसके अबाउट जो नेट मास है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड रहता है। क्लियर। चलिए स्टार्ट करते हैं motion of the centre of mass. पहला क्वेश्चन हमें दे रखा है, two body of six K G and four K G mass have their velocity as follow, then the velocity of their centre of mass will be equal to. तो velocity of centre of mass हम लिखेंगे M one V one vector plus M two V two vector M one plus M two. अब यहाँ पर सारी वैल्यूज पुट कर देना, पहला छः किलो का है तो सिक्स इंटू इसका वेलोसिटी वेक्टर कितना आ जाएगा, five I cap two J cap ten K cap. Clear. ऐसी दूसरा कितना है चार किलो का और उसका वेलोसिटी वेक्टर कितना है ten I cap two J cap five K cap upon में टोटल मास विच इज टेन। अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो डायरेक्टली हमारे पास ऑप्शन नंबर सी देखने को मिल जाएगा, क्या seven I cap minus two J cap plus eight K cap. Solve करके देख लेना, छः पंजे तीस और चालीस सत्तर आ जाएगा। आई वाला आई के साथ ऐड करना, जे वाला जे के साथ और के वाला के के साथ। मैंने फटाफट से बता दिया आंसर क्या होगा। This question says a 2 kg body and 3 kg body are moving on the x-axis at a particular instant. The 2 kg body has a velocity of 3, the 3 kg velocity has a velocity of 2. Velocity of the center of mass will be, क्या हो जाएगा m1 v1 m2 v2 upon में m1 plus m2। तो दो किलो बॉडी किस स्पीड से चल रही है, तीन मीटर पर सेकंड से, और तीन किलो बॉडी दो मीटर पर सेकंड से चल रही है। तो ये हो जाएगा सिक्स प्लस सिक्स अपॉन में फाइव।
मतलब ट्वेल्व अपॉन में फाइव। तो हमारे पास और तो कुछ नहीं दे रखा, नहीं, तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, ट्वेल्व अपॉन में फाइव। कोई भी आंसर करेक्ट नहीं है, दैट इज हमारा सोल्यूशन क्या हो जाएगा, नन ऑफ द अबव हमारा कंप्लीट सोल्यूशन हो जाएगा फॉर द फॉलोइंग प्रॉब्लम। आगे बढ़ते हैं। द क्वेश्चन सेज कि हमारे पास यहाँ पर दो बॉडीज हैं, मास m1 m2 है, m1 का मास m2 से ज़्यादा है, जिस कारणवश जो हमारा m1 मास है वो नीचे की तरफ मूव कर रहा है, m2 मास है ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। हमसे ये बोला गया कि Center of Mass का एक्सेलरेशन कितना होगा। ठीक है, सबसे पहले अगर आप देखें ये जो a1 एक्सेलरेशन है या फिर ये जो a2 एक्सेलरेशन है, ये आपस में इक्वल एंड अपोजिट होंगे, है कि नहीं। ये क्या होगा हमारे पास, a माइनस जे कैप और ये कितना हो जाएगा a j कैप। क्लियर। अब यहाँ पर हमें ये a की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है कि ये a की वैल्यू कितनी है। हमें पता है कि हम इसे निकालेंगे कैसे, m1 minus m two into g upon में m1 प्लस m2। क्या ये बात क्लियर है? ये सिर्फ और सिर्फ हमारे पास मैग्नीट्यूड निकल कर आ रहा है, मतलब हम जानते हैं कि यहाँ पर ये जो एक्सेलरेशन है ये नीचे की तरफ जा रहा है, तो ये इसका मैग्नीट्यूड हो गया, डायरेक्शन क्या हो गया माइनस जे, इसका डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो गया। क्लियर। तो इसने सिर्फ Center of Mass के लिए हमसे पूछा है, तो A centre of mass will be equal to m one A one vector m two A two vector upon में m one plus m two. ठीक है, अब ए वन और ए टू वेक्टर की वैल्यू तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ, है ना, दोनों की बातें सेम ही है, बस डायरेक्शन अपोजिट हो जाएंगे हमारे पास। जैसे ए टू ऊपर की तरफ जा रहा है, ए वन हमारा नीचे की तरफ आ रहा है, तो यहाँ हो जाएगा m two minus m one. ठीक है, और ए ये जे कैप मैंने बाहर निकाल लिया और ए भी मैंने बाहर निकाल लिया, अपॉन में मैं क्या लिखूंगा m one plus m two, ये मैं लिख सकता हूँ। तो ये आ गया ए Center of Mass. यहाँ पर डायरेक्शन का कोई रोल तो है नहीं, दोनों तरफ मैग्नीट्यूड ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारे पास, या तो ऐसे ले लो m two minus m one A upon में m one plus m two, and ये कंप्लीटली आंसर आ गया। ठीक, ये देख लो, अब मैं इसे ही सॉल्व करने वाला हूँ। ए की वैल्यू लगा दूंगा यहाँ पर से। अब ये देख रहे हो m two minus m one है, इसे m one minus m two भी लिख सकता हूँ मैं, क्योंकि मॉडुलस में है ना। ये देखो मल्टीप्लाई ए की वैल्यू भी क्या है इंटू जी मॉडुलस में, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, ठीक है, यहाँ डायरेक्शन का कुछ नहीं दे रखा था तो मैंने डायरेक्शन को लिया भी नहीं, मुझे फर्क ही नहीं पड़ता। ये हमारा आंसर आ गया। कौन सा ऑप्शन है ये? Option number A, that will be the correct solution for the following problem. Clear, that's it. ठीक है। Two block A and B are connected by a massless spring, string as shown in the following figure. A force of 30 Newton is applied on the block number B. The distance traveled by the center of mass in just 2 seconds after the starting from the rest will be equal to. देखो इसने हमसे पूछा कि Center of Mass कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। अगर हम एक्सेलरेशन निकालें यहाँ पर, नेट फोर्स कितनी है हमारे पास 30 और नेट मास हमारे पास कितना है 30, है कि नहीं? तो एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन लग रहा है। इनिशियल वेलोसिटी हमारे पास कितनी है, जीरो दे रखी है। हम यहाँ पर s equal to U T plus half A T square लगा देंगे। ये हमारे पास जीरो आ गया, half into A into T square, इसने पूछा दो सेकंड में, तो ये आ गया हमारे पास दो मीटर। तो आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? The answer will be equal to option number B which is two metre. Let us start with linear momentum of system of particles. A nucleus rupture into two nuclear part which have their velocity ratio 2 ratio 1. What will be the ratio of their nuclear size? तो हमसे बोला गया दो न्यूक्लियस है हमारे पास, उनकी रेशियो दे रखी है वेलोसिटी की टू अपॉन में वन, है ना। हमसे उनका न्यूक्लियर साइज पूछा गया। देखो मेन बात यहाँ पर क्या है, अगर वो रप्चर कर रहा है तो मोमेंटम सेम रहना चाहिए, मतलब M one V one should be equal to M two V two. हमें यहाँ पर दे रखा है एम टू अपॉन में M one will be equal to V one upon में V two, that will be two ratio one. अब एम टू मास किस पर डिपेंड करता है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। वॉल्यूम किस पर डिपेंड करती है, रेडियस के क्यूब पर। रेडियस किस पर डिपेंड करती है, आर नॉट ए की पावर वन बाई थ्री पर। तो अगर हम यहाँ पर वैल्यूज़ लगा देते हैं तो M two by M one की रेशियो आ जाएगी ए टू अपॉन में ए वन, है ना। इसने यही तो पूछा है, ratio of the nuclear size. Yes, nuclear size ही पूछा है, तो रेडियस की रेशियो ही निकाल लेते हैं। तुम लोगों में अभी एटॉमिक मास नंबर की तो कोई रिलेशन है नहीं, तो रेडियस की ही रेशो है जो जिसकी ये पर यहाँ पर बात कर रहा है। तो यहाँ पर लिख दूंगा मैं R two by R one का whole cube, that is two upon में वन, और R two by R one की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू अपॉन में वन की पावर वन बाई थ्री। लेकिन तुम्हें ये रेशो दे रखी है किसकी, वी वन अपॉन में वी टू की, तो तुम्हें आर वन अपॉन में आर टू की रेशो निकालनी है, विच इज टू अपॉन में वन की पावर वन, वो सॉरी वन अपॉन में टू की पावर वन बाई थ्री, मतलब ये उल्टा हो जाएगा। यहाँ पर मेन चीज़ क्या है, मेन चीज़ ये है, पहली चीज़ तुम न्यूक्लियस को ये मानकर चलो वो एक हार्ड स्फीयर है, गोल सा स्फीयर है जिसकी रेडियस आर है। तो अगर हम यहाँ पर मोमेंटम कंजर्व कर देते हैं तो मास किस पे डिपेंड कर जाता है, मास डिपेंड कर जाता है रेडियस के क्यूब पर, क्योंकि वॉल्यूम पर डिपेंड कर जाता है। ठीक है, फिर आपको मासेस को हटाकर यहाँ पर ऐसे आंसर लिख देना है, पावर चढ़ा देनी है, आंसर को फ्लिप कर देना है, क्योंकि वन अपॉन में टू रिस्पेक्टिवली दे रखा था तो आपको वन अपॉन में टू ही यहाँ पर निकालना है, दैट इज वन अपॉन में टू की पावर वन बाय थ्री।
तो हमारे पास ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। Body of mass m moving with a velocity v meter per second suddenly breaks into two pieces. One part having mass m by 4 remains stationary. The velocity of another part will be equal to. तो एक बॉडी थी जिसकी वेलोसिटी v है, तो उसका इनिशियल मोमेंटम हमारे पास कितना आ गया, mv। वो ब्रेक हो रही है, उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रही, दो पार्ट में ब्रेक हो गई वो हमारे पास एक m by four में, यहीं पर लिख दूँ तो m हमारा दो पार्ट्स में बट गया, m by four और फाइव एम बाई फोर। अब ध्यान से देखना ये चीज़, इसने बोला m by four तो रेस्ट पर है, वो तो स्टेशनरी है, तो मैंने लिखा m by four और उसकी वेलोसिटी जीरो, और दूसरा क्या बचा फाइव एम बाई फोर है कि नहीं, नहीं फाइव एम बाई फोर नहीं, sorry three m by four, गलती हो गई, थ्री एम बाई फोर, तो यहाँ लिख देते हैं थ्री एम बाई फोर। और इसकी वेलोसिटी हमारे को नहीं पता, let us say it is v dash only. तो हमने यहाँ पर जब m से m को कैंसिल कर दिया, इस m से इस m को कैंसिल कर दिया, तो v डैश की वैल्यू कितनी आ रही है, फोर अपॉन में three into v, that is this will be the correct solution for the following problem. Clear? बहुत ईजी क्वेश्चन था। A bullet of mass m leaves a gun of mass m। तो एक बुलेट है जिसका मास स्मॉलर m है, वो एक गन को लीव करती है जिसका मास कैपिटल M है। Kept on a smooth horizontal surface. If the speed of the bullet relative to the gun is v, the recoil speed of the gun will be equal to। देखो ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ये एक गन है, तुम गन पर बैठ जाओ, तुम्हें ऐसा लगेगा जो बुलेट है वो v स्पीड से जा रही है, तो हमने लिखा है relative speed of the bullet is v, that is this is the speed of the actual bullet minus the recoil speed. अब यहाँ पर ये जो स्पीड है ये आगे की तरफ है, बुलेट जो है एक्चुअल बुलेट भी आगे की तरफ ही जा रही होगी, तो absolute velocity of the bullet भी आगे की तरफ होगी। तो ये जो मैंने यहाँ पर लिखा है, प्लीज देखो ये क्वेश्चन नोट डाउन कर लो, ये इंपॉर्टेंट है जो भी पढ़ रहा है इसको। हुआ क्या है मैं आपको बताता हूँ। एक ऐसा क्वेश्चन डिवाइस करा है जिसके अंदर बुलेट जो है रिलेटिवली इसके जा रही है, गन के रिलेटिव रिस्पेक्ट में आगे की तरफ बढ़ रही है। तो पहले तो तुम उस वेलोसिटी को लिखो, that is this is the relative velocity. अब फिर इसका मतलब क्या हुआ, this is the velocity of bullet minus velocity of the recoil of the gun, है ना, this is the velocity of bullet with respect to the gun, और गन तो पीछे की तरफ जाएगी तो उसे रिकॉइल वेलोसिटी कहते हैं। अब जब ये तुमने कर लिया तो इसमें डायरेक्शंस लिख दो, जैसे ये आगे की तरफ है, बुलेट भी आगे की तरफ जा रही है, लेकिन रिकॉइल वेलोसिटी पीछे की तरफ होगी। यहां तक तुम्हारा पहला आंसर निकल कर आ गया। अब मेन चीज क्या है, बुलेट आगे की तरफ जा रही है लेकिन गन हमारी पीछे की तरफ आ रही है। तो हमने लिखा इनिशियल मोमेंटम तो दोनों का जीरो है जब दोनों एक साथ बैठे हुए थे, कोई फर्क नहीं पड़ता। फाइनली गन पीछे की तरफ आई तो मास गन का क्या है, कैपिटल एम, उसकी वेलोसिटी क्या है, रिकॉइल वेलोसिटी पीछे की तरफ आई तो माइनस, बुलेट आगे की तरफ जा रही है तो यहाँ पर ये देख रहे हो मैंने absolute velocity of the bullet लिया है। अब यहाँ पर से मैं absolute velocity of the bullet को लगाऊंगा, that is v minus v r, तो इसे v माइनस वी आर लिख दिया, तो minus m v r minus m v r plus m v, that will be zero. तो वी आर की वैल्यू आ जाएगी mass of bullet, velocity of bullet relative to the gun upon में capital M plus small m. तो ये हमारे पास कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ये ध्यान रखना, ये स्टेपल क्वेश्चन है। Momentum of a body remain constant, अगर मोमेंटम हमारी किसी बॉडी का कांस्टेंट रहता है then the speed graph of the mass speed graph of the body will be. तो मास स्पीड ग्राफ हमारी बॉडी का कैसे रहता है, देखो मोमेंटम कांस्टेंट है मतलब एम वी कांस्टेंट हो गया, तो मास वर्सेस स्पीड का कर्व कुछ ऐसा चांद जैसा देखने को हमें मिलता है। दैट इज ये कौन सा हो जाता है हमारा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। खत्म। Let us start with angular velocity and its relations. The first question says A dot B is 0 and A cross B is equal to 1, then A and B are. कह रहा है अगर A dot B 0 है, है ना, और A और B जो है वो नॉन जीरो वैल्यूज है। भाई इसने सिर्फ ये पूछा परपेंडिकुलर है, पैरेलल है, कैसे है, तो मतलब A और B नॉन जीरो वैल्यूज है। मैंने तुम्हें पहले ही बताया था A डॉट B अगर जीरो हो जाता है तो ये पक्की पक्की कंडीशन होती है ऑर्थोगोनैलिटी की, मतलब परपेंडिकुलरिटी की कंडीशन। अब ये बोल रहा है परपेंडिकुलर, हाँ ये बात सही है, परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर। अब देखो यहाँ पर दो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन कह रहा है परपेंडिकुलर यूनिट वेक्टर और दूसरा ऑप्शन कह रहा है परपेंडिकुलर। पैरेलल तो होने से रहे, इसे हटा दो। हमें क्या पता चले इन दोनों में से क्या है, तुम यह आंसर यहां से निकाल सकते हो। ए क्रॉस बी का मतलब क्या हुआ, modulus of A modulus of B sine theta, है ना। मैंने दोनों तरफ मॉडुलस लगा दिया, तो ये आंसर कितना बनकर आया, ए क्रॉस बी के मॉडुलस का आंसर कितना हो जाएगा, ए का मॉडुलस बी का मॉडुलस साइन थीटा। ये बात क्लियर। तो मैग्नीट्यूड निकाला हमने ए क्रॉस बी का, तो ए क्रॉस बी कितना होता है, ए का मॉडुलस बी का मॉडुलस साइन थीटा और contact normal vector that is the normal vector n cap. हम उसका मॉडुलस ले लेंगे तो यही आंसर आएगा, ये भी वन। तो मतलब ए मल्टीप्लाई बी का वैल्यू क्या आना चाहिए, वन। ए मल्टीप्लाई बी का वैल्यू वन कब आ सकता है, जब ये भी वन हो और ये भी वन हो। अगर ये दोनों वन हो जाएंगे तो इसका मतलब है ये दो ऐसे वेक्टर है जिनका मैग्नीट्यूड वन है और वो सिर्फ और सिर्फ एक ही वेक्टर होता है, कौन सा, यूनिट वेक्टर। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट आ जाएगा, option number A will be the correct solution for the following problem. The question says the angle between A and B is theta, what is the value of A dot B cross A. देखो एक बात बताओ, B क्रॉस A, अगर ये मान लो B है ये A है, या एक काम करो, इसे ऐसे ले लो, ये ए है, नहीं ये बी है और ये ए। तुमने बी क्रॉस ए करा, इसका नॉर्मल वेक्टर कहाँ निकल कर आएगा, ऊपर, मतलब बी क्रॉस ए का आंसर कहाँ आएगा, out of the plane of paper, मतलब ऊपर की तरफ, दोनों से परपेंडिकुलर। अब तुमने यहाँ पर आंसर निकाला modulus of A modulus of B sine theta N cap, और तुम इसे डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो ए के साथ। किसके साथ डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो, ए। अब यहाँ पर ए और एन के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री, और मैंने तुम्हें पहले बताया था दो ऑर्थोगोनल वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट हमेशा आंसर क्या देता है, जीरो। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, zero. Angular velocity of second hand of the watch will be equal to, तो वो कितनी हो जाती है, टू पाई इंटू फ्रीक्वेंसी, है कि नहीं, या फिर हम इसे क्या लिख सकते हैं, थीटा अपॉन में टोटल टाइम टी। थीटा कितना कवर करता है एक सेकेंड हैंड, टू पाई कवर करता है। कितने समय में कवर करता है भाई, एक सेकेंड हैंड जो होता है हमारा वो 60 सेकंड बाद वापस आ जाता है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, 60 लिखेंगे। दैट इज आंसर कितना आ जाएगा, pi by thirty radian per second. That is option number A will be the correct solution for the following problem. Angular displacement of the wheel with respect to the time is given as follow, at plus bt square plus ct cube, then the angular acceleration is given by। तो हमसे बोला गया है कि एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा, इसका डबल डेरिवेटिव ले लो, सिंपल सी बात है। तो हमने ओमेगा लिखा d theta by d t, कितना आ जाएगा, a plus two b t plus three c t square. अब इसका डबल डेरिवेटिव ले लो तो अल्फा आ जाएगा, मतलब d omega by d t निकाल लो। तो a का zero, two b plus three c into two t, two b plus six c t, तो two b plus six c t, ये रहा option number D, that will be the correct solution for the following problem. खत्म। ओके, एक और question, the position vector r vector is this metre, angular velocity is this metre, we have to find the linear velocity. V is equal to omega cross r होता है, आपको यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट निकाल लेना है, I J K plus minus plus, ये है omega vector J plus two K, तो जे का वन हुआ, के का टू हुआ, आई का जीरो हुआ, और आर वेक्टर है three I four J cap, तो थ्री आई का हुआ, फोर जे का हुआ, जीरो के का हुआ। तो अगर मैं आई वेक्टर को निकालूं और इसका रो और इसका कॉलम उड़ा दूं तो कितना हो जाएगा, जीरो माइनस एट, तो कितना आएगा ये जीरो माइनस एट। और एक मिनट रुकना ज़रा, ओमेगा क्रॉस आर सही तो है, उल्टा तो नहीं लिख दिया हमने, ओमेगा है वन कॉमा टू, ठीक है, वन कॉमा टू ही है, ओके कोई बात नहीं। तो इसने हमसे यही पूछा है then the linear velocity will be, तो माइनस एट आ रहा है यहाँ पर, तो ऑप्शंस कहीं ना कहीं गलत होंगे, कोई बात नहीं, हम आप आंसर निकालते हैं। माइनस जे कैप कितना हो जाएगा हमारे पास, जीरो माइनस माइनस सिक्स, ठीक, प्लस के कैप कितना हो जाएगा, zero minus three, that is minus three. तो ये हो गया minus eight plus six minus three k cap. अच्छा यहाँ पर मुझे लग रहा है तो बेटा यहाँ पर ये माइनस लगा देना, ये माइनस यहाँ पर नहीं है या फिर हमें दिख नहीं रहा है, नहीं माइनस यहाँ नहीं है, यहाँ आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा। That is option number C will be the correct solution. अगर वहाँ माइनस लगा होता, वो टाइपो एरर है, माइनस नहीं आया है। आगे बढ़ते हैं, Torque एंड Angular Momentum. पहला क्वेश्चन हमारे को क्या दे रखा है, A uniform rod AB of length L and mass M is free to rotate about a point A. The rod is released from the rest in the horizontal position given that the moment of inertia of the rod about A is ml square by 3. The initial angular acceleration of the rod will be equal to, तुम सीधी सी बात देखो, इसने बोला कि एक यूनिफॉर्म रॉड है, मास m की है, फ्री टू रोटेट है अबाउट द पॉइंट ए, और उसे हमने रिलीज कर दिया फ्रॉम द रेस्ट। अगर एंड पॉइंट पे moment of inertia M L square by three लिख सकते हैं तो यहाँ पर एंगुलर एक्सेलरेशन कितना होगा, Torque का वैल्यू कितना होता है, आई इंटू अल्फा, सीधी सी बात। अब ये वैल्यू उसने अपने आप ही दे रखी है कि ये हो जाएगा M L square by three alpha. अब Torque कौन क्रिएट कर रहा होगा यहाँ पर, Torque एम जी क्रिएट कर रहा होगा, तो एम जी इंटू कितनी डिस्टेंस, एल बाई टू। तो यहाँ पर अगर हम इसे सॉल्व करते हैं, एम से एम हमारा कैंसिल हो जाएगा, एल से एल कैंसिल हो जाएगा, तो three G upon two L that will be the value of alpha. तो यह हो गया हमारा answer number D, that will be the correct solution for the following problem. I hope सबको ये चीज़ समझ आ गई। अरे ये ऐसे पकड़ा हुआ है, इसे ऐसे छोड़ दिया, समझ गए, इसके अबाउट ये हिंज है, ऐसे ऐसे घूम सकता है, ऐसे, clear. Two discs of moment of inertia I1 and I2, angular speed omega 1 omega 2 are rotating along the collinear axis passing through the center of mass and perpendicular to the plane. If, if the two are made to rotate together along the same axis of rotation, the kinetic energy of the system will be equal to. पहले एक बात देखो, देखो ये I1 है ओमेगा 1, ये I2 है ओमेगा 2, दोनों को साथ रख दिया, साथ रख दिया तो नेट आई कितना हो जाएगा, I one plus I two हो गया, क्लियर। अब पहली बात, यहां पर एक्सटर्नल कोई Torque नहीं लग रही, तो Angular Momentum क्या रहेगा, कंजर्व। तो हम लिखेंगे I one omega one I two omega two equal to final moment of inertia of the body into omega. लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते? यस। अब ओमेगा डैश की वैल्यू निकालो, ये लो, ओके, अब इसने कहा इसकी काइनेटिक एनर्जी निकालो, कैसे निकालोगे, फॉर्मूला होता है, ये देखो क्या आ जाएगा, ये आ गया। कौन सा ऑप्शन है ये देख लो पहले, ये वाला option number C, that will be the correct solution for the following problem. अब ये क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, the position of the particle is given by the following, momentum is given by the following, find the Angular Momentum, है ना, the Angular Momentum which is perpendicular to, तो Angular Momentum भी निकालो और किसके परपेंडिकुलर है वो भी निकालो, मतलब सारी बातें हमें यहाँ पर करनी पड़ेगी इस पर्टिकुलर चीज़ की। हमने कहा यार पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं, उसके बाद हर एक ऑप्शन को हम वेरीफाई यहाँ करते रहेंगे। आर क्रॉस पी, तो आर क्रॉस पी करा हमने, यहाँ पर ऐसे लाइनें डाली, ये हो गया आई, ये हो गया जे, ये हो गया के, ये हो गया minus R cross P one two minus one, one two minus one, P three four minus two, R cross P करा, आई कैप कितना आ जाएगा हमारे पास, two into minus two which is minus four, minus minus four which is plus four, minus J cap, J cap का हटाया, one into minus two that is minus two and minus one into minus three that is plus three, ठीक। एंड देन फिर हमारे पास क्या आ जाएगा, के कैप, के कैप हमारे पास कितना हो जाएगा, one into four three into one into four three into two, okay, तो फोर माइनस सिक्स कुछ ऐसा देखने को हमें मिल रहा है। एक बार फिर से हम सजग हाथों के साथ एक बार वेरीफाई कर लेते हैं कि बिल्कुल ये सही है या फिर ये नहीं है, क्योंकि देखो हमने करा है यहाँ पर क्या क्रॉस प्रोडक्ट, और इसके अलावा कोई तरीका भी नहीं है हमारे पास इस आंसर को निकालने का। तो हमने करा आर क्रॉस पी आई, ये मतलब आर का है हमारे पास वन टू माइनस वन बिल्कुल सही, पी का है थ्री फोर माइनस टू बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है, टू टू जा फोर माइनस का फोर, हाँ ये तो ज़ीरो हो गया, इसका आंसर हो गया ज़ीरो, तो ज़ीरो आई कैप बिल्कुल सही। जे कैप में हमारे को कुछ कश्मकश देखने को मिल रही है, minus one J cap, K cap में माइनस टू के कैप आ रहा है हमारे पास, है कि नहीं? हाँ बिल्कुल सही, three four minus two, four minus six, बिल्कुल ठीक है। तो कह रहे हैं किसके ये परपेंडिकुलर है। अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो ये जो वेक्टर है, ये वेक्टर किस डायरेक्शन में है? ये तो हमारा वाई जेड प्लेन के डायरेक्शन में है। ये वेक्टर किसके डायरेक्शन में? वाई जेड प्लेन के। अब मुझे चेक करना है, मान लो कि भैया ये एक्स के परपेंडिकुलर है, वाई के परपेंडिकुलर है, जेड के परपेंडिकुलर है, मैं इसको डॉट प्रोडक्ट के साथ निकाल दूंगा। अगर इस वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट, ये वेक्टर क्या आया मेरे पास, जे माइनस जे कैप और माइनस टू के कैप, अगर इसका डॉट प्रोडक्ट ही मेरा किसी भी के साथ, एक्स के साथ या वाई के साथ या जेड के साथ जीरो आ जाता है, तो ये उसके परपेंडिकुलर हो जाएगा। जैसे इसने पहले बोल रखा है वाई एक्सिस, वाई एक्सिस का मतलब है जे कैप, मैंने डॉट प्रोडक्ट निकाला, आंसर आ रहा है माइनस वन, तो मतलब ये ऑप्शन गलत हो गया। फिर दूसरा ऑप्शन क्या है, एक्स एक्सिस का, तो मैं एक्स एक्सिस का भी निकालूंगा, मैंने डॉट प्रोडक्ट करा आई कैप के साथ, देखो आंसर जीरो और जीरो आएगा, तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो गया, second option, that is the angular momentum is perpendicular to the x axis. क्या यहाँ तक ये बात मुझे लग रहा है सबको क्लियर होगी? मैं एक बार वापस इसे बता देता हूँ। पहले Angular Momentum निकालो, उसने बोला, उसके बाद उसने बोला कि ये किसके परपेंडिकुलर है या कैसे है, तो एक एक करके ऑप्शंस को चेक कर लो। मैंने Angular Momentum निकाल लिया, उसके बाद मैंने परपेंडिकुलरिटी टेस्ट कर लिया, तो मुझे ये पता चल गया कि वाई के तो नहीं है लेकिन एक्स के परपेंडिकुलर है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, a mass m is moving with a constant velocity along a line which is parallel to x axis. तो एक मास m है, वो v वेलोसिटी से x एक्सिस के पैरेलल मूव कर रहा है। Angular momentum with respect to the origin and z axis is, origin के हिसाब से बताइए Angular Momentum कितना होगा। देखो अगर हम ये डिस्टेंस देखें, this is the perpendicular distance है कि नहीं, ये क्या होता है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो गया। हम फार्मूला क्या लिखते हैं, M R V sine theta. हम इसे ऐसे लिखते हैं M V R sine theta, हम इसे ऐसे लिखते हैं एम वी आर परपेंडिकुलर। हमें दो चीज़ें चाहिए, एक तो वेलोसिटी और एक वेलोसिटी के परपेंडिकुलर डिस्टेंस। देखो यहाँ पर ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ये आपका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा, लेकिन ये पोजीशन वेक्टर का परपेंडिकुलर कंपोनेंट ये होगा, तो हमें परपेंडिकुलर कंपोनेंट मिल गया, हमें वेलोसिटी मिल गई, हमारे पास मास आ गया। अब आप चाहे कहीं पर भी चले जाओ, आप चाहे यहाँ पर आ जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये रही आपका मास एम, ये रही आपकी वेलोसिटी we. क्या ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पर भी चेंज हो रहा है आकर? नहीं, जितना यहाँ पर है उतना ही यहाँ पर है। तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस कभी भी चेंज नहीं हो रहा, ये हमेशा उतना ही है जितना ये पहले था। वेलोसिटी भी चेंज नहीं हो रही और मास भी चेंज नहीं हो रहा। तो मुझे ये पता चल रहा है भाई कि Angular Momentum जो है हमारा, ना ही वो इंक्रीज कर रहा है ना ही वो डिक्रीज कर रहा है। तो क्या वो जीरो होगा? गलत। क्या वो कांस्टेंट रहेगा? ये थोड़ा सही। क्या वो हमेशा ही इंक्रीज करेगा? गलत। क्या वो हमेशा ही डिक्रीज करेगा? ये भी हमारा क्या हो गया, गलत। तो ऑप्शन क्या रहेगा हमारा, ऑलवेज कांस्टेंट। ठीक है, Smooth uniform rod of length L and mass M has two identical beads negligible size each of mass m which can slide freely along the rod. The initial the two beads are at the center rotating with an angular velocity omega about an axis perpendicular to the rod and passing through the midpoint of the rod. There is no external force. When the bead is at the end of the rod, the angular velocity of the system will be equal to. हमसे कहा गया, देखिए सर क्वेश्चन ऐसा है कि आपके पास दो बीड्स है जो बिल्कुल सेंटर पर है, तब ये रॉड एक पर्टिकुलर ओमेगा नॉट से घूम रहा था, लेकिन क्योंकि ये घूमा फ्रिक्शनलेस सरफेस है, ये बीड्स बिल्कुल यहाँ पर आ गए, एंड में आ गए, जिसकी वजह से जो इसका ये रोटेशन है ये चेंज हो गया और ये हो गया चेंज होके ओमेगा फाइनल। तो आपको ये ओमेगा फाइनल बताना है, लेकिन ध्यान रखनी है कि Torque वॉर्क एक्सटर्नल Torque कुछ भी नहीं लग रहा। तो हमने कहा कि initial Angular Momentum should be equal to the final Angular Momentum. Initial Angular Momentum कितना हो जाएगा, आई, अ, अगर आप देखें तो आई ऑफ रॉड ही रहने वाला है, सिर्फ बीड्स का नहीं रहेगा क्योंकि बीड्स बिल्कुल सेंटर पर है। I of rod omega naught will be equal to, क्या हमारे पास रॉड के लिए और कुछ गिवन है? नहीं, बस मास और लेंथ ही गिवन है, बस यही गिवन है। तो I of rod into omega naught. Finally जब बीड बिल्कुल एंड में पहुंच जाएंगे तो Moment of Inertia क्या हो जाएगा, Moment of Inertia of the rod plus two times of Moment of Inertia of any bead, क्योंकि दो बीड है आइडेंटिकल है तो किसी एक बीड का Moment of Inertia निकाल लो, that will be your complete answer, है ना, और उसे टू टाइम्स कर देना तो ये आ जाएगा ओमेगा फाइनल। तो ओमेगा फाइनल हमारे पास कितना निकल कर आ जाएगा, Moment of Inertia of the rod which is M L square by twelve, है ना, इंटू ओमेगा नॉट अपॉन में M L square by twelve plus two M L square upon में फोर, है ना, ये हो गया। अब इसे सॉल्व करना है। अरे यार इसे सॉल्व करना अपने आप में बहुत ही टेढ़ी खीर लग रही है मेरे को, लेकिन करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर सबसे पहले तो राइटिंग सही कर लेना। जैसे मेरे को देख रहे हो मैंने कितनी गंदी हैंड राइटिंग में लिखा है, तो ये मास ऑफ द रॉड बिल्कुल अलग है, कैपिटल एम है, तो उसे थोड़ा सा अलग लिख देना, पता चला तुमने मास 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 काट दिया। L square L square L square तो कैंसिल आउट हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अब यार एक काम करो, ये जो ट्वेल्व है इसे नीचे मल्टीप्लाई कर दो, फिर देखते हैं क्या आएगा। एम ओमेगा नॉट, अगर ट्वेल्व नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ बचेगा कैपिटल एम और चार तिया बारह और तीन दूनी छः, ये हो जाएगा। तो ओमेगा फाइनल हमें इतना देखने को मिलेगा। दैट इज अगर आप इसे सॉल्व करते हो बाय एनी मीन्स पॉसिबल। मैंने क्या करा, ये जो ट्वेल्व था ना इसे यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, इससे भी मल्टीप्लाई कर दिया ट्वेल्व को और इससे भी मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये नीचे के ब्रैकेट में कंज्यूम हो गया और हमें ये आंसर देखने को मिल रहा है। Option number A, that is the correct solution for the following problem. The next question is Different forces are applied on the pivoted scale as shown in the following figure. Which of the following force will produce the torque? कौन सी फोर्स Torque प्रोड्यूस करेगी? देखो यहाँ पर ये वाली फोर्स इसी पॉइंट से गुजर रही है, ये Torque प्रोड्यूस ही नहीं कर सकती है। क्यों? क्योंकि इसका मोमेंट आर्म जीरो है। भाई Torque का फॉर्मूला क्या होता है? आर क्रॉस एफ। फोर्स हो लेकिन मोमेंट आर्म ना हो तो भैया Torque जीरो होगी, तो ये कोई Torque प्रोड्यूस नहीं करेगी। ये करेगी क्योंकि इसका मोमेंट आर्म है, ये करेगी क्योंकि इसका मोमेंट आर्म है, ये वाली भी करेगी क्योंकि इसका भी मोमेंट आर्म है। लेकिन आप ये वाले को देखो, ये वाला डायरेक्टली इसी पॉइंट से पास ऑन होता हुआ जा रहा है, तो ये नहीं करेगी। तो कौन कौन सी कर रही है हमारे पास? Two three four, two three four. अब चेक कर लो कौन सा है आपके पास answer. Option number B will be the correct solution, that is F two, F three and F four will only be the ones that will produce the torque. Next question says at force of 2i cap minus 4j cap plus 2k cap Newton act at a point इतने meter at the origin, find the magnitude of torque. R cross F. इसने कहा सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालो, तो भैया मैग्नीट्यूड ऐसे निकल जाएगा, पहले क्रॉस प्रोडक्ट तो कर लो। तो ये हमारे पास पॉइंट आ गया, मतलब इसका पोजीशन वेक्टर आ गया, तो आई जे के, ठीक है, ये प्लस ये माइनस ये प्लस, तो थ्री टू माइनस फोर, ठीक है, और नीचे आ जाएगा एफ वाला vector two minus four and two. अब आई का आंसर निकालूंगा मैं, रो और कॉलम छोड़ दिया, दो दूनी चार माइनस चार चौक सोलह minus J cap, J cap कितना हो जाएगा हमारे पास, तीन दूनी छः, चार दूनी आठ और प्लस का, ठीक है, प्लस के कैप मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, तीन चौक बारह और दो दूनी चार। क्रॉस प्रोडक्ट आना चाहिए आपको थोड़ा सा करना, नहीं आता तो मैंने सिखा रखा है, एक वीडियो में जाकर देख लेना, बहुत सारी वीडियो मेरी यहाँ पर अवेलेबल होंगी, उनमें किसी न किसी एक में मिल जाएगा, चाहे बेसिक मैथ्स में मिल जाएगा या फिर मैंने शायद वर्क पावर एनर्जी वगैरह के अंदर कहीं ना कहीं सिखा रखा होगा यहाँ पर, तो वहाँ से देख लेना। अभी तो मैंने क्रॉस प्रोडक्ट डायरेक्टली निकाल दिया, तो इतना हमारे पास क्रॉस प्रोडक्ट निकल कर आ रहा है। तो पहले तो हम इस क्रॉस प्रोडक्ट को लिख लेंगे, that is I cap minus बारह माइनस जे कैप आठ छः चौदह एंड प्लस के कैप कितना आ जाएगा माइनस सोलह। अब इसका मैग्नीट्यूड निकालना है तो कितना हो जाएगा बारह स्क्वायर चौदह स्क्वायर और हमारे पास कितना हो जाएगा सोलह का स्क्वायर, दैट इज़ हमारे पास कितना हो जाएगा एक सौ चवालीस और शायद ये एक सौ छियानवे और ये कितना हो जाएगा दो सौ छप्पन। कुछ ज़्यादा ही बड़ा नहीं आंसर आ रहा, मतलब मेरे लिए तो यही आंसर आ रहा है, अब क्या कर सकते हैं। हम्म, चलो ठीक है, जो भी है, अब इसे ऐड वैड करना पड़ेगा हमारे को, लंबा काम है। छः और छः बारह और सोलह, हम्म, यहाँ पर तो कमाल की बात है, कमाल की बात है। ऑप्शंस देख रहे हो तुम लोग, ऑप्शंस कितने ज़्यादा सेम बैठ रहे हैं। चलो ठीक है, मैं इसे कैलकुलेट करता हूँ, तुम्हारा टाइम वेस्ट ना हो और मेरे मैथमेटिकल स्किल्स तुम्हें ज़्यादा ना दिखे। तो ये मेरे पास आंसर आ रहा है, कैलकुलेटर से निकाला है सर, आप लोगों के पास ये प्रिविलेज नहीं होगी। And that will be the answer. The question says the resultant of the system in the following figure of the forces are 8 newton parallel to the given force through the R, the value of P R. देखो मेन बात ये है, ये कह रहा है ये पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है, 5 और 3 8 न्यूटन की फोर्स लग रही है, एक और फोर्स यहाँ पर लगेगी 8 न्यूटन की जो, अ, आर से निकल रही है, ठीक है। 8 newton parallel to the given force through the R हो गया। अब इसने ये हमसे पूछा है, ये सारी बातें बकवास है, बेकार है, ये कोई काम की नहीं है। इसने हमसे क्या पूछा है वो हमारे लिए काम का है। तो इसने हमसे बोला है कि we have to find the value of P R. ये जो पी आर की वैल्यू है ये हमारे लिए कितने, कितना निकल कर आएगा, इसका आंसर हमारे लिए कितना निकल कर आएगा पी आर। हमने कहा यार देखो इस पॉइंट के अबाउट अगर हम Torque निकालना चाहें तो ये Torque क्या रहेगी हमारी, जीरो रहेगी। भाई जो Torque ये क्रिएट करेगा वही Torque ये भी क्रिएट करेगा। हमने लिखा 5 न्यूटन की फोर्स ने जो Torque क्रिएट करा वो करा 5 इंटू पी आर। अब ये जो Torque है फॉर ऑब्वियस रीजन ये कैसी है, एंटी क्लॉकवाइज Torque है, प्लस 3 न्यूटन क्लॉकवाइज Torque बना रही है, तो 3 मल्टीप्लाई आर इंटू क्यू। अब ये क्लॉकवाइज है तो हमने नेगेटिव लिख दिया, that will be equal to 0। तो हमारे पास पी आर की क्या वैल्यू हो गई, 3 अपॉन में 5, हाँ आर क्यू, तो 3 अपॉन में 5 R Q, that is option number B will be the correct solution for the following problem. खत्म हो गया ये सवाल भी हमारे लिए। ओके चलो अब एक काम करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हाँ अब देखो the question says horizontal heavy uniform bar of weight W is supported at its two end by the two men. If at an instant one of the men let it go, the other end will feel the force of, दूसरे एंड को क्या फोर्स फील होगा अगर ये वाले इसे छोड़ देता है तो यहाँ पर मान लो नया फोर्स एन डेवलप हो गया, हमें नहीं पता कितना है, मगर हमने मान लिया कि it is nothing but N. लिख सकता हूँ? यस लिख सकता हूँ। अब होगा क्या, ये जो एम जी है यही हमारी वेट फोर्स है, ये क्या करेगी, इस रॉड को घुमाने की कोशिश करेगी ऑब्वियसली, क्योंकि यहाँ की Torque लगा रही होगी ये। ये Torque कितनी लगाएगी, ये लगाएगी this weight force multiply by the effective length. और ये Torque का फॉर्मूला कितना होगा, आई इंटू अल्फा। अब ये ए एक्सेलरेशन से नीचे जा रहा है तो अल्फा की वैल्यू मैं लिख सकता हूँ ए अपॉन में आर, और यहाँ पर इस पॉइंट के अबाउट रेडियस कितनी हो जाएगी, ये एल बाई टू की डिस्टेंस हो जाएगी, तो अल्फा की वैल्यू हो गई ए अपॉन में आर, ठीक है।
एंड, uh, ये कम्प्लीटली ख़त्म, that will be equal to weight into L by two. तो एक्सेलरेशन की वैल्यू आ रही है weight L square by four upon में आई। मैंने यहाँ पर क्या करा, इसको ओपन अप करके लिख दिया एम एल स्क्वायर अपॉन में थ्री मल्टीप्लाई फोर। अब वेट को भी खोलकर लिख दो एम जी, तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री जी अपॉन में फोर। ये एक्सेलरेशन निकल कर आया। अब हमने यहाँ पर देखा एन कॉन्टैक्ट नॉर्मल फोर्स ऊपर की तरफ लग रही है, है कि नहीं, और वेट फोर्स नीचे की तरफ लग रही है, और कोई फोर्स है यहाँ पर जो लग रही है? नहीं, लग तो नहीं रहा। एक्सेलरेशन नीचे की तरफ लग रहा है। मैं लिखूंगा mass into acceleration will be equal to the weight force minus this normal reaction. तो यहाँ पर हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन की वैल्यू आ गई W minus M A, W minus three G by four into M, W minus three W by four. ठीक है, और कुछ बच रहा है इसके अंदर? लग तो नहीं रहा। ठीक है, जो भी है डब्ल्यू बाई फोर हमारे पास आंसर आ रहा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, करेक्ट। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ वैल्यूज़ लगाई है, ये वैल्यूज़ है हमारे पास, इन सारी वैल्यूज़ को यहाँ पर क्या कर दिया मैंने, सब्सटीट्यूट कर दिया। आई होप सबको ये दिख रहा होगा। तो W minus M A, A की वैल्यू मेरी three G by four M आई थी, three G by four, M से मल्टीप्लाई करा तो एम जी वेट हो जाएगा, तो थ्री बाई फोर, तो weight minus three by four, weight by four का आंसर हमें देखने को मिल जाएगा। The question says that a thin circular ring of mass m and radius r is rotating about an axis which is with a constant velocity omega. Four objects of mass m are kept gently in the opposite end of the perpendicular diameter of the ring. The angular velocity of the ring will be. एक रिंग थी, बड़े मज़ेदार तरीके से वो ओमेगा से घूम रही थी। आपने चार मासेस को लिया और ऐसे प्लेस कर दिया जैसा मैंने बताया। ये पहला डायमीटर है और ये दूसरा डायमीटर है, ये दोनों डायमीटर आपस में क्या है, 90 डिग्री के एंगल पर है। अब आपको ये बताना है ये जो रिंग है इसकी नई एंगुलर वेलोसिटी कितनी हो जाएगी। अब यहाँ पर कोई फोर्स नहीं लग रही है तो हम Angular Momentum कंजर्व कर देते हैं। पहला हो जाएगा M R square into omega और दूसरा हो जाएगा हमारे पास, अब ध्यान रखना ये जो एम है ये है रिंग का, तो capital M R square into omega, और दूसरा हो जाएगा एम आर स्क्वायर प्लस चार हमारे पास छोटे छोटे मासेस हमने रख रखे हैं, तो four M R square into omega dash about the centre itself. तो यहाँ पर से आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो ओमेगा डैश की वैल्यू आ जाएगी एम अपॉन में एम प्लस फोर एम।
ये आ गई हमारी ओमेगा डैश की वैल्यू एम अपॉन में, और ओमेगा लिखना मैं भूल गया, हाँ तो एम ओमेगा अपॉन में m plus four m, that will be the complete answer for the following problem. Let us start with equilibrium of rigid bodies. So the first question is a uniform rod of length or a uniform rod of mass 20 kg is hanging in a horizontal position with the help of two thread. It also support 40 kg mass as shown in the following figure. Find the tension developed in each of the following thread. तो A और B में मतलब कितनी कितनी टेंशन वगैरह हमारी डेवलप हुई है वो हमसे पूछा गया है। चलिए सर फिर सबकी एक बार टेंशन निकाल लेते हैं। मान लो इसके अंदर टेंशन टी ए डेवलप हुई, इसके अंदर टेंशन टी बी डेवलप हुई, यहाँ पर से 40 न्यूटन वेट नीचे की तरफ लग रहा है और साथ ही साथ बिल्कुल बीच में से मिड पॉइंट पर ट्वेंटी टू हंड्रेड न्यूटन वेट नीचे की तरफ लग रहा है। मतलब देखो 20 किलो है ना, 20 किलो का मतलब कितना हो जाएगा, twenty into ten which is two hundred. अच्छा ये भी तो 40 किलो है, तो ये हो जाएगा 400 न्यूटन। तो अगर हम एफ बी डी बनाते हैं, ये टेंशन ए, ये टेंशन बी, 200 न्यूटन यहाँ पर नीचे, 400 न्यूटन यहाँ पर नीचे, ये डिस्टेंस हमें दे रखा है, ये है एल बाई फोर का डिस्टेंस। अब मान लो मुझे टेंशन बी निकालनी है तो मैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, ए पॉइंट पे Torque देख लूँगा और Torque को ज़ीरो के बराबर कर दूंगा। तो क्या हो जाएगा, tension B multiply by the length L. ये टेंशन कैसी Torque क्रिएट कर रही है, anti clockwise, which I will write negative. फिर 200 न्यूटन, ये क्लॉकवाइज Torque है, I will write it positive. और कितने डिस्टेंस पर काम कर रही है, एल बाई टू, ऐसी 400 न्यूटन है, वो एल बाई फोर के डिस्टेंस पे काम कर रही है। आंसर किसका आ जाएगा, ज़ीरो के बराबर। एल एल और एल काट दूंगा, ये मेरे पास आ जाएगा 100 और ये मेरे पास आ जाएगा कितना, 100। तो टेंशन एट बी हमारे पास कितनी निकल कर आ रही है, 200। नेट फोर्स अगर देखी जाए ए प्लस बी किसके बराबर आ जाएगी हमारी, 600 के बराबर। तो अगर हमें ए की वैल्यू निकालनी है तो वो कितनी हो जाएगी, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। तो हमसे पूछा गया इस केस के अंदर कि बताइए कितनी कितनी टेंशन होगी। तो ए की टेंशन हमारे पास कितनी निकल कर आ रही है, 400 न्यूटन निकल कर आ रही है। That will be the complete answer. Okay, देखो यहाँ पर टेंशन्स नहीं लिखना चाहिए था, इसे टेंशन एट ए लिखना चाहिए था। तो बाकी के आंसर हमारे क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। वैसे ऐसा भी नहीं है, अगर तुम देखो तो यहाँ पर ये किसकी टेंशन निकल कर आ रही है, टेंशन बी। लेकिन मैं तुम्हें क्वेश्चन बता देता हूँ, मुझे पता है यहाँ टाइपो एरर है, तो ये टेंशन इन ए निकल कर लिखना था, वो लिख नहीं पाए। तो टेंशन इन ए हमारे लिए कितनी निकल कर आ रही है, 400 न्यूटन निकल कर आ रही है। Body in equilibrium may not have, अगर कोई बॉडी हमारे पास इक्विलिब्रियम में है तो उसके पास क्या नहीं होता, एक्सेलरेशन नहीं होता। Clear. Let us start with moment of inertia.
The moment of inertia of a uniform rod about a perpendicular axis passing through the end is I1. The same rod is bent into the ring and the moment of inertia is I2. Find I1 by I2. तो आपको पता है ये एक रॉड है जिसकी लेंथ L है, moment of inertia about this end is M L square by three. आपने सेम रॉड को एक रिंग बना दिया। अब ये जो रिंग बनेगी इसकी हमारे को रेडियस निकालनी ज़रूरी है। तो हमें पता है कि सरकमफ्रेंस तो सेम ही रहेगा, तो रेडियस कितनी आ गई एल अपॉन में टू पाई। अब इसने बोला moment of inertia of this ring about its diameter, तो अबाउट इट्स डायमीटर कितना हो जाता है हमारे पास M R square by two. तो हम यहाँ पर लिखेंगे एम एल स्क्वायर अपॉन में four pi square multiply one upon two M L square upon में एट पाई स्क्वायर। अब इसने बोला सर आई वन अपॉन में आई टू करके देखो कितना आंसर आ रहा है। हमने आई वन लिखा M L square by three और आई टू लिखा एम एल स्क्वायर अपॉन में एट पाई स्क्वायर। हमें आंसर देखने को मिला option number D, that will be the correct solution for the following problem. Clear है? देख लो, बस मैंने ये वाली रिंग का आंसर निकाल दिया, उसे रॉड के आंसर से क्या कर दिया डिवाइड। रॉड का तो हमारे को पता ही है कि कितना होता है, M L square by three होता है। रिंग का निकालने के लिए आपने क्या कर रखा है यहाँ पर, पहले तो दोनों की सरकमफ्रेंस को बराबर करा, पैरामीटर को बराबर करा, पैरामीटर को बराबर करने के बाद रेडियस निकाल दिया, फार्मूला हमें पता है डायमीटर के अलोंग कितना होता है, वैल्यू निकाली, वैल्यूज रखी एंड आंसर आ गया। अब ये क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, From the circular ring of mass m and radius r, an arc corresponding 90 degree sector is removed. तो एक सर्कुलर रिंग है हमारे पास, एक मिनट, ये सर्कुलर रिंग है हमारे पास, हमने एक 90 डिग्री की आर्क को यहाँ से कर दिया रिमूव, ठीक। The moment of inertia of the remaining part about an axis passing through the ring perpendicular to the plane is k times of M R square. तो Moment of Inertia इस इस लाइन के अबाउट निकालना है। अगर हमने इतने हिस्से को यहाँ पर से गायब कर दिया, हमारे पास मास कितना बच रहा है? तुम कहोगे सर तीन चौथाई मास हमारे पास बच रहा है, है ना। तो भाई देखो, अगर तीन चौथाई मास ये है, मैं इसको एक गोला मानकर चल लूँ, एक पॉइंट मास, तो तीन चौथाई मास मान लो आर डिस्टेंस पर लोकेटेड है, तो इसका Moment of Inertia कितना आएगा? तो तुम कहोगे sir three by four M R square. वही हाल इस रिंग का रहने वाला है, इस तीन चौथाई कटी हुई रिंग का। भाई ये जो मास है ये वाला, ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है around this particular axis of rotation, तो इसे एक पॉइंट मानकर चल लो। इसका ये पॉइंट भी आर डिस्टेंस अवे है जो फर्स्ट पॉइंट है, और इसका लास्ट पॉइंट भी आर डिस्टेंस अवे है। तो ये अगर हम देखें एक छोटे से पॉइंट पर मैं इसे कंसंट्रेट कर दूं तो हमारे पास आंसर कितना आएगा, three by four M R square. तो यहाँ पर ये जो के की वैल्यू है ये हमारे लिए कितनी हो जाएगी, थ्री बाई फोर हो जाएगी।
The question says the circular disc X of radius R is made of iron plate of thickness T. Another disc Y of radius 4R is made from an iron plate of thickness T by 4. Then the relation between moment of inertia Ix and Iy will be equal to. Ix और Iy का रिलेशन हमें बताना है। देखो अगर हम Ix की बात करें तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा उसका मास उसकी रेडियस का होल स्क्वायर। रेडियस उसकी आर दे रखी है, मास हमें निकालना है। किसी भी सिलेंड्रिकल बॉडी का मास कितना हो जाएगा, डेंसिटी इंटू उसकी volume, pi r square h, pi r square h. तो ये हो जाएगा rho pi r square into thickness T. ये हो गया मास और ये हो गई रेडियस का स्क्वायर। ऐसी आई वाई निकालूंगा, वन बाय टू पाई, इसकी रेडियस कितनी है फोर आर, तो सिक्सटीन आर स्क्वायर, और हाइट कितनी है टी बाई फोर, तो ये हो गया एच। तो pi r square h multiply by radius का होल स्क्वायर, तो रेडियस कितनी है हमारे पास फोर, तो सिक्सटीन आर स्क्वायर. तो ये हमारे पास आंसर कुछ देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये आई वाई आ गया, ये आई एक्स आ गया। देखो फिर से इतना जो हिस्सा है हमारे पास, इतना हिस्सा, ये तो मास हो गया, ठीक है, इसे येलो कलर से कर देता हूँ। इतना हिस्सा हो गया मास और इतनी हिस्सा हो गया हमारे पास रेडियस का होल स्क्वायर। अब रेडियस ही फोर आर है तो सिक्सटीन आर का होल स्क्वायर। तो अगर मैं आई एक्स अपॉन में आई वाई लिखता हूँ तो हमारे पास आंसर देखने को मिलेगा one by two rho pi r square T r square upon में one by two rho pi sixteen r square multiply by T by four multiply by sixteen r square. ये सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, बस बचेगा ये, ये सब कुछ कैंसिल हो जाएगा। तो ये आ रहा है एक बटे चौंसठ। तो हम यहाँ पर लिखेंगे ये रिलेशन हमारा करेक्ट रिलेशन हो जाएगा। अगर काटा काटी करोगे तो ये रिलेशन आएगा I x upon I y equal to one upon में चौंसठ, that is I y will be equal to sixty four times of I x. Clear है? ये वाला क्वेश्चन हमसे कह रहा है what is the moment of inertia of a solid sphere of density rho and radius r about its diameter. तो एक सॉलिड स्फीयर है, डेंसिटी दे रखी है, रेडियस दे रखी है, उसके डायमीटर के अबाउट। फॉर्मूला कितना होता है, ये रहा। अब इस मास को कन्वर्ट कर दो, बस कुछ ऐसे लिख दो, ठीक है। तो four by three pi r cube, और कुछ दे रखा है इसने, हम्म, नहीं, बस यही दो चीज़ें दे रखी हैं और तो कुछ नहीं दे रखा। ओके, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Moment of inertia of a solid sphere, मगर ऑप्शंस जो है मुझे कुछ खासा यहाँ पर दिख नहीं रहे, मतलब ऑप्शंस में थोड़ी सी खराबी दिख रही है मुझे। इतना कैसे हो सकता है, two by five m r square था, ये आ गया। अच्छा, इसने पाई को भी यहाँ पर खोल दिया होगा, कोई बात नहीं। तो चलो हम इसे लिखते तो हैं कम से कम two into four five into three density pi r की पावर फाइव।
तो दो चौक आठ, पाँच तिया पंद्रह एंड थ्री पॉइंट वन फोर को हम ऐसे लिख देते हैं twenty two by seven rho R की पावर फाइव। ओके, तो ये हमारे पास कितना निकल कर आएगा, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह, मतलब ऑप्शन नंबर नहीं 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 ऑप्शन नंबर सी, हाँ option number C, option number C will be the correct solution. मतलब ये हमारे पास फैक्टर आ जाएगा one seventy six by one hundred and five का और रेडियस की पावर है हमारे पास फाइव, तो option number C will be the correct solution for the following problem. Clear? Three rod each of length L and mass M are placed along X, Y and Z axis such that oh, in such a way that one end of each rod is at origin, the moment of inertia of the system about z axis will be. तीन रॉड है हमारे पास, तीनों को हमने x y z डायरेक्शन में रखा, एक को x में रख दिया, एक को y में रख दिया और एक को z में रख दिया, तीन रॉड को। फिर हमने बोला कि Moment of Inertia निकालो लेकिन z एक्सिस के अबाउट। तो एक ऐसे एक्सिस ऑफ रोटेशन मूव कर रहा है, हमें इसके अबाउट Moment of Inertia निकालना है। देखो ये जो तीसरी रॉड है इसका तो Moment of Inertia जीरो हो जाएगा, पहले वाली जो रॉड है उसका Moment of Inertia और जो दूसरे वाली रॉड है सिर्फ उसका Moment of Inertia हम यहाँ लिखेंगे। तो two M L square by three, that is option number B will be the correct solution for the following problem. Two masses 200 gram and 300 gram attached to the 20 centimeter and 70 centimeter mark of a light meter rod respectively. तो एक मीटर रॉड है, एक मीटर रॉड का मतलब है वो ज़ीरो से शुरू होगी और 100 सेंटीमीटर पर ख़त्म होगी। हमसे बोला गया moment of inertia of the system about an axis passing through 50 centimetre mark, 50 centimetre mark पर यहाँ पर से एक एक्सिस ऑफ रोटेशन निकलेगा। 200 ग्राम और 300 ग्राम को अटैच करा गया है 20 और 70 सेंटीमीटर के मार्क पर, तो 20 सेंटीमीटर के मार्क पर 200 ग्राम को अटैच कर दिया गया और 300 ग्राम को अटैच करा गया 70 सेंटीमीटर के मार्क पर, ये 70 सेंटीमीटर के मार्क पर। हमसे बोला गया अब बताओ Moment of Inertia कितना होगा, तो हमने कहा यार चलो ठीक है बता देते हैं, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बताओ कितना होगा। अब ये 20 सेंटीमीटर या 50, तो ये हो गया 30 सेंटीमीटर, और ये डिस्टेंस कितना हो गया 70 माइनस पचास बीस सेंटीमीटर। तो हमने लिखा M R square, M one R one square plus M two R two square. भाई रॉड अपने आप में मासलेस है तो उसकी हम लेकर भी नहीं चल रहे, तो हमने पहले वाले को लिखा जो कि कितना है 200 ग्राम, तो 200 ग्राम मल्टीप्लाई उसकी distance from the axis of rotation, फिर कितनी है हमारे पास 300 ग्राम और उसकी distance from the axis of rotation, बस और कुछ है यहाँ पर नहीं। अब यार इतनी सारी कैलकुलेशन मुझे करनी पड़ जाएगी। ये लगभग लगभग किसके बराबर आ जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है। तो हम इतनी कैलकुलेशन नहीं करने वाले, ये आप ही को मुबारक सर, ये कैलकुलेशन, इतनी कैलकुलेशन का आप क्या करेंगे ज़रूर बताइएगा, है ना। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा option number B will be the correct solution for the following problem. दो दूनी चार तिया बारह और तीन तिया नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह बारह तीन, यस यही इसी के आसपास का आंसर देखने को मिलेगा हमारे को। Let us start the kinematics of rotational motion about a fixed axis. तो पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या कह रहा है, the wheel is rotating at 900 RPM। तो पहले तो इसे आरपीएस में कन्वर्ट कर लो, तो 900 आरपीएस 60 से डिवाइड करा तो हमारे पास निकल कर आ जाएगा, ये F1 है मतलब frequency 1। When the power is cut off it comes to rest in 1 minute. अगर हम पावर को क्या कर देते हैं, कट ऑफ कर देते हैं, तो ये चीज़ एक मिनट के अंदर रेस्ट में आ जाती है। तो टाइम पीरियड हो गया 60 सेकेंड का और फाइनल ओमेगा हो गया हमारे पास जीरो। एंगुलर रिटार्डेशन हमारे को बताना है, तो एफ वन से हम पहले इनिशियल ओमेगा निकाल सकते हैं, तो कितना हो जाएगा two pi nine hundred by sixty. इसने बोला कि भैया आपको अल्फा की वैल्यू निकालनी है, तो हम जानते हैं omega final omega initial alpha T, ये फॉर्मूला होता है। ये हमारे पास जीरो है, तो ओमेगा इनिशियल है two pi nine hundred by sixty, alpha निकालना है और टाइम पीरियड है सिक्सटी। जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, दो तिया छः, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, तो अल्फा की वैल्यू हमारे लिए आ जाएगी pi by two radian per second square. That is option number one will be the correct solution for the following problem. Motor is rotating at a constant angular velocity of 600 RPM. तो हमारे को n की वैल्यू RPM में दे रखी है, एटलीस्ट उसे RPS में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और ओमेगा निकालने के लिए फार्मूला कितना आता है, टू पाई एन। तो ये रही हमारी फ्रीक्वेंसी हमें दे रखी है, लेकिन इसे आरपीएस में कन्वर्ट करना होगा, तो मैंने 60 से डिवाइड कर दिया, टू पाई से मल्टीप्लाई कर दिया, तो मेरे पास ओमेगा की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। कितना आएगा अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो टेन, तो ट्वेंटी पाई आ गया। इसने हमसे बोला कि the angular displacement per second, angular displacement per second हमारे पास यहाँ पर कितनी निकल कर आ रही है। देखिए सर, इसने हमारे को जो टाइम पीरियड दे रखा है वो सिर्फ एक सेकेंड का टाइम पीरियड दे रखा है, है ना। अगर तुम इसे लिखोगे, ये चीज़ क्या हो जाती है, ये भी तो तुम्हारे पास एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पर सेकंड ही है। क्यों? क्योंकि तुम इसे लिखते हो d theta by d t, है ना।
तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें ये क्या है, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पर सेकंड, और इसका आंसर क्या रहा है 20 पाई। तो हम क्या लिख देंगे कि it is nothing but 20 pi radian per second. यहाँ पर पर सेकंड की कमी है तो वो पर सेकंड आपको लिखना है। वैसे अगर तुमसे ये पूछ रहा है कि angular displacement only in 1 second, तो आप यहाँ पर इसे 1 सेकंड बना देना, तो आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, that will be 1 multiply 20 pi. तो यहाँ पर इसने जो पूछा है ना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पर सेकंड, वो तो 20 पाई रेडियन पर सेकंड आ जाता, लेकिन एक सेकंड के अंदर जो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हमारी निकल कर आ रही है वो कितनी निकल कर आ रही है, 20 पाई। तो हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। तो भाई देखो सिंपल सी बात है, यूनिट्स में हमारे को रेडियन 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 दे रखा है, तो इसका मतलब है ये सिर्फ एक सेकंड में हमसे ये पूछ रहा था कि कितनी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हमने ले ली। तो ये आ गई हमारी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पर सेकंड, और एक सेकंड के अंदर एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कितनी आ रही है, 20 पाई आ रही है। तो ये हमारा करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। A wheel has angular acceleration of 3 radian per second, initial angular speed of 2 radian per second, ठीक है। In a time of 2 second it is rotated through an angle of, कितने एंगल तक ये रोटेट कर गया, तो हम यहाँ पर यही फॉर्मूला लगाएंगे और तो कोई हमारे पास फॉर्मूला है नहीं। इनिशियल ओमेगा कितना दे रखा है 2, टाइम कितना दे रखा है 2 प्लस 1 बाय 2, अल्फा की वैल्यू कितनी दे रखी है हमारे को 3, और टाइम की वैल्यू कितनी दे रखी है 2 स्क्वायर, 4 प्लस 6 कितना आ जाएगा 10। तो बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा, that is 10 rads. Okay. A torque of 30 Newton meter is applied on a 5 kg wheel whose moment of inertia is 2 kg per meter square, 2 kg meter square for the 10 second. The angle covered by the wheel in the 10 second will be. तो एक Torque हमने लगाई, तो Torque का फॉर्मूला क्या होता है, I into अल्फा। कितने की Torque हमने लगाई है यहाँ पर, 2 kg मीटर स्क्वायर की, नहीं नहीं सॉरी, वो तो Moment of Inertia दे रखा है। यहाँ Torque लगाई है हमने ये 30 न्यूटन मीटर की, तो ये आ गई। Moment of Inertia कितना दे रखा है, 2 kg metre square. Angle, angular acceleration हम यहाँ पर से निकाल सकते हैं अल्फा, तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी 15। खत्म हो गया पहला आंसर। अब इससे हमें क्या निकालना है, एंगल कवर्ड। एंगल कवर्ड का फॉर्मूला क्या होता है, omega initial T plus half of alpha into T square. अब यहाँ पर हमारे पास एज पर द क्वेश्चन अगर हम देखें तो इनिशियल ओमेगा हमारे पास 0 है, उसका वर्णन ही नहीं है, बता ही नहीं रखा है ना। Torque लग रही थी, Torque से ही वो चल रहा था, तो इनिशियल ओमेगा हमारे को 0 दे रखा है। यहाँ पर सिर्फ हम वैल्यूज लगा देंगे, अल्फा की वैल्यू कितनी आ गई 15 आ गई, और टाइम की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई 10 आ गई, तो 10 इंटू 10। तो अगर हम इसे कैंसिल आउट करते हैं तो दो पंजे दस, और ये कितना हो जाएगा पचास इंटू पंद्रह, पाँच पंजे पच्चीस, सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी रेड। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा।
Now in this question it is saying a torque of 50 Newton meter acting on a wheel at rest rotated through a 200 radian in just 5 seconds. Calculate the angular acceleration produced. तो देखो Torque लग रही है हमारी 50 न्यूटन मीटर। अब इसने कम से कम इसे रोटेट कर दिया 200 रेडियन 5 सेकंड के अंदर, तो हमें एंगुलर एक्सेलरेशन जो प्रोड्यूस हो रहा है वो निकालना है। वैसे तो हम यहाँ से डायरेक्टली निकाल सकते थे, आई इंटू अल्फा लिख लेते हम यहाँ पर, लेकिन अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर ऐसा इनफ डेटा नहीं गिवन है, मतलब मुझे आई की वैल्यू तो यहाँ पर गिवन ही नहीं है। लेकिन हाँ, इसने ये बोल दिया है कि 200 रेडियन 5 सेकंड में मूवेबल है, है कि नहीं। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम लगाएंगे omega will be equal to, या ओमेगा मत लगाओ, ओमेगा की मुझे नहीं लगता यहाँ पर ज़रूरत पड़ने वाली है। हम डायरेक्टली यहाँ पर लिख देते हैं, कैसे, इसी से लिख लेते हैं, इस इक्वेशन से, omega initial t plus half alpha t square. At least ये इक्वेशन किसी काम तो आएगी। तो इसने बोला 200 रेडियन 5 सेकंड में हमने मूव कर दिया, तो ये हो गई हमारे पास कितनी, 200, और ये कितनी हो गई 5। अब इनिशियल हमारे पास 0 है, इनिशियल ओमेगा क्या है हमारे पास 0, क्योंकि ये रेस्ट से रोटेट कर रही है, ये देखो। तो अगर हम सारे डेटा को यहाँ फिक्स करते हैं तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू इंटू टू हंड्रेड अपॉन में ट्वेंटी फाइव, तो ये कितना हो जाएगा टू इंटू फोर, तो दो दूनी चार, दो दूनी चार, सोलह रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। ये हमारा ओवरऑल आंसर देखने को मिलेगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। Coin of mass 4.8 kg and radius 1 meter rolling on a horizontal surface without sliding. ठीक है, अगर सिर्फ रोल कर रहा है, स्लाइड नहीं कर रहा, तो मतलब प्योर रोल में है, तो v equal to R omega formula यहाँ फॉलो होगा। अब हमसे कहा गया with angular velocity of 600 rotation per minute, तो एंगुलर वेलोसिटी दे रखी है 600 रोटेशंस पर मिनट, और मिनट को हमने सेकंड में कन्वर्ट कर लिया, तो ये कितना हो जाएगा 10 रोटेशन पर सेकंड। यहां तक ये बात क्लियर है। तो ये हमारे पास ओमेगा निकल कर आएगी भैया इतने रोटेशन पर सेकंड। अब एक रोटेशन में कितना एंगल कवर करते हो, 2 पाई। तो अगर हम इसे लिखें तो क्या लिखेंगे, 10 into two pi upon into radian per second. अब ये यूनिट भी हमारी किस में आ गई, ओमेगा की यूनिट में आ गई। भाई ओमेगा की यूनिट रेडियन पर सेकंड होती है, हमें क्या दे रखा था, रोटेशन पर मिनट। ये रोटेशन पर मिनट क्या हो जाता है, फ्रीक्वेंसी हो जाती है। तो हमने क्या करा, हमें पता चला 10 रोटेशन पर सेकंड हमने रोटेट करा, एक रोटेशन के अंदर हम 2 पाई रेडियन कवर कर लेते हैं, तो आंसर इतना आ जाएगा। वरना तुम डायरेक्ट भी लिख सकते हो, तुम डायरेक्ट ऐसे ही लिख देना 2 pi n that is omega, तो 2 पाई एन तुम यहाँ से लिख सकते हो 600/60, तुम्हारे को ओमेगा निकल कर आ जाएगा 20 pi radian per second. Clear.
What is the total kinetic energy of the coin? पूछ रहा है कॉइन की टोटल काइनेटिक एनर्जी कौन सी है, कितनी है। एक तो रोटेशनल हो गई, एक ट्रांसलेशनल हो गई, वन बाय टू। अब कॉइन का मास दे रखा है फोर पॉइंट एट, कॉइन एक डिस्क है, डिस्क है ना, तो इसकी Moment of Inertia कितनी होती है, point five M R square. तो half into mass M into, एक मिनट रुकना, फोर पॉइंट एट है, इंटू रेडियस का होल स्क्वायर। रेडियस दे रखी है एक मीटर की। अबे ये कौन सा कॉइन है एक मीटर की रेडियस वाला? चलो अपने को क्या, अपने को तो कैलकुलेशंस करनी है। और one by two M into V, V की वैल्यू निकालनी पड़ेगी आर इंटू ओमेगा, और ओमेगा की वैल्यू हमारे पास है ट्वेंटी पाई, ठीक है, तो ट्वेंटी पाई का होल स्क्वायर। मैं देख लेता हूँ एक बार सारी जगह हमने, अरे ये टू पाई लिख दिया, यहाँ गलती कर दी, ये देखो ये ट्वेंटी पाई आना था, अब सही, बिल्कुल सही है। तो ये हमारे पास आंसर ऐसे बनकर आ रहा है। अब इस ओवरऑल चीज़ को क्या कर लेना है हम लोगों को, कैलकुलेट कर लेना है। तो अगर हम मान लो इस ओवरऑल चीज़ को कैलकुलेट करेंगे तो कितना रहेगा यार, ये तो बहुत ही गंदी सी वैल्यू आएगी, one one four zero pi square joule के आसपास। मतलब पाई को मैं छेड़ नहीं रहा हूँ, बाकी सब चीज़ें मैंने यहाँ कैलकुलेट कर ली है क्योंकि क्वेश्चन के अंदर भी ऐसा ही हमें दे रखा है। तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, one one four zero pi square joule. Clear. Ring of radius R is rotated with an angular velocity omega naught carefully placed on a rough horizontal surface. The coefficient of friction between the surface and the ring is 1 by 4, time after which the angular speed is reduced to half. कह रहा है आपके पास एक रिंग है, ठीक है, ये हमने एक सरफेस पर रख दी, इस पे ये रोटेट कर दिया with an angular velocity omega naught. अब हुआ क्या, जब तुमने ये रख दी, ये एकदम से आगे की तरफ भागेगी, फ्रिक्शन लग रहा है, फ्रिक्शन इसे स्लो डाउन करेगा। तो अब इसकी जो ओमेगा हो गई, इसने बोला कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो सरफेस और रिंग के बीच में एक्ट कर रहा है वो वन बाय फोर है। एंगुलर स्पीड अगर हाफ हो गई, फाइनल एंगुलर स्पीड अगर हाफ हो गई, तो ये बताओ कि ये सब काम होने में समय कितना लगा। मेन चीज क्या है, हमें ये पता करना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर जो रिटार्डिंग Torque है वो कौन क्रिएट कर रहा था, वो फ्रिक्शन क्रिएट कर रहा था। तो Torque फ्रिक्शन कितनी क्रिएट कर सकता है? अगर हम सेंटर के अबाउट देखें तो फ्रिक्शन के द्वारा लगने वाली फोर्स क्या होगी, mu into M into G, और सेंटर के अबाउट लग रही है रेडियस आर डिस्टेंस अवे, तो ये रिटार्डिंग Torque हो जाएगी। अब इसको मैं क्या करूंगा, आई इंटू अल्फा के बराबर कर दूंगा, क्योंकि मुझे अल्फा निकालना है, रिटार्डिंग एंगुलर एक्सेलरेशन, तो वो कितना हो जाएगा, mu into M into G into R upon में रिंग है तो एम आर स्क्वायर। तो ये अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो कितना आ जाएगा, म्यू एम से एम कैंसिल, आर से R cancel, mu G upon में आर। ये अल्फा की वैल्यू आ गई हमारे पास। फिर हम फॉर्मूला क्या लगाएंगे, अल्फा का मतलब क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन में टोटल टाइम टेकन। तो ये हमारे पास हो गया म्यू इंटू जी अपॉन में आर, रेडियस आर ही है, अब कुछ तो दे नहीं रखा तो यही लिखना पड़ेगा। और omega initial minus omega final, तो omega final omega naught by two है, ओमेगा इनिशियल ओमेगा नॉट है अपॉन में टोटल टाइम। ध्यान रखना ये रिटार्डिंग अल्फा है तो इसमें नेगेटिव लगाना मत भूलना, और भूल भी जाओ तो भी क्या फ़र्क पड़ रहा है यार, टाइम तो हमेशा ही पॉजिटिव आएगा, जो आंसर निकलेगा उसे पॉजिटिव में कन्वर्ट कर देंगे। तो टाइम की वैल्यू क्या आ जाएगी, ओमेगा नॉट अपॉन में टू, ओके, आर ऊपर चला गया और यहाँ पर क्या बच रहा है आपके पास, दो दूनी चार, दो पंजे दस, तो दो ऊपर चला जाएगा, पाँच हमारे पास क्या है नीचे आ जाएगा। भाई ऑप्शन के अंदर इसने म्यू वगैरह सब कुछ रख रखा है, मतलब बस इसने कहा कि मैं तुम्हारे को भले ही यहाँ कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे रहा हूँ लेकिन यूज़ मत करना, तो मैं वन बाई फोर दे रहा हूँ लेकिन यूज़ मत करना, बस म्यू को एज इट इज़ रख देना। तो कोई नहीं, मैंने यहाँ पर हर टाइप का आंसर निकाल लिया है। पहला तो मेरे पास आंसर कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है अगर न्यूमेरिकल वैल्यू में, अगर in the terms of mu पूछ रहा है तो in the terms of mu भी हम निकाल देते हैं, मैं इसको छेड़ने वाला ही नहीं, मैं बस यहाँ पर लिख दूंगा म्यू। अब तो क्लियर है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आंसर देखने को मिलेगा, time will be equal to omega naught by two into R upon में म्यू इंटू टेन। ठीक है, मुझे नहीं लगता कि और इसमें हम कुछ ऐड या सब्सट्रैक्ट कर सकते थे। और टेन को भी मैं जी के बराबर लिख देता हूँ, अजीब से ही ऑप्शंस है लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये हमारे पास आ रहा है ओमेगा नॉट बाय टू और म्यू जी इंटू आर, मतलब कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया, option number C will be the correct solution for the following problem. मैं तो ये सोच रहा हूँ फिर वन बाई फोर देने की ज़रूरत ही क्या आती, लेकिन चलो ठीक है, उसकी मर्जी, उसका क्वेश्चन, भाई हमारे को क्या फ़र्क पड़ रहा है, हमें तो सिर्फ सॉल्व करना है, है कि नहीं। Wheel of moment of inertia five into ten की power minus three is making twenty revolution per second, it is stopped in just twenty second. तो कह रहा है कि एक व्हील है, उसका Moment of Inertia दे दिया आपको फाइव इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, वो बीस रेवोल्यूशन पर सेकंड बना रहा है। तो अगर ओमेगा की हम बात करें तो वो हो जाएगा टू पाई इंटू ट्वेंटी अपॉन में वन, ये उसने बोल रखा है ट्वेंटी रेवोल्यूशन पर सेकंड, तो इसे चेंज नहीं करना, ये फोर्टी पाई हो जाएगा।
ये आपका इनिशियल ओमेगा आ गया। कह रहा है 20 सेकंड में आपने स्टॉप कर दिया, इसको कर दिया, तो एंगुलर रिटार्डेशन कितनी हुई? एंगुलर रिटार्डेशन क्या होती है? Final omega minus initial omega upon में total time taken. Final omega हमारे पास 0 है, इनिशियल ओमेगा हमारे पास 4 पाई है और समय आपने लिया 20 सेकंड का, तो आपके पास आ रहा है minus two pi radian per second square. तो इसका मतलब है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, एक करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा for the following problem which is 2 pi radian per second square, लेकिन आंसर नेगेटिव में आएगा क्योंकि वो रिटार्डिंग है, रिटार्डिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, an athlete throw a disc from the rest to a final angular velocity of इतना रेडियन पर सेकंड। तो एक एथलीट है, ये मानकर चलो, इसने अपने हाथ में एक डिस्क पकड़ रखी है, वो एक डिस्क को थ्रो करता है, इनिशियल ओमेगा डिस्क की 0 है, थ्रोइंग जो होती है वो सर्कुलर आर्क में होती है। हमारे पास जो फाइनल ओमेगा हो जाता है डिस्क का वो कितना हो जाता है, 15 रेडियन पर सेकंड, और इस कार्य को करने के लिए वो टाइम लेता है जीरो पॉइंट टू जीरो से, वो sorry zero point two seven zero second. हमसे बोला गया during the acceleration disc move a circular arc of point eight one zero metre, मतलब ये जो आर्क उसने कवर करी है इसकी जो मेजरमेंट है वो है पॉइंट एट वन जीरो मीटर। तो हमसे बोला गया कि एक्सेलरेशन कितना होगा डिस्क का just before it is being release. तो यहाँ पर जो एक्सेलरेशन या डिस्क, अ, एक्सपीरियंस कर रहा है ये हमारे को निकालना है। हमने कहा ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। एंगुलर एक्सेलरेशन क्या हो जाता है, omega final minus omega initial upon में टाइम टी। तो एंगुलर एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा, फाइनल ओमेगा हमारे पास कितना है 15 और इनिशियल कितना है 0, टाइम हमने कितना लिया 0.270। तो ये हो गया रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर के अंदर आंसर। अब जब हमने एंगुलर एक्सेलरेशन निकाल लिया तो हमें एक्सेलरेशन की वैल्यू पता ही है क्या होती है, आर इंटू अल्फा। अब हमारे को रेडियस का वैल्यू नहीं पता है यहाँ पर, लेकिन हमें आर्क लेंथ की वैल्यू इसने दे रखी है, नहीं नहीं इसने आर्क ऑफ रेडियस दे रखी है, आर्क लेंथ भी नहीं है, ये आर्क की खुद की रेडियस है। जो ये आर्क इसने काटी है ना, ये जो आर्क काट रहा है इसकी जो रेडियस है वो इसने दे रखी है, मतलब जो इसके हाथ होंगे हाथों का माप दे रखा है इसने, कितना है 0.810। तो ये, ये हो गया 0.810 मल्टीप्लाई 15 अपॉन में 0.270। अब हमारे को इस गंदी सी वैल्यू को कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो 0 से 0 हटा दो, 100 से 100 हट जाएगा, और नौ तिया सत्ताईस, नौ निम इक्यासी, तीन तिया नौ, आंसर आ जाएगा हमारा 45। That will be the complete answer for the following problem. Car is moving at a speed of 72 kilometer per hour. The radius of its wheel is 0.25. If wheel are stopped in just 20 rotations by applying the brake, then the angular retardation produced by the brake will be equal to. तो एक कार है जिसकी इनिशियल स्पीड हमारे को दे रखी है 72 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो V initial is 72 kilometre per hour आठ एक आठ सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ चौक बत्तीस, है ना, चार पे काट देते हैं, तो 20 metre per second. The radius of its wheel is, तो हमारे को रेडियस व्हील की दे रखी है 0.25 metre. Wheel are stopped in 20 rotations, तो इतनी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट के बाद व्हील स्टॉप हो जाते हैं। हमसे बोला गया कि एंगुलर रिटार्डेशन कितना प्रोड्यूस हो रहा है, find the value of angular retardation. हम ये मानकर चलते हैं कि हमें इनिशियल ओमेगा जो दे रखा है वो v बाई आर के फॉर्मूले से हम निकाल सकते हैं, है ना। V कितना है 20, r हमारे पास कितना है 0.25, दैट इज 80 रेडियन पर सेकेंड। तो मैं यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला लगा सकता हूँ, बिल्कुल लगा सकता हूँ। इसके अलावा कोई और फॉर्मूला है जो हम लगा सकते हैं? नहीं, वैसे लगा सकते हैं ये वाला, है ना, क्योंकि इसने टाइम तो दे ही नहीं रखा, तो यही वाला फॉर्मूला हम लगा सकते हैं। इसमें ओमेगा फाइनल ज़ीरो हो जाएगा, ओमेगा इनिशियल हम निकाल चुके हैं, कितना आ रहा है 80 रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। और ये हमारे पास कितना आ जाएगा 2, और ये थीटा को करना पड़ेगा 40 पाई, और तो कुछ मुझे लग नहीं रहा। अगर हम इसे कैलकुलेट करते तो ये कितना हो जाएगा, 80 का whole square minus one upon में दो चौक आठ, अस्सी पाई। बहुत ही गंदी वैल्यू आ रही है, एक अस्सी से एक अस्सी तो यहाँ पर काट सकता हूँ मैं एटलीस्ट। 3.14 एंड 8, तो तीन दूनी छः, दो का फैक्टर आ गया, मतलब हमारे पास दो ऑप्शन तो रूल आउट हो गए, एक ये ऑप्शन रूल आउट हो गया और एक ये ऑप्शन रूल आउट हो गया। फिर क्या बच रहा है मेरे पास, तीन है ना, अस्सी तो बीस के आसपास, तीन छिंग अट्ठारह, तो ये भी गलत हो जाएगा, ये हमारे पास सही हो जाएगा क्योंकि मोस्ट प्रोबेबल ऑप्शन यही हो सकता है जो हम यहाँ पर क्या है लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेशन हमारी बिल्कुल क्लियर है, यहाँ पर कोई टेंशन वाली बात नहीं है। यही एल्गोरिथम है जो हमारे को यूज़ करना था और आंसर भी हमारे को फ्रूटफुल देखने को मिल रहा है। Disc starting from the rest, तो डिस्क रेस्ट से स्टार्ट कर रही है, ओमेगा इनिशियल हमारे पास कितना हो जाएगा 0। Acquire disc starting from the rest acquire in 10 second an angular velocity of 240 revolutions per minute. तो इतने की एंगुलर वेलोसिटी वो एक्वायर कर लेती है। मैंने फिर से रेवोल्यूशन पर मिनट को रेवोल्यूशन पर सेकंड बना दिया और 2 पाई से मल्टीप्लाई कर दिया तो ओमेगा फाइनल आ जाएगा। एंगुलर एक्सेलरेशन कितना है, समय हमारे को दे रखा है 10, तो यार ये तो हो गया फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन में total time taken, that is the angular acceleration. तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, छः चौक चौबीस, eight pi minus zero upon में total time taken which is ten. तो ये तो हो गया। अरे कैसे हो जाएगा यार, पाई दे रखा है थ्री पॉइंट वन फोर है ना, आठ तिया चौबीस और नीचे दे रखा है दस, तो लगभग लगभग हमारे पास आंसर कितना निकल कर आ जाएगा इसका, टू पॉइंट फाइव के आसपास ये आंसर हमें देखने को मिलेगा, टू पॉइंट फाइव के आसपास, है कि नहीं। कर ही लेते हैं एट इंटू, मगर थ्री पॉइंट वन फोर लेना सही होगा हमारे लिए, ले लो, आठ चौक बत्तीस, तीन आए, आठ नौ दस ग्यारह, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस, टू पॉइंट फाइव। तो यही आंसर हम लगा देते हैं, that is two point five one radian per second will be the correct solution for the following problem. ये भी क्लियर हो गई। चलो let us start the dynamics of rotational motion about fixed axis, angular momentum in the case of rotation about a fixed axis. पहला क्वेश्चन हमारे को दे रखा है, in the following figure a body of mass m is tied to one end of the light string and the string is wrapped around the solid cylinder of mass m of the radius r. At the moment t equal to 0, the system start moving. If friction is negligible, angular velocity at any time t will be equal to. तो हमसे ये पूछा जा रहा है कि भैया इस सिस्टम के घूमने की angular velocity as a function of time t कितनी होगी। अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें, ये जो मास है इसका मैं एफबीडी बना सकता हूँ, ठीक है। ये मास m नीचे जा रहा है, ये टेंशन टी लग रही है, एम जी लग रहा है, ये एम ए लग रहा है, है ना। तो हम इसका एन एल एम का इक्वेशन लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, mass into acceleration M G minus tension T. ये हमारे पास पहली इक्वेशन निकल कर आ गई, यहाँ तक हम सेटिस्फाइड है, हमने कहा चलो ठीक है, इट्स ओके। देन दूसरी चीज़ हमारे पास क्या हो जाती है, ये जो टेंशन टी है ये इसे घुमाने की कोशिश करेगी, ये जो डिस्क है टेंशन टी यहाँ पर काम कर रही है, इसे घुमा रही है, तो अल्फा से घुमा रही है, हमने लिखा tension T will be equal to I into alpha, है कि नहीं। अब हमसे omega as a function of time T पूछा गया, अल्फा का मतलब क्या हो जाता है, फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन में टाइम टी, यही हम लिख सकते हैं। या फिर चलो अभी इसे थोड़ा सा हॉल्ट पे रखते हैं, पहले आंसर निकाल लेते हैं। आ, ये जो Torque है ये कौन क्रिएट कर रहा है, ये टेंशन क्रिएट कर रही है। अब ये जो टेंशन है ये Torque सेंटर के अबाउट कितना क्रिएट करेगी, टेंशन इनटू आर। तो ये जो Torque है ये कौन क्रिएट कर रही है, टेंशन क्रिएट कर रही है। तो मुझे यहाँ पर टेंशन को निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम ध्यान से देखो इस इक्वेशन में ये भी एक अननोन है, ऊपर से ये एक्सेलरेशन भी अननोन है, अल्फा भी एक अननोन है। तो मैंने कहा यार यहाँ पर तो प्योर रोल हो रहा है, तो यहाँ पर A is equal to R alpha लिख सकता हूँ। तो अल्फा की जगह मैं लिख सकता हूँ A अपॉन में आर।
तो अगर मान लो यहाँ से मैं एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालता हूँ तो वो कितनी आ जाएगी मेरे पास, टी आर स्क्वायर अपॉन में आई। अब ये सिलेंड्रिकल बॉडी हमारे लिए डिस्क है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, half M R square, R square R square cut जाएगा, टू टी बाई एम, ये आंसर आ गया। अभी ख़त्म नहीं हुआ, हमने जो ये इक्वेशन लिखी M A M G minus tension T, M A, A की वैल्यू कितनी है two T by M, M G minus tension T, M से एम काट दो तो three T equal to M G, T की वैल्यू आ जाएगी एम जी बाई थ्री आ गई। अब एक्सेलरेशन की वैल्यू निकाल लो, कितनी आ जाएगी, टू टी बाई एम लिखा था, ओके। अरे एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, कुछ गड़बड़ है। गड़बड़ पता है क्या है, हमने यहाँ पर दोनों की चीज़ों का मास सेम ले लिया, मास सेम नहीं है। इसका मास जो डिस्क है उसका मास कैपिटल एम है, ये कैपिटल एम कर दो, है ना। आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कट जाएगा, two T by capital M आ जाएगा। तो इसका मतलब है हमें कुछ कैलकुलेशंस को वापस करना पड़ेगा। देखो यहाँ पर जो ये लिखा जा रहा है ये बॉक्स के लिए लिखा जा रहा है। अगर मैं एक्सेलरेशन की वैल्यू अब यहाँ पर लगाता हूँ तो वो कुछ ऐसी दिखाई देगी, ठीक। अब यहाँ से वापस मुझे टेंशन की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तो tension will be equal to one plus two M upon में capital M, that will be equal to M G. मैंने क्या गलती करी थी मैं बता देता हूँ। मैंने गलती से ये मास और ये मास सेम कंसिडर आउट कर लिया, काटा काटी कर दी जल्दबाजी में और रायता फैल गया। तो वो रायता नहीं फैलाना हमारे को, हमें ऐसे काम करना है। तो अब मैंने सिलेंडर का मास भी कंसिडर आउट कर लिया, तो टेंशन की वैल्यू मुझे देखने को मिलेगी एम एम जी अपॉन में एम प्लस टू एम। यार सेम ही दे देते यार, कम से कम आंसर तो इजी हो जाता। अब इतना बड़ा ये निकालना पड़ेगा हमारे को, छोड़ो यार सारी बातें, तुम एक्सेलरेशन की बात लिखो। तो एक्सेलरेशन हमारे पास कितना है, two T by capital M, तो two T by capital M, T की वैल्यू मैंने यहाँ से लगा दी है ना। अब तो लगता है आदत सी हो गई है ऐसे गंदे गंदे से क्वेश्चन करने की। तो यार है two M G M plus two M, ये एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई हमारे पास। अब एक्सेलरेशन किसके बराबर है, आर अल्फा, तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, two M into G upon में R M plus two M आ गया। अब ये जो वैल्यू निकल कर आई है इससे मैं क्या कर सकता हूँ, मुझे एक चीज़ और पता है, देखो alpha final omega initial omega upon में टाइम टी, ये तो ज़ीरो है। फाइनल ओमेगा हमारे पास कितना निकला, two M G R M plus M that will be equal to omega final upon में टाइम टी। मैं क्या कर सकता हूँ, इस टाइम टी को यहाँ मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, तो क्या आएगा two M G T R M plus M, that is option number D will be the correct solution for the following problem. खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में क्या रहा है कि ये ब्लॉक नीचे की तरफ आ रहा है और ये कम से कम पाँच मीटर हाइट कवर कर लेता है दो सेकंड के अंदर। ये जो रिम हमारे को दे रखी है इसकी खुद की जो रेडियस है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव मीटर के आसपास है। हमसे ये पूछा गया है कि आप बस इतना बता दो कि इसका Moment of Inertia कितना होगा। मैंने कहा चलो ठीक है, पहले ये निकाल लेते हैं कि इसका एक्सेलरेशन कितना है। ये जो ब्लॉक नीचे आ रहा है इसका एक्सेलरेशन निकाला हमने, S is equal to U T plus half A T square. Initial velocity इसकी ज़ीरो है, डिस्प्लेसमेंट कितनी कवर कर रहा है पाँच metre, half into acceleration into कितने सेकंड में, दो सेकंड में। तो एक्सेलरेशन आ गया हमारे पास ढाई, ये पहली चीज़ आ गई। अब मैंने क्या करा, मैंने कहा यार ये जो एक्सेलरेशन है इसकी टर्म्स में हम कैसे निकाल सकते हैं, तो हमने इक्वेशन लिखी। इक्वेशन कुछ ऐसी बनी कि mass into acceleration equal to M G minus tension T. भाई हमने दो किलो के ब्लॉक का एफ बी डी बनाया, एम जी भी नीचे काम कर रही है, एम भी नीचे काम कर रहा है और टेंशन टी ऊपर की तरफ लग रहा है। और साथ ही साथ इस रिम के बारे में हमने पता करा तो इस रिम का भी एफ बी डी बनाया, तो ये पता चला कि ये टेंशन टी के द्वारा घूम रही है एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा से, जो कि हमारे नॉर्मल एक्सेलरेशन से कुछ ऐसे रिलेट करेगा क्योंकि प्योर रोल चल रहा है। तो अगर हमने ये फॉर्मूला लिखा T into R will be equal to I into alpha which is A by R, तो हमारे पास एक्सेलरेशन की वैल्यू या कह लो टेंशन की वैल्यू हमारे पास निकल कर आ जाएगी आई इंटू ए अपॉन में आर स्क्वायर। हमने क्या करा, इसको यहाँ लिख दिया, तो ये हो गया M A M G minus A I upon में आर स्क्वायर, और इसे सॉल्व करा हमने तो हमारे पास एक्सेलरेशन की वैल्यू आ जाएगी जी अपॉन में वन प्लस आई अपॉन में एम आर स्क्वायर। एम किसके, छोटे वाले ब्लॉक का मास, तो ये आया ten one plus I upon में मास एम कितना है हमारे पास छोटे वाले ब्लॉक का दो किलो, और रेडियस है हमारे पास zero point five which is one by two, तो ये हो जाएगा वन अपॉन में फोर। तो हमने इन दोनों को क्या कर दिया सर, इक्वेट कर दिया। तो टेन अपॉन में one plus four I upon में two will be equal to two point five something like that, है कि नहीं। तो ये आया दस, ये गया चार पर कट गया, तो four will be equal to one plus four I upon में टू, तो ये थ्री इंटू टू अपॉन में कितना हो गया फोर विच इज़ आई, तो तीन दूनी छः बटे चार, दो तीन आई, तो आई की वैल्यू कितनी आ रही है one point five K G metre square. That is option number D will be the correct solution for the following problem. एक इजी प्रॉब्लम थी। ओके, तो यहाँ तक ये नोट डाउन कर लो। A disc like reel with massless thread unrolls, तो कुछ ऐसा हमारे पास सिनेरियो है।
ये एक डिस्क है जो ऐसे मतलब धागे की रील नहीं होती, बस ये समझ लो ये धागे की रील है, तुमने एक हाथ से धागा पकड़ रखा है, वो नीचे अनरोल हो रही है। हमसे पूछा गया कि इसका एक्सेलरेशन कितना होगा नीचे गिरने का। ऊपर क्या लगेगी टेंशन, नीचे क्या लगेगी एम जी। तो मैं लिख सकता हूँ mass into acceleration will be equal to M G minus tension T. और ये जो टेंशन है इसके द्वारा created torque angular acceleration create करेगी, that will be I into alpha, और अल्फा की वैल्यू कितनी होगी ए बाई आर। तो यहाँ पर टेंशन की वैल्यू है आई ए अपॉन में आर स्क्वायर, इसे यहाँ पर मैं रख दूंगा। तो M A will be equal to M G minus I A upon में आर स्क्वायर। और कुछ हो सकता है नहीं, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, जी अपॉन में वन प्लस आई अपॉन में एम आर स्क्वायर। डिस्क है हमारे पास ये, तो वन प्लस आई कितना हो जाता है one by two M R square. तो यहाँ पर मैं कितना लिखूंगा one by two, that is answer will be two by three of G. तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा इस पूरे प्रॉब्लम का। तो बस दो ही इक्वेशन बनानी थी, उन दोनों को इक्वेट कर देना था, आंसर आ जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, we are having a mass m hang with the help of a string wrapped around the pulley of frictionless bearing. The pulley has a mass m, small m. Assuming the pulley to be perfect uniform disc, acceleration of the mass m if the string does not slip. यार ये छोटा सा मास m है, ये पुली है, इसका भी मास m है, रेडियस r है। कह रहा है कि जब ये नीचे गिर रहा होगा तो इसका एक्सेलरेशन कितना होगा, तो हम डायरेक्टली यहाँ पर ये एक्सेलरेशन याद रख सकते हैं, ठीक है। तो जी वन प्लस पुली का Moment of Inertia कितना होगा, और ये जो मास m है ये बॉक्स का मास m है। अगर हम इन सब चीज़ों को यहाँ पर रखते हैं तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा, टू बाई थ्री जी, है ना, हाँ two by three G, that is option number B will be the correct solution for the following problem. Clear. Next, angular velocity of the body is given as follow, torque is given as follow, what is the rotational power, tau dot W. तो टाउ हमारे को दे रखा है आई टू जे थ्री के, और ओमेगा दे रखा है two I three J four K. Dot product निकाला, एक दूनी दो, दो तीन छः, तीन चौक बारह, तो छः और दो आठ आ गया बीस, तो बीस वाट का हमारे पास क्या हो गया, ओवरऑल आंसर हो गया। Next question, the angular momentum of the rotating body is increase by 200%। तो जो नया Angular Momentum होगा वो तीन गुना होगा पुराने Angular Momentum के, क्योंकि नया Angular Momentum आपने 200 गुना परसेंट इंक्रीज कर दिया ना, तो पुराने का 200% आपने इंक्रीज कर दिया, तो जो नया Angular Momentum आएगा वो तीन गुना हो जाएगा। इसी चीज़ का मतलब होता है 200% इंक्रीज कर देना, 200 नहीं हो जाता वो, 200% इंक्रीज में का मतलब होता है एग्जिस्टिंग वैल्यू के अंदर तुमने उसकी 200% वैल्यू ली और ऐड कर दी। तो इसने हमसे पूछा kinetic energy of the rotation will increase by, kinetic energy कितने इंक्रीज कर गई, हमें पता है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है L square by two M. तो जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी हमारी निकल कर आएगी वो nine times of initial kinetic energy हो जाएगी, है कि नहीं, क्योंकि मोमेंटम तीन गुना बढ़ गया तो काइनेटिक एनर्जी नौ गुना हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर Kinetic energy is directly proportional to L square. तो इसका मतलब ये मुझे पता चल रहा है कि अगर मैं यहाँ पर लिखूँ old kinetic energy plus eight times of old kinetic energy, या फिर अगर मैं चेंज ही निकालना चाहता हूँ तो मैं ऐसे लिखूँगा फाइनल माइनस इनिशियल अपॉन में इनिशियल, है कि नहीं। फाइनल हो गई नौ गुना इनिशियल के। तो आपको यहाँ पर पता चल गया होगा कि भाई कम से कम आठ गुना ये जो एनर्जी है वो बढ़ चुकी है, देखने पे भी पता चल रहा है। मैं नौ को कैसे लिख सकता हूँ, वन प्लस एट, तो ये जो एट है यहाँ पर ये क्या बता रहा है, आठ गुना बढ़ गई। आठ गुने का मतलब क्या होता है, आठ सौ परसेंट बढ़ गई। तो डायरेक्टली हम यहाँ पर आठ सौ परसेंट लगा सकते हैं। जिसे बच्चे को ये नहीं आता वो ये वाला यूज़ करे जो पहले वाला आंसर है, नाइन माइनस वन अपॉन में वन इंटू हंड्रेड कर दोगे तो परसेंटेज में आंसर आ जाएगा, है कि नहीं। तो एट हंड्रेड परसेंट आपका आंसर होगा। A ring, a solid sphere and a thin disc of different masses rotate with the same kinetic energy. Equal torque are applied to stop them. Which of which will make the least number of rotation before coming to the rest? तो हमसे पूछा जा रहा है, हमारे पास यहाँ पर एक रिंग दे रखा है, एक सॉलिड स्फीयर दे रखा है और एक क्या दे रखा है, थिन डिस्क दे रखा है। अब अगर हम देखें तो लीस्ट नंबर ऑफ रोटेशन कौन काटेगा ताकि रेस्ट पर आ सके। हाँ, Torque तो हम सेम ही लगा रहे हैं दोनों के अंदर रोकने के लिए। देखो हमने कहा वर्क डन जो हमारी एक्सटर्नल Torque कर रही है वो हो जाएगी टाउ इंटू थीटा, है कि नहीं। वर्क डन हमारे पास हो जाएगा चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, और चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, kinetic energy initial minus kinetic energy final, या कह लो जो भी है, जो भी तुम लिखना चाहो कि फाइनल माइनस इनिशियल, वो मैटर भी नहीं करता। रिटार्डिंग वर्क है हमारे पास तो ऑब्वियसली वर्क डन नेगेटिव ही होगा। तो अगर तुम इनिशियल माइनस फाइनल लिखोगे जिसमें तुम्हारा फाइनल का आंसर जीरो आ जाएगा, तुम लिखोगे minus kinetic energy equal to work done, और ये जो वर्क डन है ये नेगेटिव होगा क्योंकि Torque अपोजिट काम कर रही है। तो ये जो टाउ डॉट हम थीटा लिख रहे हैं it will become tau theta minus one. Doesn't even matter क्योंकि उसने सिर्फ हमसे ये पूछा कि कितनी रोटेशंस यहाँ पर कट जाएंगी। तो अगर हम यहाँ पर देखें ये नंबर ऑफ रोटेशन आ रहा है काइनेटिक एनर्जी अपॉन में Torque, और म-, बड़ी बड़ी अजीब बात ये है कि तीनों के पास सेम काइनेटिक एनर्जी है। हम ये भी नहीं लिख सकते कि kinetic energy will be equal to half I omega square और आई सबका वेरी कर रहा है, क्योंकि तीनों के पास काइनेटिक एनर्जी सेम है। तो ये तो ये हो गया, और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी ही है हमारे पास जिसे हम रोक रहे हैं, वो घूम रही है चीज़ को हम रोक रहे हैं, और Torque भी सब पर सेम लग रही है। तो यहाँ पर तो यार ये पता चल रहा है कि कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, चाहे डिस्क हो, रिंग हो, सॉलिड स्फीयर हो, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, सबके सब सेम नंबर ऑफ रोटेशन बनाएंगे और उसके बाद रेस्ट पर आ जाएंगे। तो आंसर क्या होना चाहिए, all of them will make the same number of rotation, है ना, that is option number D.
Flywheel of moment of inertia इतना rotated steadily 120 radian per second by 50 watt electric motor. The kinetic energy of the flywheel will be equal to, तो kinetic energy of the flywheel हमारे पास कितनी हो जाएगी, half I omega square, half I into omega square. इसने बोला कि हम यहाँ पर ड्राइव कर रहे हैं किससे, 50 वॉट की एनर्जी से, और इतना हमें घूमने को मिल रहा है, इतने से ये घूम पा रही है 120 रेडियन पर सेकेंड। तो इसे टू पाई से मल्टीप्लाई कर दो, नहीं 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 टू पाई से मल्टीप्लाई करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये इसका ये तो यूनिट्स ही है हमारे पास रेडियन पर सेकेंड। तो ये कितना हो जाएगा, डायरेक्टली इतना लिख सकते हैं हम। तो ये कितना बैठेगा हमारे पास, 0.16, ये 100 नीचे आ जाएगा, सोलह बटे सौ, एक सौ चवालीस, सौ, ठीक है। ये कितना आ जाएगा हमारे पास, छः चौक चौबीस, मतलब लास्ट में चार आना चाहिए। ये हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, ring of mass 0.5 m radius, sorry ring of radius 0.5 m, mass 10 kg, rotating about its diameter with an angular velocity of 20 radian per second, find the kinetic energy. तो kinetic energy again half I omega square, लेकिन मेन बात यह है कि डिस्क, ये सॉरी ये जो रिंग है ये अपने डायमीटर के अबाउट रोटेट कर रही है, तो डायमीटर के about half M R square होता है moment of inertia, and then omega square. सारी वैल्यूज़ यहाँ पर लगा दूंगा। रेडियस की वैल्यू कितनी है, वन बाई टू, तो वन बाई टू का whole square one by four, omega की वैल्यू बीस रेडियन पर सेकेंड, तो चार सौ रेडियन पर सेकेंड दे रखा है तो उतना ही रहेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सौ, और ये कितना हो गया दो पंजे दस, ये कितना हो गया दो पंजे दस, ढाई सौ joule. Option number D will be the correct solution for the following problem. Next हमसे क्या क्वेश्चन क्या रहा है, question is saying that an automobile engine develop 100 kilowatt of the power when rotating at a speed of 100 revolution per minute. Revolution per minute दे रखा है, मतलब ये हमारे को, तुम ये समझ लो वो क्या कहते हैं उसे, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हमारे को दे रखी है, ठीक है। What torque does it deliver, ये Torque कितनी डिलीवर कर रहा है हमारे को। तो हमने बोला यार चलो ठीक है, आ, सब कुछ दे ही रखा है, पावर दे रखी है, हम डायरेक्टली यहाँ पर लिख लेंगे टाउ डॉट ओमेगा। पावर है सौ किलोवाट, ठीक है, और Torque हमारे को कितनी दे रखी है, Torque की तो निकालनी है, Torque निकाल लेंगे, और ओमेगा है हमारे पास two pi into eighteen hundred revolution per second.
अब क्योंकि ये ड्राइव कर रहा है तो इन दोनों के बीच का एंगल जीरो डिग्री रहने वाला है, तो वन लिख दूंगा। पकड़कर घुमा रहा है ना, तो ये तो एडिंग Torque है, सेम डायरेक्शन में घुमाता रहेगा। अब अगर मान लो हम यहाँ पर से आंसर निकालने की कोशिश करते हैं, छः तिया अट्ठारह, तीस आ जाएगा, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट जाएगा, ये जगह ten into one thousand upon में तीन दूनी छः pi, and that is the value of torque. ठीक है, हम्म, इसे सॉल्व भी करना पड़ेगा सर हमारे को, सिर्फ इतना सा काम नहीं चलेगा। टेन की पावर थ्री इंटू टेन, टेन की पावर फोर अपॉन में सिक्स पाई, तो ये हो जाएगा three point one four, twenty two by seven नहीं लेने वाला, तो तीन छिंग अट्ठारह, बीस के आसपास, तीन छिंग अट्ठारह, ठीक है, तीन छिंग अट्ठारह, बीस के आसपास, दो गया तो पाँच का फैक्टर, अगर पाँच का कोई फैक्टर आ रहा है यहाँ पर तो ये हमारा ऑप्शन करेक्ट होगा सर, लगभग लगभग। ठीक है, यही कर सकते हैं इतनी जल्दी कैलकुलेशंस के अंदर तो। तो 531 newton metre will be the correct solution for the following problem. Now this question says a wheel is rotating with an angular speed of 20 radian per second. It is stopped to rest by applying a constant torque or four constant torque for 4 seconds. If the moment of inertia of the wheel about the axis is 0.2, then the work done by the torque in the 2 second of interval will be equal to. तो वर्क डन पूछा गया और वो भी दो सेकंड के इंटरवल के अंदर हमसे वर्क डन पूछा गया और वो भी इस Torque के द्वारा। तो अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें, इनिशियल एंगुलर स्पीड हमारे को दे रखी है 20 radian per second, stopped to rest by applying an torque for 4 second, moment of inertia 0.20, final omega 0। तो वर्क डन अगर हम लिखें तो लिख सकते हैं चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, और क्या है कि नहीं, यही तो लिखेंगे, इसके अलावा और क्या लिख सकते हैं, कुछ नहीं। हाँ, इसने मगर पूछा है work done in just 2 seconds और 4 सेकेंड के लिए पूछ रहा है। देखो करते हैं, इसने हमें 4 सेकंड का तो दे रखा है सारा डेटा, लेकिन ये पूछ रहा है 2 सेकंड के अंदर जो वर्क है वो कितना हुआ वो बताओ। तो यार फार्मूला तो हम ये लगा सकते हैं change in kinetic energy that is one by two I omega at time t equal to 2 second का whole square minus omega at time t equal to 0 का होल स्क्वायर, ये तो लगाया जा सकता है, लेकिन इसमें मुझे ये निकालना पड़ेगा। अब मैं ये कैसे निकालूंगा, ये मैं निकालूंगा अल्फा से। अल्फा कौन क्रिएट करता है, Torque. कितना हो जाएगा, omega final minus omega initial upon में टोटल टाइम टी। यहाँ पर इसने बोला है कि जो हमारे पास Torque लग रही है वो कांस्टेंट है, तो अल्फा भी हम यही वाला फॉर्मूला लगाएंगे। ठीक, अब मैंने फाइनल ओमेगा लिया ज़ीरो। अब तुम कहोगे क्यों सर ज़ीरो क्यों ले रहे हो? यार देखो सुनो मेरी बात, हम इस टाइम फ्रेम से अल्फा की वैल्यू निकाल लेंगे और इस टाइम फ्रेम के अंदर ओमेगा टी की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। तो इनिशियल ओमेगा कितना है 20 रेडियन पर सेकंड और टाइम पीरियड हमारे पास कितना है 4, तो माइनस पाँच की वैल्यू आ गई। तो अब अगर अल्फा की वैल्यू हमारे पास माइनस पाँच है, है ना, और हमें omega final at time t equal to two निकालना है और ओमेगा इनिशियल हमारे पास कितना है 20 है और टाइम है हमारे पास 2 सेकंड का, तो omega t at two, omega final at time t equal to two कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। तो ये आ गया हमारे पास 10 का होल स्क्वायर, ये आ गया हमारे पास 20 का होल स्क्वायर। तो वर्क डन तो नेगेटिव ही होगा क्योंकि रिटार्डिंग Torque है हमारे पास, तो one by two into zero point two, दिख नहीं रहा होगा ये, मैं एक काम करता हूँ एक नया पेज ले लेता हूँ। तो one point two into zero point two into कितना है, सौ माइनस चार सौ, तो one by two into zero point two into कितना हो जाएगा तीन सौ, और एक नेगेटिव लगा दो, क्या ही फर्क पड़ रहा है, दो से दो काट दो तो माइनस का तीस, तो हमारे पास ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा फॉर द फॉलोइंग प्रॉब्लम। ये आसान एक क्वेश्चन रहा, लेकिन कैलकुलेशन इसकी बहुत ज़्यादा रही, तो ये हमारा ऑप्शन होगा जो करेक्ट सोल्यूशन होगा। Let us start with the exam drill part. First question says a thin wire of length L and mass m is bent into the form of a semicircle. Moment of inertia about the axis joining the free end will be. तो हमसे पूछा क्या moment of inertia about this particular end निकालना है। अगर आपने एक रॉड ली जिसकी लेंथ L है और मास m है और उसे बेंड कर दिया एक सेमी सर्कल में। देखो सबसे पहली चीज़ क्या हो गई, ये जो सेमी सर्कल है इसकी रेडियस हम निकालेंगे, तो सेमी सर्कल का पैरामीटर रॉड की लेंथ के बराबर होगा, दैट इज रेडियस आ जाएगी एल बाई पाई। फिर हमारे को पता है कि moment of inertia about this particular axis इस सेमी सर्कल का कितना होता है, M R square by two. तो हमने यहाँ पर लगाया एम अपॉन में टू, एल अपॉन में पाई का होल स्क्वायर, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, none of the above will be the correct answer for the following problem. The next question says a T-shaped object with dimension shown in the following figure is lying on a smooth floor. A force F is applied at the point P parallel to AB such that the object has only the translational motion about without any rotation. Find the point P from the C. तो पॉइंट P की लोकेशन निकालनी है, लेकिन कंडीशन हमारे पास ये गिवन है कि सर ट्रांसलेशन है लेकिन रोटेशन नहीं। इसका मतलब है ये जो पॉइंट P है ये Center of Mass है। लेट अस कंसिडर कि ये हमारे पास पॉइंट जीरो जीरो हो जाता है, कहने का मतलब है ये हमारा ओरिजिन हो जाता है, ये हमारा एक्स डिस्टेंस हो गया और ये हमारा टोटली क्या हो गया, वाई डिस्टेंस हो गया। तो एक्स डिस्टेंस में तो मेरे को कोई लेना देना है नहीं, मैं वाई डिस्टेंस में Center of Mass निकालने की कोशिश करता हूँ। जो ऊपर वाली हमारे पास ये रॉड दे रखी है, अगर इसका Center of Mass देखा जाए तो इसका Center of Mass तो ओरिजिन पर ही पड़ेगा। तो हमने कहा ऊपर वाली रॉड का Center of Mass पड़ रहा है ओरिजिन पर, मतलब जीरो जीरो पर, ठीक है। जो नीचे वाली रॉड है उसका Center of Mass कहीं बीच में पड़ेगा, हमें नहीं पता वो बीच में कहाँ पड़ रहा है, लेट से हमने यहाँ मान लिया। तो वाई डायरेक्शन में वो एल डिस्टेंस की दूरी पर है और एक्स डायरेक्शन में वो जीरो की दूरी पर है। तो हमने निकाला Y Center of Mass that will be equal to M one X one. दोनों का जो मास है वो एक बार हम देख लेते हैं। इसने क्या बोला हुआ है हमारे को कि भाई T shape object dimension is as shown in the following figure, force F is there, point P is also there, find the location of this particular point P. देखिए यहाँ पर मास की कोई बात नहीं करी गई है, हम ये मानकर चलते हैं कि भाई हमारा जो मास है वो लेंथ के प्रोपोर्शनल है, या कह लो मास पर यूनिट लेंथ हमारा क्या है, कांस्टेंट। तो ऊपर की जो रॉड है उसका लेंथ एल है तो उसका मास एम हो जाएगा, नीचे वाली रॉड की जिसकी लेंथ टू एल है उसका मास टू एम हो जाएगा। तो m into zero for the first rod multiplied by two m into the distance L. अब इसका जो डिस्टेंस एल है ये नीचे की तरफ है, तो चाहो तो तुम माइनस एल भी लिख सकते हो, वो तुम्हारे अपने ऊपर है, उससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ेगा। एम प्लस टू एम हमारे पास कितना हो जाएगा, थ्री एम, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा two by three into L और नेगेटिव का। तो हमें ये पता चल गया कि जो Center of Mass की दूरी हमारे पास निकल कर आ रही है वो निकल कर आ रही है minus two by three L, और तुम्हारे को पता है कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है हमारे पास, टू एल के बराबर है। तो two L minus two L by three, क्योंकि मुझे सिर्फ ये ज्योमेट्रिक दूरी निकालनी है, तो वो कितनी हो जाएगी, इस टोटल में से इसे माइनस कर दो, तो two L minus two L by three. अच्छा ये माइनस का मतलब यहाँ पर जो मैं लगा रहा था या यहाँ पर मैं लगा रहा था, बस कोऑर्डिनेट स्पेसिफाई करने के लिए लगा रहा था, ठीक है। बाकी अभी हम डिस्टेंस निकाल रहे हैं तो हमें कोऑर्डिनेट से मतलब नहीं होगा, हम सिर्फ रिस्पेक्टिव लेंथ को क्या कर देंगे यहाँ पर माइनस कर देंगे। <clears throat> तो ये कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः और फोर एल, तो फोर एल बाई थ्री हमारे पास आंसर निकल कर आ जाएगा। दैट इज हम यहाँ पर कह सकते हैं कि हमारा आंसर क्या आ रहा है, option number A will be the correct solution for the following problem, that is four L by three. Okay, next, if external force acting on a system have zero resultant, मतलब नेट फोर्स जीरो है, तो Center of Mass क्या करेगा, एक्सेलरेट करेगा ही नहीं, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर सकता है। ये तो खैर सी ओ एम का भी नहीं, ये तो न्यूटन ने ही बोला था कि भैया अगर किसी बॉडी पर नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो उसका एक्सेलरेशन जीरो होगा। कहने का मतलब है वो अगर कांस्टेंट वेलोसिटी मोशन से मूव कर रही थी तो उससे से मूव करती रहेगी, अगर वो रेस्ट पर थी तो रेस्ट पर रहेगी। तो may move but not accelerate, ये एक परफेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे लिए, इसलिए क्योंकि शायद वो कांस्टेंट वेलोसिटी मोशन से मूव कर रही हो। मे का मतलब है कर रही हो, कर रही है या नहीं वो हमारा कोई क्वेश्चन बनता ही नहीं, शायद वो कर रही हो।
ठीक है, तो एक्सेलरेट तो नहीं करेगी, बाकी सारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे। Two bodies are projected from the roof of the same speed in different direction. The air resistance are not taken into the account. Then which of the following option is correct? पहला ऑप्शन क्या रहा है, they reach the ground with the same magnitude of the momenta if the bodies have same masses. देखो तुम किसी भी डायरेक्शन में फेंक दो कोई फर्क नहीं पड़ता है ना। जब वो बॉडी नीचे आएगी तो उसकी जो स्पीड होगी वो सेम होगी। क्यों स्पीड सेम होगी? अगर हम एनर्जी कंजर्व करते हैं, मान लो ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट बी हो गया, तो half M V square will be the kinetic energy at the point A, M G H will be the potential energy at the point A, और जब आप बी पॉइंट पर आ जाएंगे तो वो टोटल टोटल एनर्जी किसमें ट्रांसलेट हो जाएगी, काइनेटिक फॉर्म में। अगर मैं मास को यहाँ पर से हटा देता हूँ तो फाइनल वेलोसिटी का फॉर्मूला हमारे पास आ रहा है V square plus two G H. तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई जैसे ही आप नीचे आओगे, ऑब्जेक्ट कोई भी हो, मास कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, दोनों की स्पीड सेम रहने वाली है। तो हम ये बोलेंगे कि they will reach the ground with same magnitude of momenta. अब मोमेंटा जो होता है वो मास इनटू वेलोसिटी होता है और उसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, mass into speed. Momenta mass पे भी डिपेंड करता है, स्पीड पे भी, दोनों का स्पीड सेम हो गया तो मास सेम होना जरूरी है। तो पहला ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा क्योंकि कह रहा है कि दोनों के दोनों सेम मैग्नीट्यूड ऑफ मोमेंटा से नीचे आकर टकराएंगे अगर, अगर उनका मास सेम है। रही बात काइनेटिक एनर्जी की, काइनेटिक एनर्जी मास पर डिपेंड करने वाला एक एक्सपेक्ट हो जाता है, भले ही दोनों की स्पीड सेम है तो दोनों का मास भी सेम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर लिखा नहीं है कि दोनों के पास सेम मास है तो ये गलत हो जाएगा। They reach the ground at, they reach the ground with same speed, हाँ ये बात सही हो जाएगी। तो इसका मतलब है हम क्या लिखेंगे, option number D will be the correct solution, की ऑप्शन ए और ऑप्शन सी हमारा क्या हो जाता है, दोनों ही करेक्ट हो जाते हैं। Particle of mass m5 unit is moving with a uniform speed v is equal to under uh, 3 under root 2 x o y plane along a straight line. तो एक x y z plane हम यहाँ पर बना लेते हैं, x o y, और हमने यहाँ पर एक लाइन बनाई y equal to x plus four. तो y equal to x plus four की अगर हम लाइन देखें तो कैसे बनाएंगे, ये x ये y, भाई x की वैल्यू ज़ीरो, y की वैल्यू फोर, y की वैल्यू ज़ीरो, x की वैल्यू माइनस फोर। तो माइनस फोर एंड फोर, अगर मान लो हम इसको जोड़ दें तो हम इस लाइन की बात कर रहे हैं, ठीक है सर, ये ये वाली लाइन की हम बात कर रहे हैं। तो हमारा जो पार्टिकल है वो इस लाइन पर मूव कर रहा है, उसकी स्पीड दे रखी है थ्री रूट टू, ये लो सर थ्री रूट टू। मुझे ओरिजिन के अबाउट आंसर निकालना है तो यहाँ पर से मैं एक 90 डिग्री का एंगल खींच दूंगा, ये हमारे पास फोर के बराबर है। अब देखो एंगल मुझे बनाना है तो ये कितने डिग्री का एंगल हो जाएगा, 45, क्योंकि फोर बाय फोर का ट्राइंगल बन रहा है तो ये 45, ये 45, तो ये 45। अब हमारे को पता है ये डिस्टेंस निकालना है तो ये हाइपोटेन्यूज 4 हो जाता है, let us say it is x, और ये 45 हो गया। तो हम लिखेंगे क्या, एक्स अपॉन में 4 साइन ऑफ 45 डिग्री विच इज 1 बाई रूट टू, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू रूट टू। तो ये आ गई हमारे पास टू रूट टू। भाई ये तो निकाल सकते हो ना, ये परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर 40 मतलब एंगल के सामने पड़ने वाली लेंथ परपेंडिकुलर होती है, तो साइन 45 कितना हो जाएगा एक्स अपॉन में हाइपोटेन्यूज। सबको पता है ना ये हाइपोटेन्यूज क्यों है, क्योंकि 90 डिग्री के सामने वाला ये एंगल है, तो इसलिए हाइपोटेन्यूज कहलाएगा। हम ये वाली वैल्यूज लगा देंगे, हमारे पास आंसर एक्स की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। अब जब हमारे पास ये आंसर निकल कर आ गया तो मोमेंटम, Angular Momentum की वैल्यू होती है M V R perpendicular. Mass हमारे पास कितना है 5, वेलोसिटी तीन रूट टू और आर परपेंडिकुलर है टू रूट टू, तो ये हो जाएगा दो दूनी चार तिया बारह, बारह पंजे साठ, तो आंसर नंबर बी हो जाएगा हमारा correct solution, that is 60 unit will be the correct solution for the following problem. Next, a ball moving with a certain velocity hits another identical ball at rest. If the plane is frictionless and collision is elastic, angle between the direction, uh, in which the ball move after the collision will be. देखो ये तो सिंपल केस हो गया डाइवर्जेंस एंगल का, है ना। तो इसने हमसे ये पूछा है कि the angle between the direction in which the ball move directly after the collision will be equal to the 90 degree. क्योंकि अगर हम इस केस को ध्यान से देखें, जिस केस में एक बॉल मूव कर रही थी, एक बॉल मूव नहीं कर रही थी, तो दूसरी बॉल उससे आकर टकराने वाली थी, तो जो फाइनल जो दूसरी बॉल होगी वो किस एंगल पर जाएगी, वो अपनी जो एग्जिस्टिंग लाइन थी जिस पर वो मूव कर रही थी उससे 90 डिग्री के एंगल पर वो क्या हो जाएगी, डाइवर्ज आउट कर जाएगी। इसे हम डाइवर्जेंस एंगल भी कहते हैं। तो हम डायरेक्टली क्या लिख देंगे, इसका आंसर 90 डिग्री लिख देंगे। Next, a constant torque of 1000 Newton meter turn a wheel of moment of inertia itna about an axis through its center. The velocity after the 3 second will be equal to. तो हम यहाँ पर डायरेक्टली फॉर्मूला लगा देंगे omega is equal to omega naught alpha t. क्या क्या हमारे पास गिवन है, देखो हमारे पास गिवन है कि एक Torque है जो कि है 1000 न्यूटन मीटर, वो एक व्हील को टर्न आउट कर रही है जिसका Moment of Inertia 200 केजी मीटर स्क्वायर है, और समय हमारे को दे रखा है 3 सेकंड बाद ये जो व्हील होगा ये कुछ ना कुछ वेलोसिटी एक्वायर कर लेगा। तो बताइए ये वेलोसिटी कितनी होगी। हमने कहा चलो बता देते हैं भैया, इनिशियल ओमेगा तो हमारे पास कितना हो गया 0, अल्फा की वैल्यू निकालनी है। Torque का फॉर्मूला क्या हो जाता है आई इंटू अल्फा, तो अल्फा की वैल्यू क्या हो जाएगी टाउ अपॉन में आई। टाउ की वैल्यू कितनी दे रखी है 1000, आई की वैल्यू कितनी दे रखी है 200, आंसर कितना आ जाएगा 5। तो ये आ गया 5 इंटू टाइम हमारे को कितना दे रखा है 3 सेकंड का दे रखा है, तो ओमेगा फाइनल हमारे पास कितना आ जाएगा पाँच दिया पंद्रह radian per second, that is option number D will be the correct solution for the following problem. बस सिंपल सी ये बात थी। Next, a small object of uniform density rolls up a curved surface with an initial velocity v. It reaches up the maximum height of 3v square by 4g. With respect to the initial position the object is. देखो पहली बात है ये ऑब्जेक्ट रोल कर रहा है, तो अगर ये रोल कर रहा है तो इसके पास दोनों चीज़ें होंगी, घूमने वाली वेलोसिटी भी होगी, ट्रांसलेटरी वेलोसिटी भी होगी। तो यहाँ पर ही इसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी half M V square plus half I omega square.
Let I will be equal to C M R square itself. तो हम यहाँ पर लिखेंगे half M V square plus half C M R square, और हमसे यहाँ पर ओमेगा नहीं दिया गया। प्योर रोल की कंडीशन क्या होती है, v is equal to R omega, that is हम ये लिख सकते हैं कि ओमेगा की वैल्यू क्या हो जाएगी, v अपॉन में आर। तो ये हो गया हमारे पास half M V square plus half C M R square multiply omega square, और ओमेगा कितना है हमारे पास, v square R square. Clear. तो यहाँ पर से जो कैंसिल आउट हो सकता है वो है आर, वो हम कैंसिल आउट कर देंगे। तो हमारे पास आंसर कितना निकलेगा कि kinetic energy at this particular point will be equal to half M V square plus half C M V square. अब तुम क्या हो गया कि यार सर एक बात समझ नहीं आ रही कि आप ये काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर क्यों लिख रहे हो, काइनेटिक एनर्जी की लिखने की क्या जरूरत पड़ गई। क्वेश्चन को पढ़ते ही मुझे पता चल गया, उसने ये बोला कि ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए, ring, hollow sphere, solid sphere, ये क्या होना चाहिए। दूसरी बात इसने ये बोल दिया ये बॉल यहाँ पर चल रही है, ये एटमैक्स यहाँ तक पहुँच सकती है, यहाँ तक पहुँचने के बाद ये पूर्ण रूप से क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, वो थम जाएगी, है ना। लेकिन ये कितनी हाइट गेन कर लेगी, ये हाइट गेन कर लेगी three V square by four G. तो हमें ये बताना है कि भाई इस केस के अंदर ये बॉडी का नेचर कौन सा है, कौन सी ये बॉडी है। तो हमने कहा यार क्या लगाएँ, क्या लगाएँ, Angular Momentum कंजर्वेशन लगा नहीं सकते, Moment of Inertia लगा नहीं सकते, ठीक है, Torque का फॉर्मूला लगा नहीं सकते। ले लेकर हम दो ही चीज़ों पर आ जाते हैं, पहला आ जाता है प्योर रोल और दूसरा आ जाता है हमारे पास आ, क्या नाम है, काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी या कह लो वर्क पावर एनर्जी वाला चैप्टर। तो मैंने कहा यार अब प्योर रोलिंग में हम करेंगे ही क्या, अगर ये मान लो रोल भी कर रही है, जैसा इसमें बोला गया कि it is rolling up, it is rolling up, अगर ये रोल भी कर रही है तो v equal to R omega से ज़्यादा तो मैं कुछ लगा नहीं सकता। और दूसरी बात है यार ये कर्वी पाथ मुझे दे रखा है, है ना, अब यहाँ पर मैं इक्वेशन भी नहीं लगा सकता, मैं वेज के लिए लगा सकता हूँ, कर्वी पाथ के लिए मैं क्या ही लगाऊंगा। वो वाली डेरिवेशन मैंने खारिज कर दी अपने दिमाग से। अब दिमाग में सिर्फ एक ही टॉपिक रह गया, वर्क पावर एनर्जी। तो यार वर्क पावर एनर्जी लगाएंगे, हमारे को यहाँ की एनर्जी गिवन है, हम यहाँ की भी एनर्जी निकाल सकते हैं। जब आप बिल्कुल ऊपर पहुंच जाएंगे तो आप थम जाएंगे, जब आप थम गए तो आपके पास पोटेंशियल एनर्जी कितनी आ गई, एम जी एच, लेकिन टोटल काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, जीरो। यहाँ पर टोटल काइनेटिक एनर्जी एग्जिस्ट कर दी है, which is the translational and rotational part, लेकिन यहाँ पर वो सारी की सारी एनर्जी कितनी हो गई, जीरो हो गई, बस और सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी रह जाएगी। एम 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 से हम यहाँ पर कैंसिल आउट कर देंगे, one by two V square plus one by two C V square will be equal to G into H which is three V square upon में फोर जी। कुछ कैंसिल वैंसिल यहाँ पर करके देख लेते हैं, जी से G, V square V square V square cancel out हो जाएगा और टू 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 भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वन प्लस सी की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई टू, सी की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू। और हमें पता है I equal to C M R square के अंदर सी की वैल्यू वन बाई टू सिर्फ और सिर्फ कहाँ पर आती है, सिर्फ और सिर्फ आती है डिस्क पर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, disc will be the complete solution for the following problem. Next, cylinder of 500 gram and radius 10 centimetre has moment of inertia. तो यार सिलेंडर का Moment of Inertia कितना होता है, हाफ एम आर स्क्वायर, तो half into mass M into radius, radius कितनी है 10 सेंटीमीटर, दस बटे सौ का होल स्क्वायर। अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आंसर कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव टेन की power minus three, that is option number हमारे पास कौन सा आ जाएगा, एक मिनट रुकना, ओह सॉरी मैंने उल्टा ऑप्शन लगा दिया, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा हमारे पास टू पॉइंट फाइव टेन की power minus three, that is the moment of inertia of this disc about the centre और the axis about which it is rotating. ये भी हमारे पास खत्म हो गया। Two object of mass 200 gram and 500 gram possesses the velocity 10 i cap 3, uh, j cap 3 i cap plus 5 j cap respectively. तो 200 ग्राम मास की वेलोसिटी है 10 आई कैप, 500 ग्राम मास की वेलोसिटी है 3 i cap 5 j cap. Velocity of their centre of mass, तो Center of Mass की वेलोसिटी क्या होगी, M one V one, M two V two, M one plus M two, ठीक, यही सेम होता है। एम वन की वैल्यू कितनी है 200 ग्राम, मतलब पॉइंट टू के जी, वेलोसिटी कितनी है टेन आई कैप। ऐसी एम टू की वेलोसिटी मास कितना है पॉइंट फाइव के जी और वेलोसिटी है three i cap plus five j cap, upon में टोटल मास हो जाएगा पॉइंट सेवन। तो अगर हम इसे पर्टिकुलरली देखते हैं तो ये कितना आ जाएगा टू अपॉन में point seven, that is twenty by seven i cap है ना, twenty by seven i cap. और कुछ हो सकता है, इसने आंसर किसमें निकाला है, मीटर पर सेकंड में निकाल रखा है ना, हाँ तो मीटर पर सेकंड में ही हम यहाँ पर निकालेंगे। टेन आई कैप, अच्छा थ्री भी तो यहाँ पर बच रहा है, ओहो पूरा ही सॉल्व करना पड़ेगा, चलो जाने दो। अब इसे हम लिख सकते हैं टू आई कैप प्लस पाँच तिया पंद्रह, one point five j cap, oh sorry one point five i cap plus two point five j cap upon में पॉइंट सेवन, तो ये कितना हो जाएगा three point five i cap plus two point five j cap upon में पॉइंट सेवन, तो ये हो जाएगा सात पंजे पैंतीस आई कैप प्लस पच्चीस बटे सात जे कैप। तो ये हमारे पास option number C correct solution देखने को मिल रहा है। थोड़ा कैलकुलेशन पर ध्यान दे लेना, मैंने तो बस फटाफट जितना जल्दी हो सका मैंने कर दिया। Next, a thin uniform rod of length L and mass m swinging freely about the horizontal axis passing through its one of the end. Maximum angular speed is omega. Find thus find if its center of mass rises to a maximum height of. तो कह रहा है कि एक रॉड है, ऐसे है और ऐसे घूम रही है, तो जो ये हमारा Center of Mass है ये मैक्सिमम किस हाइट तक रेज कर सकता है, बस ये हमसे सवाल पूछा गया। हमने कहा चलो ठीक है यार पता लगाते हैं अब ये कितने हाइट तक ये Center of Mass रेज कर जाएगा। तो अगर हम देखें ये Center of Mass होगा हमारा, ठीक है। A thin uniform rod of length L mass m swinging freely about the horizontal axis passing through its end. Its maximum angular speed is omega. Its center of mass rises to a maximum height of. Center of mass maximum height कहाँ तक रेज कर जाएगा, एक अच्छा क्वेश्चन है। तो देखो मैं ये भी नहीं मान सकता कि इस ओमेगा होने से ये पूरा का पूरा ही सर्कल काट ले, है ना। लेट से, लेट से ये यहाँ आकर रुक जाएगा कहीं, यहाँ तक आया और रुक गया, तो Center of Mass यहाँ से लेकर यहाँ तक चला। This is the maximum height of Center of Mass can attain. तो भाई ये पॉइंट ए हो गया, ये पॉइंट बी हो गया। पॉइंट ए पर हमारे पास जो हमारी रॉड है उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी हो गई, half I omega square. Potential energy कितनी हो गई, जीरो। लेकिन जैसे ही आप इस पर्टिकुलर हाइट पर पहुंच गए, काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई और पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो गई, एम जी एच हो गई। तो अगर हम ध्यान से देखें, अगर मैंने सारी कैलकुलेशन यहाँ पर ठीक करी है तो आंसर हमारे पास कितना निकल कर आ जाएगा, हाइट की वैल्यू निकल कर आ जाएगी तीन दूनी छः, मास एम से एम गए, एल से एल तो बच रहा है यहाँ पर, एल स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बच रहा है, L square omega square six और जी। ऐसा कोई ऑप्शन है? आ, नहीं, ये भी नहीं है। हाँ ये रहा, थैंक गॉड। तो हमारे पास ऑप्शन निकल कर कौन सा आ रहा है, option number D, that is L square omega square upon में six G, that will be the complete solution for the following problem. Okay, बस यही लगाना था इसमें और कुछ नहीं। Energy conservation. Two particle of mass m1 and m2 in the projectile motion have the velocity v1 v2 respectively at time t0. Collide at time t equal to t naught, their velocity become v1 v2 at time 2t, still moving in air. The value of इतना, देखो तुमने लिखा delta p by delta t is equal to force F, clear. अब तुम्हारे को चेंज इन मोमेंटम के बारे में ये पूछ रहा है, तो चेंज इन मोमेंटम कितना हो जाएगा, force into change in time. Total time तुमने यहाँ पर कितना ले रखा है, तो तुमने कहा सर टू टी ले रखा है। और ये जो एक्सटर्नल फोर्स यहाँ पर एक्ट कर रही है इन दोनों पार्टिकल के लिए, कितना फोर्स एक्ट कर रही होगी, एम जी फोर्स एक्ट कर रही होगी। तो दोनों पार्टिकल है हमारे पास, तो पहले वाले पर कितनी फोर्स एक्ट करेगी, एम वन जी, और दूसरे वाले पर एम टू जी। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, M one G plus M two G into two T naught, that is this will be the answer. Okay, बहुत ही सिंपल सवाल था भाई ये, इसमें ज़्यादा सोचना नहीं था, तुम बहुत ज़्यादा सोच रहे हो इस वक्त। दो मासेस दे रखे हैं एम वन एम टू, उनकी रिस्पेक्टिव वेलोसिटी दे दी, वो टकराते हैं एक दूसरे से इस पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पर, उनकी वेलोसिटियाँ इतनी हो जाती है, टाइम होता है टू टी नॉट. अगर वो फिर हवा में ही मूव कर रहे हैं तो हमसे चेंज इन मोमेंटम की वैल्यू पूछी गई है। तो भैया चेंज इन मोमेंटम क्या होता है, फोर्स इनटू टाइम इटसेल्फ। अरे फोर्स कौन सी काम कर रही है, क्योंकि वो हवा में है तो ग्रेविटी की तो फोर्स काम कर रही होगी, ऐसा थोड़ा ना एवं ही चीज़ें मूव करी जा रही हैं हमारे पास। तो आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, two M one M two G T naught. ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते। ये वाला क्वेश्चन क्या रहा है, in the case of explosion of a bomb, जब बॉम्ब फटता है तो क्या होता है, मोमेंटम कंजर्व होता है लेकिन काइनेटिक एनर्जी जनरेट हो जाती है फॉर ऑब्वियस रीजन। तो क्या चीज़ चेंज हो रही है, kinetic energy, mechanical energy, chemical energy या फिर एनर्जी।
देखो काइनेटिक एनर्जी चेंज हो रही है तुम्हारे पास यहाँ पर, क्योंकि पहले तो वो बेचारा रेस्ट पर था, काइनेटिक एनर्जी कितनी थी, जीरो, अब फट गया तो एकदम से मोशन में आ गया, दोनों के पास स्पीड है, दोनों फ्रेगमेंट के पास, तो काइंड ऑफ लाइक क्या होगा हमारे पास जो पहला फ्रेगमेंट है और जो दूसरा फ्रेगमेंट है वो कुछ काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेगा। तो यहाँ पर चेंज क्या हो रही है, यहाँ पर हमारी काइनेटिक एनर्जी चेंज कर रही है। Clear. There are two identical ball of same material, one being solid and another being hollow. How will you distinguish in between them without weighting? तो दो आइडेंटिकल बॉल है हमारे पास, मतलब एक सॉलिड स्फीयर है, एक हमारे पास हॉलो स्फीयर है। तो तुम्हें कैसे पता चलेगा एक सॉलिड है और एक हॉलो है? भाई देखो, अपन लोग तो जब से रटते रटाते आ रहे हैं, पढ़ते पढ़ाते आ रहे हैं कि भैया Moment of Inertia दोनों का अलग अलग होता है। एक हो जाता है two by five M R square, एक हो जाता है two by three M R square. तो Moment of Inertia निकाल लिया। दूसरी चीज़ है, अगर ये घूम रहे होंगे, मान लो हम इन्हें एक ही ओमेगा से घुमाने की कोशिश करते हैं और फिर इन्हें रोकने की कोशिश करेंगे, तो रोकेंगे तो Torque लगेगी, tau will be equal to I into alpha. Again कहीं ना कहीं जो हमारे पास Torque होगी वो आई पर डिपेंड कर जाएगी, तो जिसका Moment of Inertia ज़्यादा होगा वो ज़्यादा Torque की डिमांड करेगा। तो एक Torque लगाकर हमने देख लिया, और, और क्या हो सकता है और देख लेंगे, बाकी पढ़ लेंगे ऑप्शन, ऑप्शन के अंदर देखता हूँ और कौन कौन से तरीके पूछे गए हैं। Spinning them using equal torque, भाई अगर हम मान लो दोनों को स्पिन करते हैं और इक्वल Torque का यूज़ करके हम स्पिन करते हैं, अगर हम इक्वल Torque का यूज़ करके स्पिन करेंगे तो हमें क्या देखने को मिलेगा, एक बड़ी तेज़ घूमेगा और एक धीरे धीरे घूमेगा। भाई एक भारी चीज़ है, तुम कांस्टेंट फो-, कांस्टेंट फोर्स लगा रहे हो, है ना, एक भारी चीज़ है ये लो, बहुत ही भारी, तुमने कांस्टेंट फोर्स एफ लगाई उसे आगे धकेलने के लिए, तो एक्सेलरेशन किस पर डिपेंड कर जाएगा भैया, फोर्स अपॉन में मास पर। जिसका मास बहुत ज़्यादा होगा उसका एक्सेलरेशन बहुत कम होगा। तो तुम बोल दोगे कि यार देखो मैं तो दस न्यूटन की फोर्स लगा रहा था, ये भारी ऑब्जेक्ट है इसलिए धीरे धीरे मूव कर रहा है, तो यार ये बात तो बिल्कुल सही है। Determining their Moment of Inertia, अभी अभी हमने रट्टा मारा है, बिल्कुल सही बात। Rolling down there in the incline plane, देखो हमने एक क्वेश्चन करा था क्लास के अंदर, अगर किसी को याद हो तो, और वैसे भी वो हर क्लास के अंदर होता है, ज़रूरी नहीं कि वो सिर्फ मैं ही अपनी क्लास में करवा रहा हूँ, हर क्लास में होता है, है कि नहीं। तो हर, अ, रिस्पेक्टेड टीचर इस क्वेश्चन को करवाता है। क्या करवाते हैं सर कि भैया वेज हमारे को दे रखी होती है और ऊपर से, अ, एक स्पेयर, सिलेंडर, रिंग, अ, या कुछ भी एक particular solid sphere, hollow sphere हम रखवा देते हैं और फिर छोड़ देते हैं। अब वो जब नीचे आता है तो उसका एक्सेलरेशन कितना होता है, जी sine theta one plus C, उसकी वेलोसिटी कितनी होती है, उसका टाइम पीरियड कितना होता है नीचे आने का। तो हम वो सब चीज़ें कैलकुलेट करते हैं। हर एक विभिन्न प्रकार की शेप के लिए एक अलग आंसर हमारे पास निकल कर आता है। तो मेन चीज़ क्या हो गई, ये भी एक अच्छा तरीका है, मुझे कम से कम पता तो चल जाएगा टाइम डिफरेंस के हिसाब से भैया कौन जल्दी आ रहा है कौन धीरे जा रहा है, है ना। हमें ये तो पता चल सकता है कि ये सॉलिड स्फीयर है या फिर ये हॉलो स्फीयर है। अच्छा, इसका एक्सेलरेशन ज़्यादा है, इसका एक्सेलरेशन कम है, इसका एक्सेलरेशन ज़्यादा है तो पक्की बात है ये हमारे पास सॉलिड या हॉलो स्फीयर हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, टाइम, ये तीन सबसे बड़े पैरामीटर है on the incline plane wedge जो हमें ये बताते थे कि कौन सा शेप किसको बिलोंग कर रहा है, है कि नहीं भाई। फॉर्मूले के अंदर यही तो आ रहा है भाई। वो नीचे आए, तुमने लिखा है acceleration equal to g sine theta one plus c, वो नीचे आया, तुमने एक्सेलरेशन को नोट डाउन कर लिया, तुम्हारे पास वेज एंगल अवेलेबल है, तुम्हारे पास ग्रेविटी की वैल्यू अवेलेबल है, तुम सी की वैल्यू निकाल लेना। अगर सी की वैल्यू टू बाई फाइव आ जाती है तो तुमने बोल दिया सॉलिड स्फीयर है, अगर सी की वैल्यू टू बाई थ्री आ जाती है तुमने बोल दिया हॉलो स्फीयर है। ये भी सही तरीका है। एनी ऑफ दीज मेथड, तो टोटल हमारे पास आंसर कौन सा हो जाएगा, डी, कि कोई भी मेथड का यूज़ हम कर सकते हैं। ओके, बहुत ही अच्छी हेल्दी डिस्कशन हुई इस क्वेश्चन के ऊपर। देन हमारे पास क्वेश्चन है, two block A and B are connected by a massless string, a force of 30 newton is applied on the block B, the distance travelled by the centre of mass. अरे यार, Center of Mass का डिस्टेंस कितना ट्रैवल हुआ हमसे ये पूछा जा रहा है। सबसे पहले ये तो निकाल लो Center of Mass का एक्सेलरेशन कितना है, that will be equal to the total force upon में the net mass of the system which is 30, that is a equal to 1। अब हमारे पास अगर एक्सेलरेशन आ गया तो हम ये वाला फार्मूला लगा देंगे, यही distance centre of mass cover out करेगा, इनिशियल वेलोसिटी उसकी जीरो ही है, एक्सेलरेशन की वैल्यू 1 आ गई, और इसने पूछा कि 2 सेकंड के अंदर कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा, तो टाइम की जगह हम क्या लगा देंगे, 2 स्क्वायर, तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है वो हमारे लिए 2 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है। Next, calculate the angular momentum of a body whose rotational energy is 10 joule. If angular momentum vector coincide with the axis of rotation and its moment of inertia about its axis is 8 into 10 की पावर 7। Angular momentum का फॉर्मूला कितना होता है अगर काइनेटिक एनर्जी दे रखी होती है तो तुम बोलोगे sir kinetic energy of rotation will be equal to L square upon में टू आई, तो ये हो जाएगा 2 times of kinetic energy multiply moment of inertia. तो 2 टाइम्स ऑफ काइनेटिक एनर्जी कितनी है, 8 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, और एक मिनट सॉरी 8 इंटू टेन की पावर माइनस सेवन तो इसकी वो हो गई Moment of Inertia हो गया। काइनेटिक एनर्जी हमें कितनी दे रखी है, 10 जूल। तो अगर हम इसे सॉल्व करते हैं दो अट्ठे सोलह, चार आ जाएगा, टेन की पावर माइनस सिक्स, टेन की पावर माइनस थ्री आ जाएगा। तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा आ गया, A option will be the correct solution, 4 into ten की पावर माइनस थ्री। तो बस ये फॉर्मूला आप लोग लगा दीजिएगा, आपका आंसर आएगा। The ratio of radius of gyration of a circular disc to that of a circular ring. तो radius of gyration of a circular disc to that of a circular ring is something like this, one by root two. Directly हम ये आंसर लिख सकते हैं, तो हमारे पास ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। डिस्क का वन बाय रूट टू होता है, रिंग का 1 होता है।
The center of mass of a system of two particle system divides the distance between them is in the inverse ratio of square of the mass of the particle, in the direct, uh, ration of square of the mass of the particle, ratio होगा, ration नहीं होगा, in inverse ratio of the mass of the particle in direct ratio of masses of the particle itself. देखो हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, जो हमारा Center of Mass है दो पार्टिकल सिस्टम का, मान लो ये m1 है ये m2 है, अगर हमारा m2 बहुत ज़्यादा बड़ा है m1 से तो Center of Mass m2, M, m2 के पास रहना पसंद करेगा। दैट इज हम ये बोलेंगे भारी मास का डिस्टेंस Center of Mass से कम होगा और जो हमारा हल्का मास होगा उसका डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा। इसका मतलब क्या हो गया, कंजर्वेशन ऑफ मास मोमेंट, मतलब मास मोमेंट सेम रहना चाहिए, M one R one should be equal to M two R two. तो यहाँ पर अगर हम देखें मासेस की जो रेशियो आ रही है, जैसे एम वन अपॉन में एम टू की वैल्यू मैं लिखूँ तो वो आ रही है आर टू अपॉन में आर वन, है ना। तो ये मास मोमेंट हो गई जो कि सेम होनी चाहिए about this particular Center of Mass. तो यहाँ पर ratio of the masses is inverse ratio of the distance in between the particle. तो इसने यही पूछा हमसे, the distance between them is inverse the ratio of masses of the particle. That is option number C will be the correct solution for the following problem. If earth is a point mass, if earth is a point mass of 6 into 10 की power 24 kg revolving around the sun at a distance of itna and in time t itna, then the angular momentum of the earth will be, angular momentum of earth हम क्या लिखेंगे, m v r। इसे हम v को क्या लिख सकते हैं, r into omega। तो हमारे पास फॉर्मूला कितना हो जाएगा, m ओमेगा आर स्क्वायर। अब ओमेगा को लिख सकता हूँ मैं 2 पाई बाय टाइम पीरियड का होल स्क्वायर, और रेडियस हमारे को यहाँ पर दे ही रखी है उस पर्टिकुलर ऑर्बिट की जिसमें अर्थ किसके अबाउट घूम रहा है, सन के अबाउट घूम रहा है। तो ये अर्थ हो गया, ये सन हो गया, ओ सॉरी उल्टा ही लिख दिया मैंने, ये सन हो गया और ये अर्थ हो गया। वैसे पर्सपेक्टिव तो एक ही बात है, छोड़ो, ये सन हो गया, ये अर्थ हो गया, है ना भाई। अब तुम धरती पर बैठे हो तो तुम्हारे लिए तो सूरज इधर उधर घूम रहा होगा ना। अब हम भाई धरती पर बैठे हैं, मान लिया सूरज ऐसे ऐसे चला, ऐसे घूम कर वापस आ गया, फिर घूमा, है ना। वो तो हम ब्रॉडर एक्सपेक्ट में देखते हैं तो ये दिखता है ना कि भैया सन के इर्द गिर्द अर्थ घूम रही है, तुम धरती पर बैठे हो तो रिलेटिव मोशन क्या कहेगा, देखो सन घूम रहा है, धरती तो स्थायी है, है ना। खैर उस पर हम बाद में आते हैं। तो लॉजिक क्या लगा मेरा, कुछ भी नहीं लगा। उसने Angular Momentum पूछा, मैंने फॉर्मूला लिख दिया। फॉर्मूला लिखने के बाद मैंने v equal to R omega लगा दी, मैंने ये सारी वैल्यूज कैलकुलेट कर दी। अब ओमेगा मुझे निकालना था तो कितना हो जाएगा, 2 pi by time period. Time period हमारे को दे रखा है, 2 पाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ जाएगी। Radius of this particular orbit भी हमारे को दे रखी है 1.5 इंटू टेन की पावर एट। तो अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा, 2.7 इंटू टेन की power forty K G metre square per second. That is option number D will be the correct solution for the following problem.
Three stationary particle A, B, C of masses M A, M B and M C are under the action of same constant force for the same time. If M A is greater than M B is greater than M C, the variation of momentum of particle with the time for each will be correctly shown. तो तीन स्टेशनरी पार्टिकल है हमारे पास, कौन कौन से, ए, बी और सी। हमसे बोला गया कि ए, बी और C under the action of same constant force है, तीनों पर सेम ही फोर्स लग रही है। अगर ए का मास बी से ज़्यादा है और बी का मास सी से ज़्यादा है तो variation of momentum of the particle with the time t कौन सा कर्व हमारा शो करेगा। देखो फोर्स क्या हो गया, rate of change of momentum हो गया। तो भाई rate of change of momentum force into time, तीनों पर सेम फोर्स, समय दोनों सबके लिए सेम है, तो यार चेंज इन मोमेंटम सबके लिए क्या रहेगा, सेम। तो अगर मान लो इनिशियली सबके सब बेचारे रेस्ट पर थे एंड then उनके ऊपर फोर्स लगी, वो मूव करना शुरू हुए, तो momentum final minus momentum initial कितना हो जाएगा, एफ इंटू डेल्टा टी। अब इनिशियल मोमेंटम एग्जिस्ट नहीं कर रहा तो मोमेंटम क्या होएगा, एफ इंटू डेल्टा टी। अब भैया यहाँ पर तो मोमेंटम जो फाइनल निकल कर आ रहा है वो सबके लिए सेम रहने वाला है। जब फोर्स नहीं लग रही थी तो जीरो था, एंड then जैसे जैसे फोर्स लग रही है समय के हिसाब से वैसे वैसे समय बढ़ रहा है, तो मोमेंटम जो हो गया वो लीनियर फंक्शन हो गया हमारे किसका, टाइम का, क्योंकि फोर्स कांस्टेंट है। तो वो कैसी होगी, एक स्ट्रेट लाइन होगी, तीनों के लिए सेम होगा, मास कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि फार्मूले में मास है ही नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। Three point masses each of mass m are placed at the corner of an equilateral triangle of side A. Then moment of inertia of this system about an axis passing along one side of the triangle. कह रहा है आपने ना ऐसे तीन मासेस रख दिए और Moment of Inertia निकालो आप। अगर मान लो मैं यहाँ पर एक लाइन को सेट कर देता हूँ, इस पिंक लाइन के अबाउट Moment of Inertia निकालो। मैंने कहा कोई बात नहीं, हम सिर्फ क्या करेंगे, जो तीसरा मास है उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस देख लेंगे। अब क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये एंगल 60 डिग्री हो गया, ये लेंथ हमारे पास ए हो गई, तो ये वाली लेंथ हमारे पास कितनी आ जाएगी, ए रूट थ्री बाई टू। तो Moment of Inertia टोटल कितना निकल कर आएगा भाई, देखो ये पहला मास, ये दूसरा मास, ये तीसरा मास। पहले मास का Moment of Inertia जीरो, दूसरे मास का Moment of Inertia जीरो, तीसरे मास का Moment of Inertia m into A root three by two का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा m A square three by four. That is हमारे पास ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा for the following problem. Clear. From a circular ring of mass m and radius r, an arc corresponding to a 90 degree sector is removed. तो एक सर्कुलर रिंग है आपके पास, आपने क्या करा, एक चौथाई रिंग को उड़ा दिया यहाँ पर से 90 डिग्री के एंगल की इस पर्टिकुलर रिंग को आपने क्या कर दिया, उड़ा दिया। Moment of inertia of the remaining part of the ring about the axis which is passing through the centre of mass is k times m r square. तो अब जो नया Moment of Inertia निकल कर आ रहा है हमारे पास इस आधे पौने हिस्से का, जिसमें ये 90 डिग्री का सेक्टर एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा, तो वो आ रहा है के एम आर स्क्वायर और के की वैल्यू आपको निकालनी है। एक बात बताओ, ये बचा कुचा मास कितना है? तो तुम कहोगे सर तीन चौथाई मास है। क्या वो एक्सिस के अराउंड डिस्ट्रीब्यूटेड है? हाँ, वो एक्सिस के अराउंड डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो Moment of Inertia कितना आ जाएगा? तीन चौथाई एम आर स्क्वायर। अगर हम इसे अपने गिवन कंडीशन से रिलेट करेंगे या इक्वेट करेंगे तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे लिए? तीन चौथाई। दैट इज हमारा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा for the following problem. Radius of gyration of a uniform thin rod of length L about an axis passing through normally its center of mass will be equal to। तो रेडियस ऑफ गायरेशन निकालना है एक थिन रॉड का जिसकी खुद की लेंथ L है अबाउट दी सेंटर इटसेल्फ। तो अगर हम इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट Moment of Inertia निकालते हैं तो M L square by twelve होता है। अगर इस Moment of Inertia को हम एम के स्क्वायर से इक्वेट कर देते हैं तो के की वैल्यू आ जाती है एल अपॉन में root twelve. That is option number A will become the correct solution for the following problem. यहाँ तक ये बात क्लियर है। The moment of inertia of a dumbbell consisting of masses M1 2 kg and M2 1 kg uh, fixed to the end of the rigid rod of length 0.6 about an axis passing through the center of mass. तो आपके पास एक डंबल है जिसमें यहाँ पर दो किलो का मास सेट है और यहाँ पर एक किलो का मास सेट है। एक्सिस ऑफ रोटेशन आपके Center of Mass से निकल रहा है, इसके अबाउट हमें Moment of Inertia निकालना है। अब पहले तो हमारे को ये निकालना पड़ जाएगा कि भैया ये जो Center of Mass है ये एग्जिस्ट ही कहाँ कर रहा है। तो यहाँ पर मैंने आर वन आर टू दो डिस्टेंसेस लिख दिए। आर वन का आ, हमारे पास डिस्टेंस निकल कर आएगा M two R one M two D upon में M two plus M one और आर टू निकल कर आएगा M one D M two plus M one. यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हमारे लिए कितना हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब ये वाले डिस्टेंस के लिए ये मेरा एम टू है और ये मेरा एम वन है। देखो ये पहला मास, ये दूसरा मास, बस फार्मूले में रख देना जाकर। ये पहला मास, वो वाला पहला मास, ये वाला दूसरा मास, फार्मूले में रख दो। तो आर वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one into the distance in between both of them is zero point six, ये हो गया जीरो पॉइंट सिक्स। तो जीरो पॉइंट सिक्स इन दोनों को ऐड कर दो, वन और टू कितना हो जाएगा थ्री, तो आंसर कितना आ गया जीरो पॉइंट टू। तो ये आ गया जीरो पॉइंट टू, तो ऑटोमेटिकली अपने आप जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा। अब इसने बोला Moment of Inertia निकालो, वो हो जाएगा M one R one square M two R two square. M one कितना है दो किलो, डिस्टेंस वन कितना है जीरो पॉइंट टू का होल स्क्वायर, एम टू कितना है हमारे पास एक किलो और डिस्टेंस कितना है जीरो पॉइंट फोर का होल स्क्वायर। अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो कितना आंसर बनेगा, दो दूनी चार दूनी आठ, तो जीरो पॉइंट जीरो एट, ये कितना बनेगा दो दूनी चार, चार चौक सोलह, तो जीरो पॉइंट वन सिक्स, आठ छः चौदह, चौबीस है ना, तो जीरो पॉइंट टू फोर के आसपास, zero point two four, that is option number D will be the correct solution for the following problem, that the answer will be equal to zero point two four. और कुछ है इसके अंदर ऐड वैड करने के लिए? मुझे तो नहीं लगता।
<clears throat> ठीक ही लग रहा है, ठीक ही लग रहा है, इसने यही बोला है ना, about an axis passing through the centre of mass and perpendicular to the length. हाँ, तो 0.24 will be the correct solution for the following problem. अब ये वाला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, two solid sphere A and B are made of metal of different densities A and B, if their masses are equal the ratio of their moment of inertia are. देखो अगर मासेज इक्वल हो जाएंगे और हमसे पूछा जा रहा है Moment of Inertia की अगर रेशियो देखी जाए तो पक्की बात है रेडियस में झमेला होगा, रेडियस में झोल होगा। तो हमने लिखा density of A multiply the volume of A, density of B multiply the volume of B लिखा। तो यहाँ पर हमें पता चला density A R A whole cube, density B R B whole cube, यहाँ तक लिखकर हम छोड़ देंगे। अब आई बी अपॉन में आई ए कितना हो जाएगा, दोनों स्पेयर है, सॉलिड स्पेयर है, तो बी का Moment of Inertia और ए का Moment of Inertia, अब इन दोनों को कैंसिल कर दो, ये हो गए, सिर्फ ये ये बच रहे हैं। तुमने कहा आर बी अपॉन में आर ए कितना हो जाएगा, रो ए अपॉन में रो बी की पावर वन बाय थ्री, तो ये हो जाएगा रो ए अपॉन में रो बी की पावर टू बाई थ्री, क्योंकि पावर टू लगी पड़ी है। तो हमारे पास आंसर क्या देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि इसने आई बी अपॉन में आई ए हमसे पूछा है। अगर आई ए अपॉन में आई बी पूछता तो ऑप्शन ए हो जाता। तो हमारा option number B will be the correct solution, that is the radius is inverse ratio of the densities itself. B के कोरस्पॉन्ड ए कर रहा है, ए के कोरस्पॉन्ड बी कर रहा है, तो इसलिए बी के कोरस्पॉन्ड ए आएगा और ए के कोरस्पॉन्ड बी आएगा, simple as that. Now in the next question, इसको थोड़ा सा सेट करें, अब सही दिख रहा होगा। क्या कह रहा है, हाँ, ठीक है। A straight rod of length L one, uh, has one of its end at origin. तो एक स्ट्रेट रॉड है, एक एंड उसका ओरिजिन पर है और अदर दूसरा एंड लेंथ एल पर है। Mass per unit length is A x, mass per unit length A x है। तो हमसे पूछा गया सेंटर, मास सेंटर का है, Center of Mass का है। हमने कहा ठीक है, Center of Mass का फॉर्मूला लगाया, क्या हो जाता है, X D M upon D M, this is the x centre of mass formula. अब हमने क्या करा, यहाँ पर एक छोटा सा मास चूज करा जो कि एक्स डिस्टेंस अवे है, तो, तो हमने लिखा एक्स मल्टीप्लाई डी एम। अब ये जो छोटा सा मास है इसका मास कितना होगा, इसका मास होगा हमारे लिए mass per unit length multiply its own length, तो इसकी लेंथ छोटी सी है डी एक्स, तो ये हमने लिखा लैम्डा इंटू डी एक्स, और लैम्डा की वैल्यू कितनी है ए एक्स, तो ए एक्स डी एक्स इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक की, जीरो से एल। अच्छा छोटा सा मास हमारे पास कितना निकल कर आया था, लैम्डा डी एक्स, और लैम्डा की वैल्यू थी ए एक्स, जीरो से एल।
यहाँ पर ए से ए कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर वाला इंटीग्रल हमारे पास बन रहा है x square by two zero से एल, और नीचे वा-, नहीं नहीं x cube by three, sorry ऊपर वाले इंटीग्रल बन रहा है एक्स क्यूब बाई थ्री, क्योंकि ऊपर एक्स स्क्वायर है ना, तो एक्स क्यूब बाई थ्री और नीचे वाला है एक्स की power one, that is x square by two zero से एल। तो आंसर हमारे पास यहाँ पर कितना निकल कर आएगा, देख लो, ये मेरे पास इंटीग्रल निकल कर आ रहे हैं। यहाँ पर देख लो वन और वन, तो ऊपर बन रहा है एक्स का स्क्वायर, तो स्क्वायर मतलब पावर ऑफ टू, तो इंटीग्रेशन कितनी हो जाएगी, पावर ऑफ थ्री अपॉन में थ्री। ऐसी नीचे पावर ऑफ वन है तो पावर ऑफ टू अपॉन में टू इसकी इंटीग्रेशन हो जाएगी। मतलब ये फॉर्मूला लगा देना अगर किसी को फॉर्मूला याद ना हो तो। खैर, तो हमारे पास ये आंसर निकल कर आ रहा है that is L cube upon में थ्री अपॉन में एल स्क्वायर अपॉन में two, that is L into two upon में three, two L by three. Option number क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट सोल्यूशन आ जाएगा। तो इसने हमसे पूछा था कि मास सेंटर कहाँ निकल कर आ रहा है itself from the origin itself, तो वो आ रहा है हमारा टू एल बाई थ्री पर। थोड़ा सा साइड हट जाते हैं, ये रहा। Now the question says moment of inertia of a big drop in in I, अरे भाई ये इज होगा, ये इज होगा, क्या होगा ये is. Moment of inertia of the bigger drop is I, if eight drops are formed from the bigger drop, moment of inertia of the smaller drop is. तो हमारे को पता है कि अगर मान लो कभी भी एक बड़ी ड्रॉप जिसकी वॉल्यूम है four by three pi r cube, आठ छोटी ड्रॉप्स में बंटती है, तो हर एक जो छोटी ड्रॉप हमारे पास बनकर आएगी है ना, अगर हम उन सब छोटी ड्रॉप्स की वॉल्यूम्स को ऐड कर दे तो वो बिगर ड्रॉप की वॉल्यूम हमारे पास निकाल कर दे देंगे, है ना। तो वॉल्यूम तो सेम रहेगी क्योंकि डेंसिटी सेम है तो मास सेम होना चाहिए, है कि नहीं, मास कंजर्व। तो हमारे पास यहाँ पर पता चल रहा है हर एक छोटी ड्रॉप की जो रेडियस है वो one by two of capital R के बराबर आ रही है। क्लियर। तो अब इसने पूछा moment of inertia of the smaller drop कितनी होगी, तो हमने लिखा it will be two by five mass m. अब एम तो हमारे पास है नहीं, तो हम लिखेंगे density into its volume which is four by three pi r cube, that is r cube upon में एट, आई डू थिंक सो, है ना, हाँ ठीक है, multiplied by the radius of the drop itself which is r square by four. अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखना, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये पूरा का पूरा हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये क्या हो जाएगा, moment of inertia of the bigger drop. भाई ये मास हो गया बिगर ड्रॉप का, ये टू बाई फाइव हो गया बिगर ड्रॉप का, ये रेडियस हो गई बिगर ड्रॉप की, तो ये हो गया moment of inertia of the bigger drop upon में आठ चौक बत्तीस। तो हमारे पास आंसर क्या आ गया, option number A that will be I upon में thirty two. Next, the question says a binary star consist of two masses M A and M B.
इसका मास है 2.2 मास ऑफ द सन, इसका मास है 11 times of mass of the sun. हमसे ये बोला गया कि the distance of separation in between them is d, then there exist a center of mass in between both of them. We have to find the ratio of total angular momentum of the whole system about the angular momentum of the mass B. तो हमें यहाँ पर पता है ये कितना हो जाएगा, A प्लस बी दोनों के लिए, ये कितना हो जाएगा, ठीक है, वन प्लस एल ए अपॉन में एल बी। ये सर हमारा सोल्यूशन होना चाहिए। कह रहा है वो बस इस रेशो को आपको बताना है और अपने डेटा को इसके अंदर क्या रख देना है, प्रेजेंट कर देना है। हमने कहा चलो ठीक है, अब जो भी इसने आंसर दे रखा है उसके हिसाब से हम करने की कोशिश करते हैं। अब एक काम करते हैं, पहले एल ए निकाल लेते हैं। एल ए का मतलब क्या हो जाएगा, mass into velocity of A into R A. मतलब ये जो हमारे पास पहला मास है और ये जो दूसरा मास है, ये Center of Mass के अबाउट ऐसे गोल गोल घूमेंगे, कुछ ना कुछ इनकी वेलोसिटी होगा और कुछ ना कुछ इनका डिस्टेंस होगा। ये डिस्टेंस आर ए हो गया, ये distance R B. R A का मतलब क्या हो जाएगा, mass of B, distance D in between them, M A plus M B. और आर ऑफ बी हमारे पास हो जाएगा M A D M A M E. ठीक, इनकी रेशो निकालूंगा मैं, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ, इस एक्सप्रेशन को निकालता हूँ एल ए अपॉन में एल बी, तो वो हो जाएगा कितना, आ, कितना होगा, एक मिनट रुकना, एल ए अपॉन में एल बी, तो I of total is L A plus L B upon में आई बी, यही तो हो सकता है और तो कुछ होगा नहीं। हाँ ठीक है, अब यही यही मुझे लग रहा है लिखना पड़ जाएगा और तो कुछ है नहीं। तो इसे मैं ऐसे लिख सकता हूँ I into omega for the case of A, क्योंकि वेलोसिटी वगैरह अगर मैं लिख भी दूंगा तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। चलो वेलोसिटी की फॉर्म में लिख देते हैं, mass of A, R of A, velocity of A, mass of B, R of B, velocity of B. तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, देखो ये तो मास मोमेंट हो गया, ये मास मोमेंट हो गया। तो Center of Mass के अबाउट जो मास मोमेंट होता है, कहने का मतलब है M A R A should be equal to M B R B. करके देख लेना, मैंने तुम्हें आर ए आर बी की वैल्यू दे रखी है, एम ए एम बी की वैल्यू तुम्हें पता ही है। तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो रिलेशन आ रहा है वी ए अपॉन में वी बी, और वी की वैल्यू होती है आर इंटू ओमेगा, तो ये हो जाएगा R A omega R B omega. और एक चीज़ ध्यान रखना, ये ओमेगा दोनों के लिए सेम रहता है, ओमेगा कभी भी दोनों के लिए अलग नहीं हो सकता। तो आर ए अपॉन में आर बी मेरे पास रेशो जो निकल कर आएगी वो किसके बराबर आ जाएगी, एम बी अपॉन में एम ए के, बाकी सब चीज़ें कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं ये सिर्फ और सिर्फ रेशो निकल कर आ रही है एम बी अपॉन में M A, something like that. तो अगर मैं यहाँ पर सारी चीज़ें पुट करता हूँ, बी का मास कितना है ग्यारह और ए का मास कितना है दो पॉइंट दो, तो हमारे पास आंसर कितना निकल कर आ जाएगा, पाँच, तो वन प्लस फाइव, एक तो ये पीछे की तरफ चला गया, तो इसको कैलकुलेट कर लो कितना आ रहा है, वन प्लस फाइव, आंसर आएगा six. Option number B will be the correct solution for the following problem. तो काइंड ऑफ लाइक बड़ा क्वेश्चन नहीं था, लेकिन फार्मूले इसके अंदर बहुत सारे लगने थे। देखो मैंने v equal to R omega formula लगाया, ध्यान में रखने वाली ये बात है ओमेगा दोनों का सेम रहेगा। अगर ये किसी बच्चे को नहीं पता तो वहाँ गड़बड़ हो जाएगी। मतलब यार देखो ना, time period binary star system के अंदर सबका सेम ही रहता है, जितनी देर में ये गोला घूमेगा उतनी देर में ये गोला भी घूमेगा, तो ओमेगा दोनों का सेम रहना चाहिए। ओके, तो ये हमारा आंसर है। Three rod each of length L, mass m are placed along x, y, z in such a way that one end of the rod of the each rod is at origin. Moment of inertia of the system about the z axis. ये पहली रॉड, ये दूसरी रॉड, ये तीसरी रॉड और यही हमारा z axis भी है। तो इसने बोला कि moment of inertia about this z axis कितना निकल कर आएगा। तो हम यहाँ पर बोलेंगे सिर्फ दो रॉड है जिनका हमें देखने को मिलेगा moment of inertia about the end itself, that will be two M L square by three. मतलब देखो इस रॉड का about this particular origin end कितना होगा Moment of Inertia, तुम कहोगे M L square by three, और सिमिलरली इस दूसरी वाली रॉड का भी कितना होगा M L square by three. तो ये हमारे पास क्या हो गया, ओरिजिन पॉइंट हो गया, दैट इज जीरो जीरो। अब जो रॉड हमारी जेड एक्सिस में पास हो रही है ये वाली, इसका तो कोई मतलब ही नहीं बनने वाला ना, इसका Moment of Inertia जीरो हो जाएगा। तो ये भी और ये भी हमारे पास कितना आ रहा है, M L square by three, M L square by three, two M L square by three. तो ये हमारे पास ऑप्शन क्या आ गया, बी ऑप्शन आ गया, that is B is the correct answer. Circular disc of radius r and uh, thickness r by six has moment of inertia I about an axis which is passing through the center and perpendicular to the plane. अब ये रही, ये r है और थिकनेस है r by six, moment of inertia I है इस पर्टिकुलर पॉइंट के अबाउट। उसे मेल्ट करा, उसे रिकास्ट करा एक सॉलिड स्फीयर की फॉर्म में, और यहाँ पर मेन चीज़ क्या है, moment of inertia of this sphere about the diameter. हमने इसे एक स्फीयर की फॉर्म में रिकास्ट करा तो moment of inertia about the diameter निकालना, which is two by five M R square. लेकिन हमें ये नहीं पता जो रेडियस ऑफ द स्फीयर है वो एक्चुअली है कितनी, क्योंकि मास तो उतना ही रहने वाला है, मास तो पहले जितना ही रहेगा, लेकिन रेडियस कितनी होगी ये हमारे को नहीं पता। तो हमें पता है दोनों की वॉल्यूम सेम है, तो पहले वाला एक जो चीज़ है वो एक सिलेंडर है, तो पाई आर स्क्वायर मल्टीप्लाई उसकी थिकनेस कितनी है आर बाई सिक्स, और दूसरा एक क्या है स्पेयर है, तो four by three pi radius का whole cube, that is R dash का होल क्यूब। तो यहाँ पर हमारे पास रेडियस डैश का हो वैल्यू आ जाएगा आर अपॉन में सिक्स की पावर वन बाई थ्री, और पाई से पाई भी कट जाएगा, वैसे हम यहाँ पर काट सकते हैं यार, इतनी कैलकुलेशन करनी पड़ती है, कभी कभार ना फ्रस्ट्रेशन हो जाती है। चार दूनी आठ, आठ की पावर वन बाई थ्री, मतलब ये आ जाएगा टू, तो ये हो गया आर बाई टू। तो हमने लिखा है यहाँ पर two by five M R square by four. Okay, अब तुम्हें पता ही है डिस्क का कितना होता है, M R square by two, तो मगर एम आर स्क्वायर की वैल्यू टू आई हो जाएगी, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं the value is two I, तो ये हो जाएगा फोर आई अपॉन में फाइव इंटू फोर, तो आई अपॉन में five, that is option number C will be the correct solution for the following problem. तो मतलब बस हमें यहाँ पर अगर देखा जाए तो कैलकुलेट ही करना था, उसके अलावा तो कुछ बचा ही नहीं, कैलकुलेट करा आंसर आ गया, सिंपल सी बात। Angular momentum of the rotating body about a fixed axis increase by ten percent, तो नया Angular Momentum हो जाएगा one point one of old angular momentum. Kinetic energy will increase by, तो kinetic energy L square upon में टू एम पर डिपेंड करती है, तो जो नई काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी वो हो जाएगी one point two one L old का होल स्क्वायर अपॉन में टू अपॉन में आई, ये एम नहीं होता ये आई होता है। तो हमें ये पता चल रहा है जो नई काइनेटिक एनर्जी है वो वन पॉइंट टू वन है ओल्ड काइनेटिक एनर्जी के, मतलब ट्वेंटी वन परसेंट का इंक्रीमेंट हमारे को यहाँ पर देखने को मिल रहा है। That is option number C will be the correct solution. A flywheel gain the speed of five forty R P M in just six second, तो इसे आरपीएस में कन्वर्ट कर लो, एक बटे साठ, छः निम चौवन, नौ। तो हमसे एंगुलर एक्सेलरेशन पूछा गया, टाइम पीरियड कितनी दे दी गई है, छः सेकेंड। देखो अगर मैं ओमेगा फाइनल यहाँ पर देखूँ तो टू पाई इंटू एन अट्ठारह पाई, तो मैं यहाँ लिखूँगा final initial alpha T. Final कितना है अट्ठारह पाई, इनिशियल कितना है zero, alpha into time T, तो कितना हो जाएगा अल्फा की value three pi, that is three pi radian per second square will be the complete answer for the following problem. Next question, two sphere each of mass m and radius r by two are connected with a massless rod of length two r as shown in the following figure. What will be the moment of inertia of the system about an axis which is passing through the center of the sphere and perpendicular to the rod? देखो इसने बोला passing through the center of one of the sphere and perpendicular to the rod, मतलब ये, ये हमारे पास एक्सिस ऑफ रोटेशन होगा। तो अगर हम इसके अबाउट Moment of Inertia निकाल रहे हैं तो हम कितना लिखेंगे Moment of Inertia? पहले तो ये स्पेयर वन है, ये स्पेयर टू, इसका खुद का Moment of Inertia कितना होगा स्पेयर वन का two by five M R square, और स्पेयर टू का कितना हो जाएगा about this axis of rotation, parallel axis theorem लगा देना, two by five M R square अपने एक्सिस के about and then M R square इस पर्टिकुलर एक्सिस के अबाउट। तो अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा M R square by ten plus M R square by ten plus four M R square. Okay, तो ये कितना हो जाएगा M R square by five plus four M R square, इक्कीस M R square by five. Option number A will be the correct solution for the following problem. The next question says two ring have moment of inertia of two ratio one and their diameter are in the ratio of two ratio one. The ratio of their masses will be. तो डायमीटर की रेशो हो या फिर रेडियस की रेशो हो, टू रेशो वन है। तो Moment of Inertia हमारे पास रिंग्स का क्या होता है, एम आर स्क्वायर, यही होता है। तो हमने लिखा M one R one square, M two R two square which is two upon में वन, तो एम वन अपॉन में M two multiply R one upon में आर टू क्या है, two by one, that is four by one, two by one, ये कैंसिल हो जाएगा। तो M one by M two कितना हो जाएगा, वन बाई टू। तुम्हारा आंसर क्या आ जाएगा, option number B will be the correct solution for the following problem. The answer will be one by two. The moment <coughs> sorry the moment of inertia of a straight thin rod of mass m and length L one about an axis perpendicular to the length and passing through one of its end. तो एक स्ट्रेट थिन रॉड है जिसका मास हमारे पास m है और लेंथ L है, एक एक्सिस है जो कि परपेंडिकुलर है लेंथ के और वन एंड से पास हो रहा है, यहाँ पर से पास हो रहा है। तो इसके अबाउट Moment of Inertia निकालना है कितना होगा, सिंपल सबको पता है it will be M L square by three. ठीक है, डायरेक्ट फार्मूला होता है, हमें रटे रखना होता है। The radius of gyration of a body about an axis at a distance 6 centimeter from it, its center of mass is 10 centimeter. तो क्या दिया, एक बॉडी है, हमें भी नहीं पता कैसी दिखती है, ये Center of Mass है। तो इसके अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट हमने रेडियस ऑफ गायरेशन निकाला और वो 10 सेंटीमीटर आई। ये एक्सिस 6 सेंटीमीटर की दूरी पर है। फिर हमसे इसने बोला कि we have to find the radius of gyration about an axis passing through its center of mass. तो Center of Mass से गुजरने वाला एक एक्सिस ऑफ रोटेशन है, आप बताइए उसके लिए रेडियस ऑफ गायरेशन कितनी होगी। हमने यहाँ पर लिखा parallel axis theorem, M K square I about the center of mass plus M into R square. तो मास तो हमारे को खैर कुछ दे नहीं रखा, हम वैल्यूज पुट कर देते हैं। तो इस पर्टिकुलर एक्सिस के अबाउट हमारी रेडियस ऑफ गायरेशन 10 दे रखी है, तो मैंने 10 लिख दी। ठीक है, I about the center of mass will be equal to M K center of mass का whole square plus M into six का होल स्क्वायर। जो भी कैंसिल आउट हो सकता है उसे कैंसिल आउट कर दूंगा, तो के Center of Mass का होल स्क्वायर की वैल्यू आएगी ten square minus six square. तो ये हो जाएगा under root of hundred minus thirty six.
ये हो जाएगा 64 और ये हो जाएगा 8। अब ये आ रहा है 8 सेंटीमीटर हमारे पास, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, option number B will be the correct solution for the following problem, that it will be equal to 8 centimetre. Now in this question a 10 kg body hang at rest from a rope wrapped around the cylinder. तो एक सिलेंडर है, उस पर मैंने रोप हैंग कर, मतलब रोप ऐसे लपटा दी और एक 10 किलो की बॉडी को क्या कर दिया, हैंग कर दिया। मुझे ये पता है ये जो सिलेंडर है इसका डायामीटर 0.2 दे रखा है, तो रेडियस 0.1 हो जाएगी। Torque applied about the horizontal axis of the cylinder, तो हमसे पूछ रहा है कि जो Torque लगेगी वो कितनी लगेगी। अच्छा देखो, Torque लगाने के लिए कम से कम हमारे को एक्सेलरेशन की वैल्यू निकाल कर रखनी पड़ेगी, और हम यहाँ पर डायरेक्टली लिख सकते हैं वो एक्सेलरेशन की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास कितनी हो जाएगी। एक मिनट, इसने सिर्फ हमसे Torque पूछी है, इसने ये थोड़ी ना कहा है कि वो एकदम से घूम कर नीचे गिरने लग जाएगा, है कि नहीं? बात तो मतलब सेम है। इसने कहा 10 किलो की बॉडी रेस्ट पर है, तो ये मतलब नीचे नहीं गिर रहा, एक्सेलरेशन जीरो है, तो इसका मतलब जितना mg ये लगा रहा है उतनी ही टेंशन यहाँ डेवलप हो रही है। अगर उतनी ही टेंशन यहाँ डेवलप हो रही है तो वही टेंशन यहाँ पर Torque बना रही है। तो Torque कितनी हो जाएगी, टेंशन इनटू डिस्टेंस। टेंशन कितनी है, mg के बराबर, 10 किलो की बॉडी 10g एंड r की वैल्यू हो जाएगी 0.1, तो आंसर कितना आ रहा है, ये तो 10 आ रहा है, है ना। ओहो, मैं भूल कैसे गया, कितना आसान तो ये आंसर देगा नहीं। इसने g की वैल्यू को 9.8 रख दिया, तो लो ठीक है, हम भी 9.8 रख देते हैं, तो कोई बात नहीं, हमारा आंसर भी कितना हो जाएगा 9.8। दैट इज हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें इसे घुमाना नहीं है, इसका एक्सेलरेशन जीरो होगा क्योंकि रेस्ट पर पड़ा हुआ है, तो टेंशन जो एक्ट कर रही है वही टेंशन Torque यहाँ पर क्रिएट करने की कोशिश कर रही होगी, वो हमने यहाँ पर निकाल दी। The question says when a ceiling fan is switched on, it make 10 revolution in the first 3 seconds. Assuming a uniform angular acceleration, how many rotation it will do in the next 3 seconds? तो हमारे पास एक फैन है, वो 10 रेवोल्यूशन पहले 3 सेकंड में काट रहा है, एंगल मतलब सॉरी एंगुलर एक्सेलरेशन हमारे पास कांस्टेंट है। तो हमने बोला कि स्विच ऑन करा तो रेस्ट से स्विच ऑन हुआ, फाइनल ओमेगा हो जाएगा हमारे पास 2 पाई 10 revolution in the first 3 second, ठीक है, 10 revolution in the first 3 second. तो यार इसको फाइनल ओमेगा लिखना भी गलत होगा। कितना एंगल उसने कवर कर लिया, उसने कवर कर लिया 10 रेवोल्यूशन, मतलब एक रेवोल्यूशन का 2 पाई, तो 10 रेवोल्यूशन का 10 इंटू टू पाई। तो हम यहाँ पर फॉर्मूला क्या लगाएंगे, हमें तो अल्फा की वैल्यू निकालनी है। पहली स्टेटमेंट से हम क्या निकालेंगे, अल्फा की वैल्यू, क्योंकि इसने बोल रखा है कि एंगुलर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है, लेकिन कितना है ये नहीं पता मुझे। तो मैंने यहाँ पर omega naught t plus half alpha t square ये वाला फॉर्मूला लगा दिया। अब यहाँ थीटा की वैल्यू कितनी है मेरे पास, टेन इंटू टू पाई, ये हो जाएगा zero half alpha t square. Time कितना है तीन, तो ये हमारे पास आया। तो अल्फा की वैल्यू हो जाएगी मेरे पास ten into two pi into two upon में नाइन। ये अल्फा की वैल्यू हमारे पास निकल कर आ गई सर। अब इसने क्या कहा, आप ये बताइए कि वो कितनी और रोटेशन काट लेगा अगले तीन सेकंड के अंदर। तो टोटल रोटेशन कितनी हो गई मेरे पास, वो सॉरी टोटल टाइम ड्यूरेशन कितना हो गया छः सेकंड का। तो मैं ये बिल्कुल शुरुआत से लेकर अगले छः सेकंड तक का लगा रहा हूँ, जिसमें तीसरे सेकंड पर मेरे पास एक लैप प्रोड्यूस हो चुका है। तो तीसरे लैप तक ये दस रेवोल्यूशन ले लेगा। मान लो छः सेकंड के अंदर ये कुछ एक्स रेवोल्यूशन ले लेता है, तो तीन से छः के बीच में इसने कितने रेवोल्यूशन लिए वो हम लगा सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए मैं total revolution in just six seconds निकाल रहा हूँ। That will be omega naught t plus one by two alpha t square, ये जीरो के बराबर हो गया। तो हमारे पास यहाँ पर थीटा की जो वैल्यू आएगी कितनी आ जाएगी, one by two into alpha. Alpha कितना है हमारे पास, ten into two pi into two upon में nine into t square, that is thirty six, नौ चौक छत्तीस एंड दो दूनी चार। तो मुझे ये पता चल रहा है it will be two pi दो, अब देखो दो दूनी चार और दस चालीस, वो चालीस रेवोल्यूशन काट रहा है भाई। थीटा की वैल्यू आ रही है two pi into forty, these are the number of revolutions which it is making. अब तीन सेकंड के लिए दस रेवोल्यूशन बनाए और छः सेकंड के लिए कितने बनाए, चालीस रेवोल्यूशंस टोटल टोटल। तो चालीस में से दस कट गए, कितने रेवोल्यूशन आ जाएंगे, सिर्फ तीस। तो हमारे लिए यहाँ पर आंसर कितना हो जाएगा, तीस revolution will be the correct solution. फिर से यहाँ से यहाँ तक के कितने रेवोल्यूशन, चालीस, यहाँ से यहाँ तक के कितने रेवोल्यूशन, दस। तो चालीस में से दस गए, तो यहाँ से यहाँ तक के कितने रेवोल्यूशन आ जाएंगे, तीस। Two K G body and three K G body are moving along the x axis at a particular instant. Two K G body has a velocity of three meter per second, three K G velocity, three K G, three K G mass has a velocity of two K G, two meter per second. Velocity of the center of mass क्या हो जाता है, हमें मास दे रखा है, हमें वेलोसिटी दे रखी है, तो फॉर्मूला क्या रहता है, M one V one M two V two M one plus M two. M one कितना है, टू के जी, उसकी वेलोसिटी कितनी है हमारे पास, three metre per second, plus M two हमारे पास कितना है, थ्री के जी, और उसकी वेलोसिटी है टू मीटर पर सेकेंड। दोनों को ऐड कर देंगे मासेस को, तो M one plus M two कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। आंसर सॉल्व करके कितना आ जाएगा, टू पॉइंट फोर। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, answer is none of the above. The center of mass of the triangle as shown in the following figure has the coordinate of, यार ये कुछ बताने की भी ज़रूरत नहीं है, सबको पता है, b by three and h by three. Okay, तो यार ये तो याद ही होना चाहिए। क्या होगा इसका coordinate, b by three comma h by three, as simple as that. ठीक है, If earth shrinks such that its mass does not change but the radius decrease to one quarter of its original value, then one complete day will be. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अर्थ श्रिंक हो गई है, उसका मास तो चेंज नहीं हुआ लेकिन रेडियस चेंज हो गई है, तो हमें ये बताना है कि समय अब मतलब जो एक दिन का पहर है वो कितनी देर में बीत जाएगा, मतलब एक दिन 24 घंटे का है, 24 घंटे से कम हो गया या बढ़ गया, वो बताना है। तो हमने लिखा I omega is equal to constant, है ना, Angular Momentum इज कांस्टेंट। पहले हमारे पास क्या है, M R square by two, वो sorry two by five M R square, क्योंकि अर्थ एक स्फीयर है, रेडियस आर, और ओमेगा क्या हो जाएगा, two pi by time period. अब Moment of Inertia नया कितना हो जाएगा, टू बाई फाइव एम, और आर जो है हमारा एक चौथाई हो गया, इसने बोला ना आर हो गया एक चौथाई, तो one upon sixteen R square two pi by नया टाइम पीरियड। पुराना टाइम पीरियड हमारे पास कितना है, 24 घंटे का। तो क्या करेंगे हम, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये कैंसिल, ये cancel, two pi cancel, two pi cancel, नया टाइम पीरियड आया हमारा 24 बटे कितना हो जाएगा 16। और कुछ बच रहा है यहाँ पर नहीं। अब ये आवर्स में हमारे पास आंसर निकल कर आ रहा है, और तो मुझे नहीं लग रहा। तो ये कितना हो जाएगा, डेढ़ आवर, डेढ़ घंटा, ठीक है, ओके, हाँ बिल्कुल डेढ़ घंटा, यही हमारा आंसर होना चाहिए। तो 24 घंटे से घट के पहर कितना हो जाएगा, डेढ़ घंटे का। A circular table has a block of ice placed on it at the center. The system rotate with an angular speed omega with an axis passing through the center of the table. If ice melt on its own without any evaporation, the speed of the rotation of the system will become. तो हमसे पूछा गया है, देखो यहाँ बर्फ पड़ी थी, ये घूम रहा था ओमेगा से, बर्फ पिघल गई, पानी कहाँ आ जाएगा, रिम पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, Moment of Inertia बढ़ जाएगा। अगर Moment of Inertia बढ़ जाएगा तो हमें क्या इफेक्ट देखने को मिलेगा, हमें पता है आई ओमेगा कांस्टेंट रहना चाहिए, तो omega is inversely proportional to I, है कि नहीं। तो अगर तुम्हारा Moment of Inertia बढ़ जाएगा तो ओमेगा की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम। तो इसने हमसे पूछा है the speed of the rotation decreases to a value which is less than omega, मतलब प्रीवियस वैल्यू से वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। यहाँ तक ये बात क्लियर है, आई डू थिंक सो सबको ये बात क्लियर होगी। Two block of mass 10 kg and 4 kg are connected by a spring of negligible mass placed on a frictionless horizontal surface. An impulse of a velocity 14 meter per second to the heavier mass In the direction of the lighter block is given, the velocity of the center of mass will be equal to. तो क्वेश्चन हमसे ये पूछा गया है कि ये 10 किलो का है, ये 4 किलो का है, इसको मैंने एक वेलोसिटी दी अचानक से 14 मीटर पर सेकंड की इम्पल्स के द्वारा, तो वेलोसिटी Center of Mass की कितनी होगी? तो यार वो हो जाएगा M one V one plus M two V two upon में M one plus M two. तो ये कितना हो गया, चौदह इंटू दस प्लस चार इंटू जीरो अपॉन में चौदह, तो कितना आंसर आया, दस metre per second. That is option number C will be the correct solution. कुछ करना ही नहीं था इसमें, इतना बड़ा कोई क्वेश्चन ही नहीं था। Spherical hollow is made in a lead sphere of radius r such that the surface touches the outer surface of the lead sphere and passes through the center. What is the shift in the center of the lead sphere as a result of hollowing? मतलब जो Center of Mass था वो कितना शिफ्ट हो गया, बस ये पूछा गया है। हमने कहा चलो ठीक है, हम इनको क्या करेंगे, दो शेप्स मान लेंगे, पहली एक बड़ी सॉलिड शेप और दूसरी एक छोटी सी हमारे पास क्या हो जाएगी, वेकेंट, ये वाली शेप कैविटी। हमने लिखा इसकी डेंसिटी रो है, तो इसकी डेंसिटी कितनी है, माइनस रो। हमने ये माना कि ये जो ओरिजिन ओ दे रखा है यही हमारा गिवन ओरिजिन है, तो हमने इसके अबाउट Center of Mass निकाला। तो जो पहले वाला है इसकी रेडियस आर है और इसकी रेडियस कितनी है, आर बाई टू। तो पहले हमने यही फॉर्मूला लगाया, M one X one M two X two upon में M one plus M two. अब मेरे पास एम वन क्या होगा, इस बड़े स्पेयर का मास कितना हो जाएगा, डेंसिटी इंटू इट्स की volume four by three pi r cube, multiply इसके पोजीशन Center of Mass की खुद इसी सेंटर पर है, इसी जीरो पर है। फिर दूसरा क्या है, माइनस रो, उसकी वॉल्यूम और उसकी पोजीशन, अब इसकी पोजीशन यहाँ पर है मतलब आर बाई टू के डिस्टेंस पर, अपॉन में total mass of the system. अगर तुम यहाँ पर ध्यान से देखोगे, अगर ये मास एम है तो ये मास कितना हो जाएगा, एम बाई एट, तो ये हो गया m minus m by eight, ठीक है। बाकी अगर तुम एम की वैल्यू लिखना चाहो तो वो बाद में लिख देना। तो ये मैंने मास एम में ट्रांसलेट कर दिया, ये मास एम बन जाएगा। तो मेरे पास आंसर आ रहा है माइनस एम अपॉन में eight multiply r by two upon में seven m by eight, m by eight m by eight cancel हो जाएगा और ये आ रहा है माइनस आर बटे चौदह। तो इसका मतलब है Center of Mass पीछे की तरफ शिफ्ट हो चुका है हमारा, और कितने डिस्टेंस से शिफ्ट हुआ है, आर बटे चौदह से शिफ्ट हुआ है, तो शिफ्टिंग है आर बटे चौदह की। खत्म सवाल। The earth is treated as a sphere of radius r and mass m. अगर अर्थ को हमने एक स्फीयर की तरह ट्रीट करा जिसका मास एम है और रेडियस हमारे पास आर है, Angular momentum about the axis of rotation having a time period T कितना होगा? Angular momentum axis of rotation के अबाउट कितना होगा? आई ओमेगा।
येलो सर, कुछ करना था इसके अंदर, तो हमारे पास आंसर यहाँ पर क्या निकल कर आ जाएगा, दो दूनी चार पाई एम आर स्क्वायर अपॉन में five T, that is option number D will be the correct solution for the following problem. हो गया सिंपल सा। Two masses m1 and m2 are connected by a massless flexible inextensible string passes over a massless and frictionless pulley. The acceleration of the center of mass will be equal to, तो ये हमारे पास क्वेश्चन है सर, ये मास आपके पास दो मासेस हो जाएंगे, एक m2 हो गया, एक m1 हो गया। m1 बहुत बड़ा है तो नीचे आएगा, m2 बहुत छोटा है तो ऊपर जाएगा। कह रहा है ए Center of Mass निकालो। अब यहाँ पर एक्सेलरेशन की जो वैल्यू है सब जानते हैं, it is the net pulling force which is m1 minus m2 g upon में m1 plus m2, quick formula. तो ए Center of Mass की वैल्यू ये पूछ रहा है, और पूछ भी तो कैसे रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ उसकी मॉडलाई की वैल्यू पूछ रहा है, डायरेक्शन की नहीं पूछ रहा। तो हमने यहाँ पर लिखा m1 a1 m2 a2 upon में m1 plus m2, हम सारी की सारी वैल्यूज इसमें रखेंगे। m1 a1, अब m1 नीचे जा रहा है तो minus a, m2 a2, a2 ऊपर जा रहा है तो प्लस ए अपॉन में m1 plus m2 और ये ब्रैकेट क्लोज मतलब मॉडुलस क्लोज। अब इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, एम ए को मतलब बाहर निकाल लो तो तुम्हारे पास आंसर देखने को मिलेगा m two minus m one, m two plus m one, और ए को मैंने जो बाहर निकाला उसमें अपनी वैल्यू पुट कर दी मॉडुलस। तुम इसे सॉल्व करोगे तो ये आंसर देखने को मिल जाएगा, that is option number A, that will be the correct solution for the following problem. देखो ना ये इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, अब इसमें से माइनस वन बाहर ले लेना और मॉडुलस से मल्टीप्लाई करके माइनस आ जाएगा, you will get this answer only, यही आंसर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है सर, ओके। क्या कह रहा है हमसे question, we are having two disc. एक मिनट रुको, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही उस तरफ जा रहा था, इस तरफ आ जाता थोड़ा सेंटर पे। We are having two disc, हमारे पास दो दो डिस्क हैं of the same thickness, thickness उनकी सेम है but different radii, radii different है, दो डिफरेंट मटेरियल हैं लेकिन मासेस सेम है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें हम यहाँ पर देख लेते हैं, masses same, different material, different radii, density की रेशो दे रखी है वन रेशो थ्री है ना। Moment of inertia of the disc about the respective axes which are passing through the center and perpendicular to the plane will be in the ratio of, तो Moment of Inertia की रेशो पूछी गई है कितनी होगी। <clears throat> देखो Let radii be R one R two, mass be M one M two. हमने यहाँ पर क्या करा, mass M one will be equal to mass M two. Densities जो है वो हमारे को रेशो में दे रखी है, तो density rho one rho two, rho one upon में रो टू, वन अपॉन में थ्री, ये दे दिया। रेडियस का रेशो हमारे को पता तो है नहीं, निकाल लेते हैं। डेंसिटी का मतलब क्या हो जाता है, वॉल्यूम टू अपॉन में वॉल्यूम वन। भाई density is inversely proportional to volume, if having the same mass then we can expect that the mass will be cut, mass cut हो जाएंगे। ये आ जाएगी क्योंकि डिस्क है तो पाई आर स्क्वायर एच, डिस्क की वॉल्यूम क्या होती है पाई आर स्क्वायर एच, तो ये हो जाएगी हमारे पास आर स्क्वायर ऑफ टू अपॉन में आर स्क्वायर ऑफ वन। तो R two by R one की आंसर निकल कर आया वन बाय रूट थ्री। ठीक है, चलो अब इसने बोला Moment of Inertia निकालो, तो वो हमारे पास क्या हो जाएगा M R square of one upon में M R square of two, मतलब ए अपॉन में बी, मास सेम है उड़ा दिया। आर वन आर टू की रेशो हमने निकाली थी, R two by R one की रेशो हमारे पास थी वन अपॉन थ्री, तो R one by R two की रेशो हमारे पास कितनी आ जाएगी थ्री अपॉन में वन। तो कौन सा ऑप्शन हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा, the correct option for the following problem will option number B, that is it will be three by one itself. बस यही सेम हमें काम करते हुए <clears throat> चलना था, आंसर अपने आप आ जाता। A particle move in the xy plane under the action of the force F such that the value of linear momentum at any time px equal to 2 cos t and py will be equal to 2 sin t. The angle theta between F and P at given time t will be equal to, तो F और P के बीच में पूछ रहा है, तो cos theta will be equal to F dot P upon में modulus of F modulus of P। तो F का मतलब होता है rate of change of momentum, और मोमेंटम का वेक्टर हमें दे रखा है कितना, two cos t I cap plus two sine t j cap, तो फोर्स आ जाएगा two minus sine t I cap plus two cos t j cap. अब अगर हम एफ और पी का डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो हमारे को देखने को मिलेगा minus four sine t cos t plus four sine t cos t upon में एफ का मैग्नीट्यूड पी का मैग्नीट्यूड, आंसर आ जाएगा ज़ीरो। ये आंसर ज़ीरो तभी आता है जब हमारे लिए एंगल कितना होता है, 90 डिग्री का होता है। ओके बच्चों, तो इस क्लास के लिए इतना ही। आई होप सबको सारे क्वेश्चन लग गए होंगे, पता कर देखो क्वेश्चन ज़रूर लगा लेना, तो वो इंपॉर्टेंट है, नीट आने वाला है। Will meet you in the next lecture, thank you.